नमस्कार साथियों, गुड इवनिंग मेरे प्यारे बच्चों। हिंदी की क्लास में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे बच्चों, आपको पता है कि हिंदी की जो हमारी क्लास है निरंतर आगे बढ़ रही है। इसमें अब तक हमने दो पड़ाव देख लिए हैं और आज हिंदी की क्लास का तीसरा पड़ाव है और तीसरे पड़ाव में आज हम विशेष्य और विशेषण के बारे में देखेंगे। तो विशेष्य और विशेषण के बारे में देखेंगे। इससे पहले जितने भी मेरे प्यारे बच्चे हैं, मेरे साथी हैं, इससे पहले वो जो मैंने दो क्लास ली है उसे जाके देख सकते हैं, ठीक है। इससे पहले हमने तद्भव तत्सम और विलोम शब्द देख लिया है, बहुत अच्छे से हुई है। एक ही क्लास में कंप्लीट हम लोग देखते हैं। जैसे आज की क्लास में आपका कंप्लीट विशेष्य और विशेषण होगा। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। क्रेडोज परिवार में आप सभी का स्वागत है। जुड़ने के लिए आप सभी को मैं ढेर सारा जो है शुभकामनाएं, धन्यवाद देता हूं। जिया सिंह जुड़ गई हैं, गुड इवनिंग जिया जी। विनोद चौहान जुड़ गए हैं, रश्मि जी जुड़ गई हैं, जो है सारथी कुमारी जी जुड़ गई हैं। सभी को, सभी को मेरा नमस्कार, सभी को मेरा प्रणाम, सभी को गुड इवनिंग, सभी बच्चों को, सभी प्यारे साथियों को। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम क्लास में क्या-क्या देखने वाले हैं, जैसे देख रहे हैं आपका UPPCS RO/ARO 2024 के लिए हम बात कर रहे हैं। 2024 के लिए आपकी हिंदी की क्लास चल रही है। आज हम विशेष और विशेषण इसका चीड़ फाड़ करेंगे, पूरी तरह से इसको निचोड़ देंगे, ठीक है, एकदम पूरी तरह से। और आज के बाद आपको विशेष और विशेषण में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। छह क्लास हमने टारगेट रखा है, स्पेशली ये क्लास आपका ro_ARO के लिए है। ro_ARO का आपका एग्जाम का डेट फिक्स है, पता है सभी बच्चों को 11 फरवरी को होने वाला है। तो छह क्लास में हम पूरी हिंदी को समाप्त करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, आइए देखते हैं। मैं एम मानस हूं, मैं सभी बच्चों का स्वागत करता हूं, तहे दिल से स्वागत करता हूं। सारे बच्चे जुड़ रहे हैं, अंजना वर्मा जी, अभिजात, रिया सिंह, ब्रजमोहन, अर्पित, सभी मेरे दोस्त, सभी मेरे दोस्त आ गए हैं, सभी का मैं स्वागत करता हूं, ठीक है। आइए हम धीरे धीरे क्लास को स्टार्ट करते हैं। एक बार आप लोग क्या करिएगा, सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, क्लास को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं क्या आज हम लोग खास देखने वाले। आज की क्लास हम आज की क्लास में क्या क्या देखेंगे मेरे प्यारे बच्चों। पहली बात आज की क्लास में हम ये देखेंगे कि जो कंप्लीट यानी संपूर्ण जो है विशेष्य और विशेषण देखेंगे। इसमें हम इसकी मीनिंग को समझेंगे, इसकी इसके मीनिंग को समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर में विशेष्य और विशेषण कहते किसे हैं। उसके बाद मीनिंग को समझने के बाद हम इससे जितने भी इसके रूल्स हैं, यानी विशेष्य और विशेषण बनता कैसे है, इसको हम कैसे पहचान सकते हैं, इसकी क्या विशेषताएं हैं, इन तमाम चीजों को यहाँ पे हम देख लेंगे, इसके नियम वगैरह को देख लेंगे। तीसरे पॉइंट पे मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि जो विशेष्य और विशेषण है इससे संबंधित महत्वपूर्ण जितने भी हंड्रेड क्वेश्चन करेंगे, सौ जो है क्वेश्चन का हम लोग क्या करने वाले हैं, टेस्ट करेंगे। टेस्ट पेपर दो चीजों पे डिपेंड है। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, आप सभी को मेरा नमस्कार, सभी को मेरा प्रणाम, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को। लवकुश जी जुड़ गए हैं, सभी संतोष कुमार जी गुड इवनिंग, सभी दोस्तों को गरिमा जी आपका स्वागत है, सभी दोस्तों का खुशी पवार जी आपका स्वागत करता हूं, सभी बच्चों का मैं स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग ये टेस्ट भी देखेंगे और साथ ही मैं आपसे बता दूं, चौथा पॉइंट हम लोग अपना टास्क कंप्लीट करेंगे, टास्क देखेंगे और लास्ट में हम सारी चीजों को क्या करेंगे, रिवीजन कर लेंगे, सारी चीजों को एक बार दोबारा रिवाइज करेंगे और फिर हम लोग एक दूसरे को गुड नाइट बोलेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास में ये सारी बातें हमारे आपके बीच में होने वाली है। सारे दोस्त जुड़ गए हैं, मेरे सारे बच्चे जुड़ गए हैं। आज के बाद आपको विशेष और विशेषण में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। मेरे प्यारे बच्चों, साथियों, मैं एक चीज आपको बता दूं कि विशेष्य और विशेषण थोड़ा सा टफ है, थोड़ा सा कठिन है, लेकिन इसे हम बिल्कुल आसान भाषा में, जैसे पहले की क्लास बिल्कुल आप लोग आसान से समझते आए हो वैसे ही समझेंगे। और इस तीन घंटे में good evening, good evening Dinesh ji कह रहे हैं, गुड इवनिंग जी, आ, आप सभी बहुत अच्छे हो। कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे दोस्तों, कि अगर आपको किसी युद्ध को जीतना है तो उसे मैदान में जीतने से पहले अपने मस्तिष्क में जीतना पड़ता है। इसका अर्थ यह है मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे बच्चों, कि आपको अगर इस बार ro_aro में सिलेक्ट होना है तो सबसे पहले आपको अपने आप पे बिलीव होना है, अपने मस्तिष्क में इसे जीतना है, सिलेक्ट पहले यहां होना है। अगर आप यहां सिलेक्ट हो गए ना तो आप उस मैदान में, एग्जाम हॉल में सिलेक्ट हो जाओगे। ro_aro में आपको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता। और यहां कैसे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड किया जाना चाहिए उसके लिए मैं आपके साथ खड़ा हूं। सभी दोस्तों को नमस्कार, सभी का मैं स्वागत करता हूं। तो ये चीजें आज हम देखने वाले हैं, ठीक है, ये क्लास में हम लोग देखेंगे। ये तमाम बातें हमने डिस्कस कर ली आपसे आज की क्लास में। आइए चीजों को हम शुरू करते हैं, ठीक है। बहुत आराम से आधे घंटे में सारी चीजों को हम लोग समझ लेंगे। फिर उसके बाद अगला दो घंटा हम टेस्ट करेंगे और लास्ट आधे घंटे में हम आपसे स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे। और आज हम आपको बताएंगे कि टेस्ट पेपर कैसे करना चाहिए, इससे संबंधित हम स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे और साथ ही आपको टास्क देंगे, ठीक है। वो आधा घंटा रहेगा, तो हम लोगों का एकदम फिक्स है, आधे घंटे में पूरा जो विशेष और विशेषण है समझ लेंगे। आइए सबसे पहले हम आप बात करते हैं कि ये जो विशेष विशेषण का समस्या है, इस, इसका समाधान क्या होगा, ठीक है। तो ये विशेषण है, मेरे प्यारे बच्चों, ये विशेषण है। विशेषण को हम समझते हैं कि विशेषण क्या होता है। बहुत ही जनरल है कि अगर हम देखते हैं कि विशेषण क्या होता है तो विशेषण कुछ नहीं है। सिंपल सा मैं आपको बताऊं, बिल्कुल आपको सीरियस नहीं लेना है, एकदम बस मस्ती मस्ती में पढ़ना है। विशेषण क्या होता है? विशेषण अगर मैं विशेषण से कहूं तो कुछ नहीं, जो संज्ञा होती है, संज्ञा आप जानते हैं संज्ञा होती है, और दूसरा क्या होता है? सर्वनाम होता है। संज्ञा और सर्वनाम, जो संज्ञा और सर्वनाम की क्या बता दे? विशेषता बताए। क्या बताए? विशेषता। विशेषता बताए, उसी को हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। ठीक है, तो विशेषण कुछ नहीं है, संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बता दे उसी को विशेषण कहते हैं। इसका मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, कि आप संज्ञा हो। जैसे मैं कहूं, मेरे सारे बच्चे हैं, सरिता जी हैं, जुड़ गई हैं, जाहि जाहिद मंसूरी जी जुड़ गए हैं, आपका स्वागत है, नमन जी जुड़ गए हैं, सभी दोस्तों का। जैसे मैं कहूं कि आप क्या हो, आप संज्ञा हो, आपकी कोई तारीफ करे कि आप बहुत अच्छे हो, तो अच्छा शब्द क्या हो जाएगा? अच्छा शब्द विशेषण हो जाएगा। यानी जब किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। तो इसमें बहुत सीरियस होने वाली जैसी बात कुछ नहीं है। बिल्कुल एक एक शब्द हम बहुत अच्छे से समझते हुए आगे बढ़ेंगे ताकि आपको प्रैक्टिस करने में बहुत मजा आए। आज की जो प्रैक्टिस है उसमें 40 से 50 क्वेश्चन मैंने खुद अपने हाथ से डिजाइन किए हैं और 40 से 50 क्वेश्चन आपके पीवाईक्यू मैंने उठाया है ताकि आप अपने आप को दोनों स्तर पर परख सको। ठीक है, बहुत ही स्टैंडर्ड होने वाली है आज की क्लास। तो ये हमने देख लिया। जैसे एग्जाम्पल में हमने यहां लिया है लाल घोड़ा। ठीक है, तो घोड़ा क्या है, घोड़ा की विशेषता क्या है? तो घोड़ा की विशेषता लाल है, तो यहां पे लाल क्या हो जाएगा? लाल यहां पे विशेषण हो गया। घोड़ा की विशेषता क्या है? लाल है, तो लाल क्या हो गया? विशेषण हो गया। तो इतनी बात सारे बच्चों को समझ में आ गई। चीजों को आगे बढ़ाएं, बिल्कुल समझ में आ गई। एक बार आप लोग यस लिखिए। जी Shashi Yadav ji good, good evening, good evening. VK Srivastava hello sir ji hello सभी का। हिमांशु रावत जी आप सभी को गुड इवनिंग, सभी का स्वागत मैं करता हूं। जितने मेरे प्यारे बच्चे हैं, जितने मेरे प्यारे दोस्त हैं, हेलो सरिता जी हेलो। तो ये बात तो बिल्कुल समझ में आ गई। एक बार आप लोग यस करिए, यस करिए, फिर हम लोग विशेषण से आगे बढ़ते हैं विशेष की तरफ। एक बार कमेंट करिए, सारे बच्चे कमेंट करें। प्रज्ञा जी सर बिल्कुल बिल्कुल सभी का आ गया जी जी यस। खुशी पवार जी सी गरिमा जी कह रही हैं लाल विशेषण, बिल्कुल बिल्कुल लाल जो है, लाल अपने आप में विशेषण है, बिल्कुल हम देखते हैं। ओके ओके, सभी को, सभी बच्चों को समझ में आई बात। आइए अब हम बात करेंगे विशेष्य के बारे में। ठीक है, अब विशेष्य क्या है? विशेष्य बहुत ही सिंपल सी बात है। अभी तक हमने देखा जिसकी विशेषता बताई जाए उसे हम विशेष्य कहते हैं। तो जिसकी विशेषता बताई जाए यानी संज्ञा, संज्ञा, संज्ञा की क्या बताई जाती है? विशेषता बताई जाती है। संज्ञा की जो विशेषता बताता है, संज्ञा की विशेषता जो बताता है उसे हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं।
ये जो विशेषता है किसकी है? संज्ञा की। तो इसी को हम क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। जैसे विशेष्य को हमेशा याद रखना, जो विशेष्य होगा हमेशा क्या होगा? संज्ञा, यानी जिसकी विशेषता बताई जाए। तो यहां यही बात लिखी हुई है, विशेषण के प्रयोग से जो संज्ञा की व्यापकता को सीमित करता हो और उसके गुण एवं धर्म को बताता हो। गुण एवं धर्म क्या होता है? विशेषता होती है ना। तो जिसकी विशेषता बताई जा रही हो उसको हम विशेष्य कहते हैं, राइट। जैसे काला घोड़ा दौड़ रहा है, यहां पे आपका लिखा है काला, तो यहां पे आप विशेषता किसकी बताई जा रही है? घोड़े की विशेषता बताई जा रही है। तो यहां पे घोड़ा क्या हुआ? यहां पे घोड़ा आपका विशेष्य हो गया। क्या हो गया? विशेष्य हो गया। यहां पे घोड़ा आपका विशेष्य हो गया, ठीक है। तो दो चीज और आपको ध्यान में रखना है, जब भी हम बात विशेष्य की कहते हैं तो जो विशेषण होता है वो विशेष्य की एक तो व्यापकता को सीमित करता है। किसको? व्यापकता को सीमित करता है। इसका मतलब क्या है? इसका अर्थ ये होता है कि जैसे मैं कहूं, यहां पे यही एग्जांपल ले लेता हूं, काला घोड़ा, काला घोड़ा। अब ये जो शब्द है कि व्यापकता को सीमित करता हो, इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग गरिमा जी। आ, घोड़ा बिल्कुल। तो यहां पे जो काला घोड़ा है इसकी व्यापकता को सीमित करता है, इसका अर्थ ये होता है कि काला घोड़ा, घोड़े तो बहुत होते हैं ना my dear, लाल होंगे, सफेद होंगे, बहुत सारे रंग के होंगे, कुछ एक, एक घोड़ा ऐसा होगा जिसमें बहुत सारे रंग होंगे। तो लेकिन बात यहां की गई है कि ऐसा घोड़ा जो काला हो, यानी उसको सीमित कर दिया गया है। यानी घोड़ा तो अपने आप में व्यापक है, लेकिन घोड़ा कैसा होना चाहिए? काला होना चाहिए, तो उसको सीमित कर दिया गया, उसकी व्यापकता को सीमित कर दिया गया है, ठीक है। और बाकी ये गुणधर्म बताए, ये बहुत ही सिंपल तरीके से हमने समझ लिया। विशेष, देखो विशेष जो विशेषण होता है क्या होता है? जिसकी विशेषता बताई जाए। विशेष्य क्या होता है? जो विशेषता बताए वो विशेषण है, और जिसकी विशेषता बताई जाए वो विशेष्य है। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने देख लिया यहाँ पे। आइए देखते हैं। अब यहां पे मैं आपसे एक बात करूंगा प्रविशेषण की। किसकी बात करूंगा? प्रविशेषण की। प्रविशेषण क्या होता है? ये शब्द आएगा और आपके एग्जाम में पिछली बार ro aro में यहां से सीधा सा प्रश्न पूछ लिया था कि प्रविशेषण क्या होता है। प्रविशेषण, गुड इवनिंग जी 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 जी, श्वेता मिश्रा जी जो गुड इवनिंग सभी का, हिमांशु सभी। तो प्रविशेषण क्या होता है? प्रविशेषण का मतलब होता है जो विशेषणों के विशेषण को बताता हो, यानी जो विशेषण की विशेषता बताता हो, जो विशेषण, विशेषण की विशेषता विशेषता बताता हो, ठीक है। तो प्रविशेषण का मतलब जो विशेषण की विशेषता बताता हो उसे हम प्रविशेषण कहते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे, ये कोई ये डराने वाली चीज बिल्कुल नहीं है ना, ठीक है। आइए यहां पे एक हमने लिया है, राम अत्यधिक तेज छात्र है। बहुत ही सिंपल है, राम अत्यधिक तेज छात्र है, ठीक है। तो अब देखिए तेज, तेज अपने आप में क्या है? तेज अपने आप में विशेषण है। क्या है? विशेषण है। अब तेज के आगे क्या लिखा है? अत्यधिक। अत्यधिक क्या है मेरे प्यारे बच्चों? अत्यधिक क्या हुआ यहां पे? अत्यधिक। अब हमने अत्यधिक देखा तो अत्यधिक तेज, जैसे मैं कहूं आप तेज हो, फिर मैं कहूं आप अत्यधिक तेज हो, तो जो ये जो विशेषण है इसकी विशेषता ये बता रहा है, तो ये क्या हो गया? प्रविशेषण हो गया। प्रविशेषण, ये क्या हो जाएगा? प्रविशेषण हो जाएगा, ठीक है। और राम क्या हो गया? अगर हम राम की बात करेंगे तो राम क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों? राम यहां पे हो जाएगा आपका विशेष। राम क्या हो गया? विशेष। तो हमने देख लिया विशेष, प्रविशेषण और विशेषण, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल समझ में आ गई मेरे सारे बच्चों को। एक बार वो यस कर दें। फिर हमने ये देख लिया, हमने विशेषण देखा, विशेष देखा, प्रविशेषण, हमने तीन शब्दों को सीखा, तीन शब्दों की मीनिंग को जाना। क्या आप लोगों को ये बात समझ में आ गई? सारे बच्चे एक बार यस करें, यस करें, हम चीजों को आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल जवाब का इंतजार है। गरिमा जी, राम विशेष है, बिल्कुल राम विशेष है। खुशी पवार जी, सभी कह रहे हैं गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, आपका स्वागत है, आपका स्वागत है क्षमा जी, सभी दोस्तों का। एक बार आप लोग यस करिए, इतनी बातें अभी समझ में आ गई? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यस यस यस। प्रज्ञा जी, अभी जी, बिल्कुल, Garima ji, yes yes, Rohit, Anjali, okay okay. सारे बच्चों को ये बात बहुत ही आसानी से समझ में आ गई कि विशेषण क्या होता है, विशेष्य क्या होता है और प्रविशेषण क्या होता है। बिल्कुल आइए अब कुछ हम और रूल्स आपके लिए स्पेशल अलग-अलग जगह से जहां भी मुझे मिला है, आपकी एक बेहतर समझ के लिए मैं बहुत सारे रूल्स लाया हूं, उसको यहां पे हम लोग सीखने वाले हैं, ठीक है। जैसे अभी तक हमने क्या सीख लिया है? विशेषण, विशेष्य, प्रविशेषण, तीन बातें हमने सीख ली है। अब आइए, अब हम बात करेंगे कि विशेष्य और विशेषण में क्या संबंध है, इन दोनों के बीच में क्या रिश्ता है, क्या संबंध है। कुछ चीजें यहां से सीखते हुए हम आगे बढ़ेंगे। Okay okay, thank you thank you thank you thank you. सारे दोस्त जुड़ गए हैं।
मेरे प्यारे बच्चों एक बार आप सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। आज आप लोगों से मैं उम्मीद रखता हूं कि आज लाइव 200 पार जानी चाहिए और मुझे पूरा यकीन है कि 200 पार जाएगी। आप लोगों का प्यार है, सहयोग है, ठीक है। विशेष्य और विशेषण में संबंध निम्न प्रकार का होता है। देखिए बहुत ही छोटा छोटा, ये पता है किताबों में बहुत उलझन है, बहुत ज्यादा था, मैंने एकदम जो इंपॉर्टेंट चीज है वही आपके लिए लाया हूं, बिल्कुल एकदम सिंपल तरीके से समझने के लिए, एक भी, ताकि आपका एक भी प्रश्न ना हो। 10 प्रश्न में से आप 10 के 10 प्रश्न करके आओगे, 10 में से 10 के 10 प्रश्न ro aro में इसका सही करके आओगे आप लोग, ठीक है। एक होता है मेरे प्यारे बच्चों विशेष्य और विशेषण। एक क्या होता है, इनके बीच के संबंध के आधार पर हम देखेंगे। एक होता है विशेष्य विशेषण। अभी आपने देखा विशेषण हमने समझ लिया, विशेष्य विशेषण अगर आपके ro aro में पूछ ले कि विशेष्य विशेषण क्या है, या पूछ ले कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य विशेषण है, या एक डिफिनीशन दे दे और पूछ ले कि विशेष्य विशेषण कौन है, तो माथा घूम जाएगा कि ये तो हमने देखा ही नहीं था। आइए देख लेते हैं। विशेष्य विशेषण का मतलब होता है जब विशेष्य से पहले आने वाले विशेषण को क्या कहते हैं, विशेष्य विशेषण। इसमें कुछ माथापच्ची नहीं था, बहुत ही सिंपल टर्मोलॉजी है। जैसे इसमें क्या होता है विशेष्य विशेषण, अगर मैं आपसे कहूं कि विशेष्य, विशेष्य विशेषण क्या है, तो मेरे प्यारे बच्चों विशेष विशेषण का मतलब होता है कि पहले क्या आएगा, विशेषण आएगा। पहले क्या आएगा, विशेषण आएगा। विशेषण पहले आएगा किससे, विशेष्य से। जब विशेष से विशेषण पहले हो तो उसी को क्या कहते हैं, विशेष्य विशेषण कहा जाता है। बिल्कुल क्लियर? ओके, हिस्टोरिकल, जी जी जी, खुशी पवार, हेलो हेलो, ठीक है। अब देखिए हमने क्या कहा कि पहले जो है विशेष्य विशेषण का मतलब विशेष्य से पहले विशेषण आ जाए। जैसे देखिए काला घोड़ा दौड़ रहा है, तो यहां पे घोड़ा से पहले क्या आया है, काला। तो अगर मैं आपको यह प्रश्न दूं, अगर मैं आपसे कहूं, मैं ro aro में एक प्रश्न आया आपके, कहे कि काला घोड़ा दौड़ रहा है, वाक्यांश में यानी इस जो है वाक्य में कौन सा विशेषण है, उसी में आपको दे दे विशेष्य विशेषण, प्रविशेषण, विशेषण या फिर आगे विधेय विशेषण, ठीक है। तो ये बातें हम देख लेंगे इसके बारे में, ठीक है। ये बातें बिल्कुल क्लियर है। ये चीजें थोड़ा सा कलर स्पष्ट नहीं था क्या, ठीक है, देख लेंगे। तो ये चीजें हैं। तो काला घोड़ा दौड़ रहा है, अगर मैं आपसे कहूं तो यहां घोड़ा के पहले काला लगा हुआ है, यानी विशेष्य से, यानी विशेष्य जो विशेष्य है, विशेष्य से पहले क्या आया है, काला। काला मतलब विशेषण आया है।
बहुत ही एकदम स्पष्ट है बातें, बहुत ही स्पष्ट है। जी सर, जी सर, वेलकम, मोस्ट वेलकम। तो यहाँ अब आपसे अब बिल्कुल आप नहीं भूलोगे, अगर विशेषण से पहले, अगर विशेष्य से पहले विशेषण आ जाए तो उसे क्या कहोगे? विशेष्य विशेषण कहोगे। यानी जो विशेषण है वह हमेशा विशेष्य से पहले आएगा। आइए अगली बात करते हैं। एक आपका टर्म होता है विधेय विशेषण। क्या होता है? विधेय विशेषण। इसमें क्या करना है? विधेय विशेषण में क्या होता है? विधेय विशेषण, इसमें विशेष्य के बाद और क्रिया के पहले आपका क्या आता है? विशेषण आता है। तो आइए देख लेते हैं क्या होता है। विधेय, विधेय विशेषण, विधेय विशेषण क्या होता है? ये होता है आपका, हमेशा याद रखना, इसमें क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, इसमें पहले विशेष्य आएगा, पहले क्या आएगा? विशेष्य आएगा, उसके बाद विशेषण आएगा, विशेषण, और उसके बाद क्या आएगी? क्रिया आएगी। बात बिल्कुल क्लियर है। विधेय विशेषण अगर आपसे पूछे तो हमें पहले क्या आएगा? जो विधेय विशेषण होता है उसमें जो विशेषण होगा वह किसके बीच में होगा? विशेष्य और क्रिया के बीच में होगा। बिल्कुल एक एग्जाम्पल है, जैसे देखते हैं, ठीक है। मेरा कुत्ता काला है, यहां कुत्ता के बाद देखिए विशेष्य क्या हो गया? विशेष्य पहले है। यहां देखिए विशेष्य, ये क्या है? विशेष्य है। और काला क्या है? काला आपका विशेषण है, ठीक है। तो पहले वाले में हमने देखा था कि विशेष्य के बाद विशेषण था, और विधेय विशेषण में हमने देखा कि विशेषण के पहले विशेष्य है। बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। जैसे मेरी स्कूटर नई है, मेरी स्कूटर नई है, तो ये जो नई विशेषता है ये स्कूटर के बाद है। मेरी गाय सीधी है, तो सीधा क्या है? गाय। गाय क्या है? विशेष्य है। विशेष्य के बाद, यानी जब विशेष्य के बाद विशेषता आए तो उसे हम विधेय विशेषण कहते हैं। अगर पहले आ जाए तो उसे हम क्या कहेंगे? बहुत ही सिंपल तरीके से विशेष्य विशेषण कहेंगे। बिल्कुल ये दोनों बातें आपकी क्लियर हो गई, ठीक है। आइए देखते हैं तीसरा महत्वपूर्ण बात। दो टर्मोलॉजी हमने देख ली, अभी तक हमने पांच शब्द सीखा। कितने शब्द? पांच शब्द सीखा। बहुत ध्यान से हमने क्या क्या सीखा? हमने पहले देखा विशेषण, हमने विशेषण सीखा। दूसरा शब्द हमने क्या सीखा? विशेष्य, हमने विशेष्य सीखा। तीसरा शब्द हमने क्या देखा? प्रविशेषण, प्रविशेषण सीखा, प्रविशेषण सीखा। चौथा शब्द हमने क्या देखा? विशेष्य विशेषण, विशेष्य विशेषण सीखा। पांचवा हमने देखा विधि, विधेय विशेषण। ये पांच शब्द हमने सीख लिया है। एक बार आप लोग बताइए कि पांचों शब्द बिल्कुल क्लियर है जी? ओशम खुशी जी, थैंक यू खुशी जी, बिल्कुल क्लियर। एक्चुअल में मैं बता दूं, ये बिल्कुल आपकी समझ बेस होना चाहिए। एक बार आपने समझ लिया ना, रटने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसके बाद आयोग, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग चाहे जिस तरह से प्रश्न को घुमा दे, आप प्रश्न कर ले जाओगे। अगर आप कोई चीज रट लेते हो ना, तो उसके बाद अगर थोड़ा सा प्रश्न की भाषा बदल दी जाए, प्रश्न को थोड़ा सा घुमा दिया जाए, तो वहां दिमाग चकरा जाता है, ये लगेगा कि पता नहीं क्या पूछ लिया गया। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है ना। आप अगर समझ अच्छी है तो कितनी भी भाषा बदल ले, कितना भी प्रश्न को घुमा ले, आप बिल्कुल करके आओगे। ठीक, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग जी, यस यस, सभी को आ गया, ये बातें सभी को समझ में आ गई। तीसरा नियम है, हमेशा याद रखना, विशेषण के लिंग और वचन विशेष्य के लिंग और वचन के अनुसार होते हैं। बिल्कुल, जो विशेषण होगा उसके जो लिंग और वचन होंगे, कि वो स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन है, वो उसी के अनुसार होंगे जिसके जो विशेष्य होगा। तो विशेष्य का मतलब एकदम मोटा मोटा रखना, विशेष्य शब्द बहुत कठिन है। विशेष्य का मतलब संज्ञा, विशेष्य का मतलब संज्ञा और कुछ नहीं, बस इतना दिमाग में रखना कि विशेष्य का मतलब संज्ञा होता है और कोई बात नहीं, ठीक है। बस विशेष्य, जब भी विशेष्य आए तो संज्ञा को ध्यान में रखना है। तो विशेषण क्या होता है? विशेषण का लिंग और वचन वैसे ही होगा जैसे किसका होना चाहिए, विशेष्य यानी संज्ञा का होना चाहिए। किसका होना चाहिए? संज्ञा का होना चाहिए। तो बिल्कुल ये बात आपको ध्यान में रखना है। अब देखो, इस यहां से दो चीजें कनेक्ट होंगी, एक तो आपका विशेष्य विशेषण कनेक्ट होगा और एक आपका शुद्धि अशुद्धि जो हम नेक्स्ट चैप्टर लाएंगे उसमें भी यहां ये चीजें काम देगी। तो यहां भी शुद्धि अशुद्धि में ये काम देता है, ठीक है। जैसे हमने देखा गीता भली लड़की है, बहुत ही सिंपल तरीके से। अब आप देखिए गीता क्या है, गीता स्त्रीलिंग है और यहां पे ये क्या है, ये विशेषण है। ये क्या है? विशेषण है। तो यहां भली जो है विशेषता है किसकी? गीता की। गीता भली लड़की है, तो यहां भली आ गया। अगर यहीं पे होता है मोहन, अब यहीं पे अगर मोहन होता तो आप लोग क्या कहते हैं? मोहन। अगर मैं यहां पे मोहन लिख दूं तो क्या होता? और यहां पे लड़का हो जाए, यहां पे लड़का हो जाए तो आप कहोगे कि मोहन भला लड़का है। अभी गीता है तो गीता भली लड़की है। तो देखिए यहां हमने क्या, विशेषण किसके अनुसार इसका लिंग वचन आ रहा है? विशेष्य के अनुसार आ रहा है ना। तो अगर हमने विशेष्य बदल दिया, अभी गीता विशेष्य है, हमने विशेष्य बदल के मोहन कर दिया, तो यहां भली की जगह पे भला हो जाएगा।
तो मोहन भला लड़का है, बिल्कुल बातें क्लियर हैं। एक ही एग्जाम्पल लिया हूं मैं, क्योंकि मैं ज्यादा जानते हो बहुत सारे लोग होते हैं विशेष विशेषण को चार क्लास में पढ़ाएंगे आपको, चार क्लास में। हम सिर्फ आधे से आधे घंटे में मैं खत्म करूंगा, उसके बाद दो घंटे आपकी जबरदस्त सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा। क्षमा जी, मोहन भला लड़का है, बिल्कुल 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 आपको ये बात समझ में आ गई, मुझे पूरा यकीन है। ठीक है, आइए देखते हैं अब चौथा पॉइंट हमें क्या ध्यान में रखना है। चौथा पॉइंट है, अभी हम विशेष विशेषण में रिलेशन देख रहे हैं। यदि एक ही विशेषण के अनेक विशेष्य हों तो विशेषण के लिंग और वचन समीप समीप वाले विशेष्य के लिंग वचन के अनुसार होते हैं। ऊपर हमने जो देखा था कि विशेषण का जो लिंग वचन होगा वो विशेष यानी संज्ञा के अनुसार होगा। अब कह रहा है कि मान लीजिए कई विशेष्य हो यानी कई संज्ञाएं हों, तब कैसे करेंगे? तो तब हम करेंगे तो जो विशेषण होगा, जो पास वाली संज्ञा होगी, जो जिससे उसका सबसे करीबी रिश्ता होगा, उसके अनुसार वो अपने रंग को बदल लेगा। ठीक है, तो अब आइए देख लेते हैं। जैसे अच्छी कलम और कागज, तो कलम जो है, कलम के साथ ही अच्छी, कलम स्त्रीलिंग है, कलम क्या है? स्त्रीलिंग है, तो इसके साथ यह अच्छी आ गया, अच्छा नहीं आया। अगर यही कागज पहले होता ना तो अच्छी कागज अच्छा नहीं लगा, अच्छा कागज, तो ये कागज पहले होता तो ये अच्छी की जगह पे अच्छा हो जाता। बिल्कुल समझ में आ गया, बिल्कुल क्लियर है। एक और देख लेते हैं, पीला कुर्ता और धोती। तो पीला क्या है? पीला विशेषण है, विशेषता बता रहा है किसका? कुर्ता का बता रहा है। तो ये कुर्ता के अनुसार है, किसके अनुसार है? कुर्ता। कुर्ता यहां विशेष यानी संज्ञा है। अगर यही धोती पहले होती, ऐसे मैं लिख देता, अगर मैं यही ऐसे लिखा, पीला पीला धोती और कुर्ता, अगर यही बात मैं ऐसे लिखता तो ये क्या हो जाता? गलत हो जाता। आप कहते कि सर ऐसे नहीं होगा, पीला धोती नहीं हो सकता, पीला कुर्ता होगा, पीली धोती होगा, क्योंकि ये धोती के अनुसार इसका विशेषण की जो है विशेषता, जो लिंग और वचन है वो बदल जाएगा। बिल्कुल क्लियर है, सभी बच्चों को क्लियर है, बिल्कुल बिल्कुल। तो यहां पे क्या हो जाएगा? पीला नहीं पीली धोती हो जाएगा। ठीक है, आइए आगे देखते हैं, इतनी बातें क्लियर हो गई। आइए एक शब्द मैंने और जोड़ा है, विशेष की अति अतिशयता प्रकट करने। अतिशयता का मतलब होता है जैसे अतिशयोक्ति अलंकार, जहां पे अतिशयोक्ति अलंकार आ जाए वहां पे हमें कैसे करना है ना, तो विशेषण में भी आता है, अतिशयता आती है विशेषण में। आइए देखते हैं कैसे आती है। मेरे प्यारे बच्चों एक बार सेशन को शेयर जरूर कर देना, आप सभी के लिए सारी मेहनत है मेरी, एकदम निःशुल्क है। मेरे जितने प्यारे बच्चे जुड़े हैं, जितने मेरे दोस्त जुड़े हैं, मैं एक चीज बता देना चाहता हूं, 8 से 11 मैं लाइव आता हूं और ये सेशन आपके लिए ro_aro के लिए फुल्ली डेडिकेटेड है। और ro_aro में हम सब कुछ देखेंगे, जिसमें हम आपको अभी करंट अफेयर कराया हूं, जो बच्चे नए हैं वो जाके देख लें। उसके बाद हिंदी कराऊंगा, यूपी स्पेशल कराऊंगा, उसके बाद सब कुछ कराऊंगा, उसके बाद आपका रीजनिंग कराऊंगा, साथ ही हम टास्क के थ्रू आपका क्या कराएंगे, पूरा जीएस कंप्लीट कराएंगे। ठीक है, आइए देखते हैं। अतिशयता, जैसे यहां पर विशेष की पुनरावृत्ति हो, विशेष की पुनरावृत्ति, जैसे मैं कहूं धीरे धीरे चलना, धीरे धीरे, ठंडी ठंडी, गर्म गर्म, तो ये पुनरावृत्ति हो रही ना। जैसे एग्जाम्पल मैंने लिया है, ठंडी ठंडी हवा रोमांस पैदा करती है। अगर यहां पर ठंडी ठंडी क्या कर रही है, अतिशयता, अतिशयोक्ति अलंकार है। आ, आरती चौहान शेयर कर दिए हैं सर, थैंक यू, आपने शेयर किया, मैं शुक्रगुजार हूं आपका। बिल्कुल आप सभी के सहयोग से सारी चीजें हैं। तो ठंडी ठंडी हवा रोमांस पैदा कर रही है, एकदम क्लियर है। अतिशयता का मतलब मान लीजिए कि जैसे ठंडी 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 बात हो, धीरे धीरे, तो धीरे धीरे मेरे जिंदगी में आना अतिशयोक्ति अलंकार है। तो यहां पे वही बात हो रही है, धीरे धीरे मेरी जिंदगी में आना मतलब क्या है, अतिशयता। ठीक है। <laughs> ये देखते हैं, ये बात क्लियर रखना आप लोग ना। ये सारी चीज अभी आपको एग्जाम्पल में मिलेगा। बिल्कुल करंट अफेयर की टाइमिंग क्या है सर, हिस्टोरिकल अखिल, माय डियर, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चे, मैं एक चीज बता दूं, करंट अफेयर मैंने ले लिया है, आप Kredoz पे जाइए, वहां पे मेरी वीडियो पड़ी है लाइव में, सारी वीडियो आप देख, देख डालिए। हमने जनवरी से लेके अक्टूबर तक करंट अफेयर फिनिश किया हूं। बहुत ही जल्दी मैं आपके लिए जो जनवरी का करंट अफेयर है क्रोनिकल मैगजीन, उसको लाने वाला हूं, वो आपको सूचित कर दिया जाएगा। ठीक है, एक ही क्लास लूंगा, पूरे मंथ की पूरी मैगजीन का निचोड़ लाऊंगा। आइए देखते हैं विशेषण के कार्य या पहचानना। यहां एकदम हम लोगों को पता क्या करना है, अपनी आंखें खोल लेना है। दिमाग, दिमाग के अंदर पता है, दिमाग के अंदर जो हम लोगों का एक सुषुप्ता अवस्था में जो सबसे मोस्ट पॉइंट है उसको एक्टिव कर लो। ठीक है, विशेषण के कार्य और पहचानना, यहां से आप पता है जैसे अभी आप क्वेश्चन करोगे ना, उसमें बहुत सारे शब्द आएंगे कि इसमें से कौन सा विशेष्य है, कौन सा विशेषण नहीं है, तो हम किस आधार पर पहचानेंगे। ये मैंने अलग से आपको मेंशन किया है, अलग से मैंने मेंशन कर दिया है कि इसी को, इसकी बेस पे हम पहचान लेंगे। जैसे संज्ञा, वो विशेषता, संज्ञा की विशेषता बताने वाला शब्द हो, पहला हम पहचान लेंगे। जैसे स्वास्थ्य, राम स्वस्थ है, तो राम स्वस्थ है, राम की विशेषता क्या है, स्वस्थ होना, तो यहां पे स्वस्थ पहला। तो हम वेग देखेंगे कि जो संज्ञा की विशेषता बता रहा हो ना, कोई भी टर्मोलॉजी हो जो संज्ञा की विशेषता बता रहा हो। जैसे मैं कहूं अभी मैं आपसे बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा। जैसे अगर मैं यहां पे एक चीज बताना चाहूंगा आपको, जैसे मैं कहूं कि बुरा, आप कहोगे कि बुरा शब्द मैं पूछूं ये विशेष्य है या विशेषण है, तो बिल्कुल फट से कह दोगे कि सर ये विशेषण है। कैसे आपने कह दिया, मैं आगे बताऊंगा आपको। पता है क्या आपको यूज करना है, मैं बताऊंगा शब्दों का आप अपने से जब एग्जाम में शब्द आएंगे, अभी प्रैक्टिस में देखेंगे तो सेंटेंस में प्रयोग करिए। जैसे बुरा है, नहीं समझ में आ रहा है कि विशेष है विशेषण, आप कहिए कि मोहन बुरा लड़का है, अपने से बना लीजिए कि मोहन बुरा लड़का, ओ बुरा लड़का है तो विशेषता बता रहा है, यानी विशेषण हो गया। ऐसे हम लोग सीखेंगे अभी ना, सारी बातें सीख लेंगे। तो एक तो संज्ञा की विशेषता बता रहा हो, यानी स्वास्थ्य ठीक है। अगर मैं कहूं बीमार, बीमार शब्द जैसे आपको ना पता हो, बीमार शब्द, बीमार शब्द विशेष्य है या विशेषण है, अभी ऐसे नहीं समझ में आ रहा है कि नहीं पता नहीं क्या है इसमें से, बीमार शब्द विशेष्य है या विशेषण है। अच्छा चलो ऐसे करते हैं, इसका हम वाक्य में प्रयोग कर लेते हैं। मोहन बीमार है, यार मोहन बीमार है यानी मोहन की विशेषता बता रहा है बीमार है, डन, ये क्या हो गया, विशेषण हो गया। इसी तरह सीखेंगे, सारी बातें सीखेंगे, एकदम क्लियर आएगा आप सारी। हीनता बताना वाला शब्द, जैसे कोई हीनता बताने वाला ऐसा शब्द आपके आंख के सामने है, उससे हीनता प्रकट हो रहा है, नकारात्मक चीजें हैं हीनता। जैसे खूनी आदमी, ये खूनी क्या है, आदमी की विशेषता बता रहा है, हीनता प्रकट कर रहा है। चोर को मत बैठने दो, चोर, जैसे मैंने कहा कि चोर को मत बैठने दो, तो विशेषता कोई ऐसा व्यक्ति है जो चोर है, मैंने कहा कि उसको मत बैठने दो, वो चोर है। इसका क्या मतलब? इसका सिंपल सा मतलब ये था कि चोर को मत बैठने दो, यानी हम कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे मैं कह रहा हूं कि उसे मत बैठने दो, तो यहां चोर क्या हो गया, यह विशेषण हो गया ना, विशेषता बता रहा है किसी की चोर। अब अर्थ को सीमित कर रहा हो, इस बात को हम देखेंगे, अर्थ को सीमित कर रहा हो। अर्थ को सीमित मतलब जैसे खेलते बच्चे, पढ़ते छात्र, बच्चे तो बहुत हैं ना मेरे प्यारे दोस्त, बच्चे तो बहुत हैं, लेकिन मैंने सिर्फ खेलते बच्चे को लिया है, यानी सीमित कर दिया। बच्चों का जो व्यापक अर्थ होता है जिसमें सारे बच्चे आ जाते हैं, जो पढ़ रहा है, खेल रहा है, सो रहा है, बैठा है, सभी बच्चे आ गए, लेकिन हमने सीमित कर दिया इसके अर्थ को, खेलते बच्चे, यानी खेलते शब्द क्या हो गया, विशेषण हो गया। पढ़ते छात्र, तो पढ़ता शब्द क्या हो गया, विशेषण हो गया, यानी जो अर्थ को सीमित करते हो। तीसरा संज्ञा, कोई भी संख्या हो, संख्या अगर आपको संख्या दिख जाए, जैसे तीसरा, चौथा, पांचवा, दो गुना, तीन गुना, पांच गुना, किसी भी प्रकार की संख्या दिख जाए, सात बहनें, पांच भाई, जैसे हम लोग हैं ना, जैसे मैं ये कहूं कि आप लोग सौ लोग लाइव हो ना, तो मैं कहूं कि मेरे जितने प्यारे बच्चे हैं, साथी हैं, सौ सौ लोग लाइव हैं, सौ मेरे प्यारे बच्चे लाइव हैं, क्या हो गया, सौ क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा।
तो ये बात हो रही है। संख्या कोई भी संख्या हो, मात्रा कोई भी हो, मात्रा जैसे आपको एक मीटर हो, एक लीटर हो, पांच किलो हो, कोई भी मात्रा जाए, अगर ऐसा शब्द दिख गया तो आप खट से लगाओगे कि विशेषण है, ठीक है। क्योंकि हमने देखा था, हमने विशेषण कैसे पहचाना जाता है, इसमें हमने ये देखा था कि अगर वो संख्या की विशेष, संज्ञा की विशेषता बताता हो, हीनता वाले शब्द हो, अर्थ को सीमित करता हो, संख्या बताता हो, संख्या का बोध कराता हो या मात्रा का बोध कराता हो, अगर कोई ऐसा शब्द हमारे आंख के सामने पड़ता है तो हम उसे आंख बंद करके क्या कहेंगे कि ये सब के सब क्या है, ये विशेषण वाले शब्द होंगे, ठीक है। वेरी गुड, चोर को मत बैठने दो। <laughs> बिल्कुल चोर को नहीं बैठने देंगे। मेरे प्यारे बच्चों एक चीज बता दूं, चोर हमारे अंदर है। अंदर का मतलब जो हमारा आलस्य है वो चोर है, उसको अपने अंदर मत बैठने दो, ठीक है। दो महीने तक, साठ दिन तक हम अपने अंदर आलसी रूपी चोर को नहीं बैठने देंगे, उसको दूर से डंडे मार के गेट से बाहर रखेंगे। क्या है आरती चौधरी सर, ज्योग्राफी का भी क्लास करवा दीजिए, बहुत हार्ड लगता है। बिल्कुल आप निश्चिंत रहिएगा, जो है हमारे सर हैं, राकेश सर हैं, वो geography India special R O R O के लिए इंडिया और वर्ल्ड का मैपिंग कराएंगे और उनकी मैराथन क्लास आएगी। एक क्लास में पूरी इंडिया फिनिश होगा आपका और एक क्लास में आपका पूरा वर्ल्ड ज्योग्राफी होगा और सारी चीजें कंप्लीट कराई जाएंगी, वो बिल्कुल कराएंगे। हाँ, टाइम क्या टेस्ट का सर, शशि यादव जी कह रहे हैं टाइम, टाइम डियर मैं बता दूं आपका बस जैसे ही फिनिश होगा वैसे ही टाइम करेंगे। और आपका टेस्ट का टाइम मैं बता दूं, टेस्ट का टाइम आपका चार बजे से होता है पर डे। चार बजे से आपका एक दिन जीएस का टेस्ट होता है और एक दिन हिंदी का होता है। तो जितने मेरे प्यारे बच्चे हैं वो लाइव आ सकते हैं। तो अल्टरनेट होता है, जीएस और हिंदी का आपका बराबर चलता रहेगा, ठीक है। तो ये चीजें हमने सीख लिया यहाँ पे, जैसे पांच किलो चावल, ये सब सारी बातें, ठीक है। अब आइए हम बात करेंगे विशेषण के प्रकार की, ठीक है। विशेषण के प्रकार को हम देखेंगे। मूल रूप से विशेषण चार प्रकार का होता है। अच्छा एक चीज और बता दूं मेरे प्यारे बच्चों, एक चीज आपके लिए स्पेशल है। आपका शनिवार, आपका शनिवार और रविवार, रविवार आपका टेस्ट फ्री है। ro_aro का, ro_ARO का आपका जो 2024 में पेपर होने वाला है, इसका जो टेस्ट है, टेस्ट वो क्या है, फ्री कर दिया गया है, फ्री कर दिया गया है। आप Kredoz the learning app download करिए, वहां पे ro_ARO का हिंदी का और जीएस का दोनों टेस्ट पेपर आप फ्री में कर सकते हैं, ठीक है। तो सैटरडे संडे वो फ्री है, आप बिल्कुल वहां पे भी जाके कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसको। विशेषण के प्रकार, विशेषण के प्रकार में सबसे पहले हम गुणवाचक विशेषण की बात करेंगे, ठीक है। गुणवाचक विशेषण बहुत ही सिंपल तरीके से समझना, कुछ भी इसमें नहीं रखा है, सबसे सिंपल चीज विशेष और विशेषण है। आइए देखते हैं। गुण का मतलब जो गुण हमारे विशेषता, गुणों की बात करें, ये तो बहुत ही सामान्य बात है सर जी। आइए देख लेते हैं। जो वस्तु या पदार्थ, कोई भी वस्तु हो या कोई पदार्थ हो, उसके क्या बता रहा हो, गुण, रंग, आकार, दशा, अवस्था, काल या दृष्टव्य।
अगर इसके बारे में चर्चा कर रहा है क्या होगा? गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएगा। आगे आप प्रश्न देखोगे, प्रश्न में आप देखोगे पूछेगा निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक है। जैसे मैं कहूं, यहीं पे मैं बता दूं, जैसे मैं कहूं वह काला घोड़ा है, वह काला घोड़ा है, अगर मैं इसमें कहूं कि काला क्या है, आप क्या बताओगे? कहोगे कि सर ये गुणवाचक विशेषण है। ठीक है, फट से बता दोगे क्योंकि हमने देखा है रंग। अब आइए, रंग इसी में शामिल है ना, तो गुण जैसे भला, बुरा, दुष्ट, पापी, निकृष्ट, ये जितनी बातें हैं ये क्या है? गुणवाचक। रंग लाल, काला, पीला, सफेद, जितने भी कलर टाइप, जितने भी रंग हैं, ये सब किसके अंतर्गत आएंगे? गुणवाचक। आकार जैसे छोटा, बड़ा, मोटा, टेढ़ा, पतला, जो कुछ भी है, ठीक है। दशा दुबला पतला, अवस्था बाहर, ऊपर, नीचे, ये सारी बातें इसके अंतर्गत। एक चीज याद रखना कि गुणवाचक विशेषण में टोटल होते हैं one two three four five six seven, तो ये सात शामिल होते हैं, सात चीजें गुणवाचक विशेषण में शामिल होती है। बिल्कुल इस बात को आप ध्यान में रखना, आगे आपको प्रश्न मिलेगा देखने के लिए, ये नंबर याद रखना, पूछ लेगा कि गुणवाचक, गुणवाचक विशेषण में कुल कितनी विशेषताएं हैं इसकी, तो सात विशेषताएं हैं, ठीक है। अगला दूसरा महत्वपूर्ण है आपका, आपके सामने है संख्यावाचक। बहुत ही सिंपल है, गुण में हमने देख लिया, रंग देखना है हमें, ये भी देखना है कि उसका जो है विशेषता गुण है क्या है, रंग है, आकार, स्थिति, दशा, ये तमाम बातें। संख्यावाचक में बहुत ही सिंपल है, जिसमें संख्या हो, जैसे जो वस्तु की संख्या को बताता हो ना, एक दो तीन चार पांच, सातवां, चौथा, तीसरा, दूसरा, ऐसे इस टाइप का, ठीक है। जैसे तीन लड़के, चतुर्थ वर्ग, दस गुने लोग, ये सब क्या है? संख्या बता रहा है। संख्या बता रहा है कि तीन लड़के हैं, चतुर्थ वर्ग है, जो वर्ग है चतुर्थ है, दस गुने लोग हैं। अब इसके कुछ हम प्रकार देखेंगे, यहां से भी प्रश्न आ सकता है और सबसे ज्यादा प्रकार से प्रश्न पूछता है। प्रकार इसका सबसे ज्यादा प्रश्न, एक प्रश्न आपके ro aro में जो संख्यावाचक है इसकी विशेषता से एक प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा, एक प्रश्न गुणवाचक विशेषण से देखने के लिए मिलेगा। तो ये सभी चीज आप बिल्कुल ध्यान में रखना, ठीक है। डिफिनीशन से मिलेगा। तो अब हम सबसे पहले इसके प्रकार में बात करेंगे, गणना बोधक। सबसे पहले गणना, गणना करना बहुत ही आसान बात है। जैसे वस्तुओं की गणना बतलाना, जैसे सात है, सात अमरूद है, पचास लड़कियां हैं, तो ये हमने गणना बता दिया कि बीस लड़के हैं। जैसे मैं कहूं कि आप लोग एक सौ चौदह, एक सौ पंद्रह लोग लाइव हो, तो एक सौ पंद्रह लोग हमने गणना कर लिया कि हमारे जितने प्यारे बच्चे हैं एक सौ पंद्रह प्यारे, प्यारे बच्चे हमसे जुड़े हैं, लाइव हैं, ठीक है, मैंने कर दिया। तो ये आपका बहुत ही सिंपल है गणना बोधक। अगर कहीं भी आपको दिखे कि सात अमरूद है, पचास बच्चे हैं, बीस लड़कियां हैं, ठीक है, जैसे आप सब हैं, तो तमाम बातें, तो हमने सिंपल सा गणना देख लिया। क्रम बोधक को ध्यान में रखना है, क्रम।
इसमें भी गणना की जाती है, लेकिन ध्यान रखना इसमें और इसमें कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होता है। गणना में सिंपल सिंपल यूज होता है, जैसे 20 लड़का, 30 लड़की, 7 घर, इस तरह से एकदम निश्चित संख्या होती है, गणना की जाती है। ठीक है, क्रम बोधक में क्या होता है, क्रम के अनुसार गणना किया जाता है, क्रम के अनुसार। जैसे मैं आपसे कहूं पहला लड़का, चौथी लड़की, तृतीय श्रेणी, इस प्रकार ना, जैसे मैंने कहा पहला लड़का, चौथी लड़की, तृतीय श्रेणी, यानी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरह से इस्तेमाल हो तो उसे हम किसके अंतर्गत रखेंगे, क्रम बोधक के अंतर्गत रखेंगे। बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल clear. Be the best. Ram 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 भाई, ठीक है, तो बिल्कुल इसके अंतर्गत रखेंगे। तो इन दोनों में हमने देख लिया कि अगर जब से 50 60 ऐसे बात की जाए तो गणना, अगर पहला, चौथा, तीसरा, दूसरा इस तरह से प्रयोग किया जाए तो क्रमबोधक। अब अगला आवृत्ति। आवृत्ति का मतलब होता है कि बार बार जैसे हो ना इस्तेमाल, जैसे एक वस्तु का दूसरी वस्तु से आधिक्य का अनुपात, जैसे हम कहते हैं सौ गुना धन, हमने कहा सौ गुना दिमाग, तो हमने किसी से कंपेयर किया है। जैसे मैं कहूं कि वो दोगुना है, वो दुगुना है, तो किसी चीज से तो दुगुना है, तो यहां कंपेयर किया जाता है ना। तो जब आपका क्या आ जाए दो गुना, क्या आ जाए दूना, दुगुना, तिगुना, चौगुना, इकहरा, दुहरा, तिहरा, ये शब्द आ जाए, यानी दुगुना, तिगुना, चौगुना, अगर आपको ये शब्द दिखे तो आप आंख बंद करके मारोगे आवृत्ति बोधक। क्या मारोगे? आवृत्ति बोधक। बिल्कुल, तो दुगुना, तिगुना, चौगुना ये सब आ जाए तो आप आंख बंद कर लेना कि ये आवृत्ति बोधक विशेषण है। समुदाय बोधक, समुदाय का अर्थ आप जानते हैं कम्युनिटी, समुदाय होना चाहिए, जैसे संख्या के समुदाय का बोध हो। संख्या एक एक लाइन में मैंने लिखा है, ये बहुत ही शानदार कलेक्शन है, नोट्स है, पांच दस मिनट में आप पूरा रिवाइज करोगे इसको, ठीक है। तो समुदाय बोधक संख्या के समुदाय का बोध हो, जो संख्या है उसके समुदाय का बोध हो। जैसे तीनों लड़के, सातों घर, मैं कहूं सातों बहनें, तो समुदाय हो गया, बहनों का एक समुदाय हो गया जिसमें सात बहनें शामिल हैं। तो सातों बहनें, सातों घर, तीनों लड़के, पचास जो है, इस तरह से अगर हो, जैसे पांचों बहनें, इस तरह से हो तो समुदाय बोधक। प्रत्येक का मतलब आप जानते हो एक एक ना, प्रत्येक का मतलब एक एक, जैसे अनेक वस्तु में से हर एक का बोध हो, जैसे प्रत्येक व्यक्ति, हर एक नेता, एक एक अपराधी, अगर इस तरह से आए तो आप हमेशा लगाओगे प्रत्येक बोधक है। इस तरह से आपका जो संख्यावाचक है वो समाप्त होता है। तीसरा हम देखेंगे परिमाणवाचक। परिमाण का अर्थ क्या होता है? परिमाण का अर्थ होता है माप तौल।
क्या होता है? माप तौल, ठीक है। तो परिमाण जिसका हो माप तौला जा सके, जैसे किसी वस्तु के परिमाण यानी माप तौल का बोध हो, जैसे थोड़ा दूध, आपको जैसे कहीं है ना, हम कहते हैं कि थोड़ा दूध दे दीजिए, चाय बनाना है, थोड़ा दूध, ज्यादा, बहुत, कम, अधिक, इस तरह से ना। जैसे थोड़ा दूध, सारा देश, सारा, यहां सारा शब्द क्या है? सारा शब्द परिमाण है। थोड़ा शब्द क्या है? परिमाण है। कम जल, कम शब्द क्या है? परिमाण, मापना, जिसको मापा या तौला जा सके, ठीक है। कम, जैसे हमने कहा कि थोड़ा पानी लाना, थोड़ा पानी देना, तो एक आपको आइडिया लग गया कि अच्छा थोड़ा मांग रहे हैं, मापा जा सकता है, ठीक है। इसमें भी आगे देख लेंगे, एक निश्चित परिमाणवाचक होता है, एक अनिश्चित होता है, ठीक है। तो इसमें कुछ हमने शब्द डाल दिए हैं, अगर ये शब्द आए तो बिल्कुल ध्यान में रखना, वो सीधा मार देना परिमाणवाचक है। कैसे? थोड़ा, सारा, कम, पूरा, समूचा, सारा यहाँ है, सब, यथेष्ट, किंचित, जरा, अल्प, बहुत, बहुतेरा, अधूरा, इस टाइप से शब्द आए तो हमेशा मार देना परिमाणवाचक है, ठीक है। उसके बाद आइए, इसमें दो होता है, एक निश्चित होता है, एक अनिश्चित। निश्चित का मतलब जिसका मान हमें पता हो, जैसे चार सेर दूध, एकदम क्लियर है कितना है, चार सेर है, निश्चित है, चार सेर। हमने कहा डलिया भर फूल, तो पक्का पता है कि डलिया भरी है, डलिया भर फूल, ये निश्चित है कि डलिया भर फूल। नमस्ते सर जी, शिवम जी नमस्ते, आप सभी का स्वागत है। अब जैसे यहां पे देखिए अनिश्चित में थोड़ा दूध, थोड़ा दूध का निश्चित है क्या? थोड़ा मतलब कितना, निश्चित तो है नहीं, अनिश्चित है। इतना पानी, पता नहीं कितना मंगा रहे हैं, अधिक चीनी, अधिक कुछ भी नहीं, तो ये ज्यादातर जैसे कम जल, इसमें किसको रखोगे आप? अनिश्चित परिमाणवाचक में रखोगे। तो ये थोड़ा सा हमने सीख लिया इसको, बिल्कुल हमने सीख लिया। फरवरी में आरओ का पेपर जरूर होगा, बिल्कुल होगा, बिल्कुल आप लोग निश्चिंत रहिए, पेपर टलेगा ऐसा बिल्कुल दिमाग में मत रखिए। उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश आयोग अगर जो डेट दे देता है वो फिक्स है, वो उसी पे लेगा, तो आपका एग्जाम ग्यारह फरवरी को ही होगा आरओ का, आगे पीछे नहीं होगा। बिल्कुल ये मत सोचिएगा पेपर टल जाएगा। और UPPCS उसके जस्ट बाद लगा है आपका, मार्च में ही होगा। ओके ओके, ये इतनी बातें समझ में आ गई। आइए हम लास्ट देखते हैं। चार प्रकार थे, चार में लास्ट है संकेतवाचक। सार्वनामिक विशेषण को हम संकेतवाचक भी कहते हैं, बिल्कुल ध्यान में रखना आप, ठीक है। जो सर्वनाम शब्द की विशेषता बताए उसे हम क्या कहते हैं? सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जो सर्वनाम की विशेषता बताए, ठीक है, उसे हम सार्वनामिक कहते हैं। आइए देख लेते हैं, जैसे यह लड़का हमारे विश्वविद्यालय का है, यह लड़का हमारे विश्वविद्यालय का है, इसमें आप क्या कहोगे कि यह लड़का हमारे विश्वविद्यालय का है, इसमें किसकी विशेषता बताई जा रही है? यह की विशेषता बताई रही। वह आदमी हमारा शत्रु है, तो ये जो शत्रु है, शत्रु क्या है? विशेषण है ना। शत्रु क्या है? शत्रु ये विशेषण है। किसकी विशेषता बता रहा है? वह का।
ठीक है, तो ये हमने सार्वनामिक यूपीएससी ऑल फैमिली, ओके ओके, सभी को, सभी को नमस्कार। आइए देख लेते हैं, ठीक है, अभी तक चीजों को हमने समझ लिया है। हमने पहले क्या-क्या समझा, मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइज कराता हूं। हमने क्या देखा, विशेषण देखा। हमने सबसे पहले देखा कि विशेषण क्या होता है, विशेष्य क्या होता है, प्रविशेषण क्या होता है, फिर विशेष्य-विशेषण क्या होता है, विधेय विशेषण क्या होता है, ये तमाम चीज। उसके बाद विशेष और विशेषण में हमने संबंध को देखा, जिसमें हमने चार पांच बातें सीखी। उसके बाद हमने विशेषण के प्रकार को पहचानना सीखा, संख्या की विशेषता बताने के आधार पे, अर्थ को सीमित करने के आधार पे, मात्रा के आधार पे, संख्या के आधार पे। तो अगर ऐसे शब्द हो तो हमने पहचानना सीखा, ठीक है। अब आइए देखते हैं, अब हम बात करेंगे विशेषण की रचना हम कैसे करते हैं। देखिए हमेशा हमने नियम से काम किया है ना, तो देखिए कोई भी चीज रटने वाली नहीं है। अगर आप हिंदी पढ़ रहे हो, कोई भी भाषा पढ़ रहे हो, हर भाषा का अपना ग्रामर है। अगर ग्रामर है तो उसके रूल्स हैं, हर चीज नियम से है। तो नियम को सीखना है, समझना है, रटना कुछ नहीं है, ठीक है। अब आइए प्रत्यय, प्रत्यय लगा के, सबसे ज्यादा प्रत्यय लगा के क्या बनाया जाता है, विशेषण बनाया जाता है। तो विशेषण प्रत्यय लगा के, जैसे इक, जैसे धर्म क्या है, बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग करेंगे ना, बहुत आसान से। धर्म विशेष्य है यानी संज्ञा है, ठीक है। आपने इक लगा दीजिए, इसमें इक प्रत्यय लगा दिया, धार्मिक। अब यहीं से हम पहचानना सिखाएंगे आप लोगों को ना, बहुत ही आसानी से, बहुत मजा आ जाएगा, एकदम मजा आने वाला है। जैसे आप बताइए मोहन, मैं इसी धर्म के साथ इस्तेमाल कर रहा हूं, इस शब्द को अपने प्रयोग करिए वाक्य में। मोहन धर्म है, हम्म, मोहन धर्म है क्या? आ, मजा नहीं। मोहन धार्मिक है, धर्म की विशेष यानी धार्मिक, मोहन धार्मिक है, धार्म यानी मोहन की विशेषता क्या है कि वो धार्मिक है। अपने आप पता चल गया कि क्या है, विशेषण है। बातें समझ में आ रही हो ना, तो एक बार यस करिए, चीजों को और मैं समझाता हूं, ठीक है। जैसे इला प्रत्यय लगा दिए ना, चमक। मैं कहूं कि जैसे मान लीजिए कि सामने आप लोग हो, मैं कहूं कि अ, गीता चमक है, मजा नहीं आया। या सोना चमक है, मजा आया। अहं। अगर इसी को हम कहें सोना चमकीला है, ओ सोना की विशेषता है ये चमकीला है, आप लगा दोगे कि ये विशेषण है। तो विशेष्य और विशेषण पहचानने का सबसे आसान तरीका है दोनों को वाक्य में प्रयोग कर दो, दोनों को वाक्य में प्रयोग करो। शशि जी सभी को आ गया, yes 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 yes, thank you. मेरा बस प्रयास है कि आप लोगों को, आप लोगों का हिंदी बिल्कुल नहीं गलत होने पाए, ठीक है। ओके ओके, सारे दोस्तों का आ गया। आइए देखते हैं, ये इसे याद करने की भी जरूरत नहीं है, मैं तो बस लाया हूं कि नियम है, आपको पता होना चाहिए। अब जाइए Jiya Singh, yes yes okay okay. जैसे देखिए ई, ई प्रत्यय गुण है, गुण है, मैं कहूं कि आ, राम गुण है, हम्म, राम गुण है भाई, क्या गुण, मजा नहीं आए तो विशेष्य, यानी दोनों विशेष्य है, राम भी विशेष्य है और गुण भी विशेष्य है, मजा नहीं आया मतलब दोनों विशेष्य हैं। अब आ जाइए गुणी, राम गुणी है, ओह मतलब गुणी अब यहां विशेषण हो गया। बिल्कुल चीजें आ रही हैं। रिया यादव सर आप मुझे पहले नहीं मिले, <laughs> अरे थैंक यू, कोई बात नहीं, आ, भटकते भटकते आ गया। <laughs> चलिए ठीक है, थैंक यू आप लोगों को। बिल्कुल समझ में आ रहा है ना। ई प्रत्यय जैसे जाति, ठीक है, जाति, जैसे मैं कहूं कि सीता की जाति है, सीता की जाति है, नहीं ये थोड़ा सा बन नहीं रहा, जाति है, कुल मिला के जाति समझ लेना, जैसे हम जाति को लेते हैं, ठीक है, यूज कर लेना आप लोग, टाइम लग जाएगा। धन, धनवान, यहां पे हम देख लेते हैं, जैसे राम, राम धन है, राम धन मतलब यहां दोनों विशेष हैं, मैच नहीं खा रहे हैं। राम धनवान है, विशेषता आ गई फट से, तो बिल्कुल आप लोग पहचान लोगे। इसी तरीके से हम लोग सारा देख लेंगे। अब संज्ञा शब्दों में कैसे जोड़ा जाता है, भूख में आ प्रत्यय जोड़ के भूखा लगाया जाता है। जैसे कहूं मैं, जैसे मैं सिंपल कहूं कि, जैसे मैं कहूं कि राम भूख है, आप कहोगे कि सर राम भूख है मतलब दोनों मैच नहीं कर रहे हैं, तो दोनों इसका मतलब विशेष्य हैं, इसीलिए सेंटेंस सही नहीं हो रहा है। तो राम भूख है ये क्या होता है? फिर हमने कहा अच्छा अब बढ़ो, राम भूखा है, आप कहोगे ये ये विशेषण है, ये विशेषण है, ये विशेषण है। और फिर मैंने कहा राम भूख है, तो आप कहोगे राम और भूख दोनों विशेष्य हैं। ठीक है, बिल्कुल इसी तरह से आइए हम आगे बढ़ते हैं। प्यार का आ लगा देंगे तो प्यारा होगा, जैसे सीता प्यार है, सीता प्यारी है, मजा आ गया। ठीक है, हिस्टोरिकल अगर सर आप दृष्टि के अप्लाई में पढ़ाते थे क्या? नहीं, मैं दृष्टि में बिल्कुल नहीं पढ़ाता था। दृष्टि बस मैं क्रेडोज ही परिवार में जुड़ा हूं और यहीं से मैं आ, इससे पहले मैं ऑफलाइन पढ़ाता था मेरे प्यारे बच्चों। ऑफलाइन का मेरा लंबा एक्सपीरियंस रहा है मुखर्जी नगर में पढ़ाने का। ऑनलाइन जब मेरा प्लेटफॉर्म आया तो ये हमारे दोस्त हैं, हमारे मित्र हैं, इनके साथ मैं जुड़ा हूं। Neha Yadav very good, thank you, thank you सभी को थैंक यू, शुक्रिया। तो ये बात बिल्कुल आप लोगों को समझ में आ गई। जैसे प्यास, आ लगा दिया प्यासा। अगर मैं कहूं कौवा प्यास है, कौवा प्यास है, तो आप कहोगे सर कौवा प्यास है अच्छा नहीं लग रहा है, कौवा और प्यास यानी दोनों साथ में विशेष हैं। मैं कहूं कौवा प्यासा है, आप कहोगे विशेषण आ गया। तो इस तरह से हमने देख लिया, बंगाल में ही लगाएंगे तो बंगाली, सुख में ही लगाएंगे तो सुखी। कुल मिला के मैं ये समझाना चाह रहा था मेरे प्यारे बच्चों, आपको कैसे विशेष और विशेषण पहना पहचानना है। विशेष और विशेषण पहचानने का सबसे अच्छा तरीका और आसान है कि आप उस शब्द का प्रयोग वाक्य में कर डालो।
अपने आप पता चल जाएगा कि ये विशेष है या विशेषण है। आगे बहुत सारे एग्जाम्पल हम देखेंगे, ठीक है। तो ये ठीक इस तरह से है, जैसे रूस में ई लग गया रूसी हो गया, मुंबई में या लग गया मुंबईया हो गया, जयपुर में या लग गया जयपुरिया हो गया। इसको मैं डिस्कस कर लेता हूं। जैसे जयपुर अपने आप में विशेष है, जयपुरिया मतलब वहां के लोगों की विशेषता है। जैसे मैं कहूं कि मैं जयपुरिया हूं, मैं जयपुर हूं, कितना अटपटा है ना, मैं और जयपुर दोनों विशेष हैं, नहीं मजा आया। मैं जयपुरिया हूं, ओ अच्छा आप जयपुर से हो, विशेषता बता रहा है ना। ठीक इसी तरह सप्ताह एक साप्ताहिक, नगर एक नागरिक, भारत ही भारती। अब जैसे मैं भारत हूं, कितना अटपटा है, भारत और ये दोनों, मैं भारती हूं, ठीक है। तो ये अपने आप पता चल रहा है। तो ये तमाम चीजें हैं, इसको हम लोग देख लिए, समझ लिए, ये सारा चीज आप लोग कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। हम लोग सीधा आगे बढ़ेंगे। क्रिया शब्द प्रत्यय ये सब वही बातें हैं क्रिया के आधार पे। जैसे उठना, आ प्रत्यय लिखा उठा, लूटना, आ लगा लूटा, तो ये अपने आप में विशेषण हो जाएंगे, ठीक है। जब क्रिया में ये प्रत्यय लगेंगे, थोड़ा सा मैं इसको भी समझा देता हूं, कोई और शब्द तो नहीं है। सर्वनाम को देख लेते हैं, सर्वनाम, ठीक है, अभी तक हमने देखा सर्वनाम। यह में का लगेगा तो इसका, यानी इस में अगर का लगा देंगे तो इसका, अगर इस आए, यह आए, यह वह जो सब, ये सब क्या है, ये अपने आप में मेरे प्यारे बच्चों, ये अपने आप में विशेष में आ जाएंगे, विशेष, ये अपने आप में ये सारे क्या आ जाएंगे, जब इसमें ये प्रत्यय लग जाएगा तो इसमें सब ये क्या आ जाएंगे, यह विशेष, विशेषण हो जाएगा, ठीक है। इसका, उसका, जिसका, इस टाइप से। यहां पे तू में रा लग गया तेरा, तू क्या है, ये विशेष है, तू, तुम, आप, आप, मैं, हम, लेकिन इसमें ये प्रत्यय लग जाएंगे तो तेरा, तुम्हारा, आपका, अपना, मेरा, हमारा, यूज करोगे ना तो अपने आप पता चल जाएगा ये सब क्या है, विशेषण है। क्रिया में देख लेंगे, जैसे उठना, लुटना, आप इस तरह से अगर क्रिया है तो अलग है, विशेषण में ऐसा नहीं रहेगा, हमेशा विशेषण में उठा, लुटा, कमाऊ, टिकाऊ, खिलाड़ी, तैराक, भुलक्कड़, इस तरह से रहेगा, ठीक है। ये सारी चीज आप वाक्य प्रयोग के माध्यम से बहुत आराम से सीख सकते हो। विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं, इसको बिल्कुल आप जान लो, एक मैंने ऐड कर दिया है। जैसे विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं, जैसे अधिक, अधिक अपने आप में विशेषण है मेरे प्यारे बच्चों। अ, नीरज कश्यप राय, थैंक यू। खुशी पवार कोशिश कर रहे हैं, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है सर, ये सब पीसीएस में भी काम आएगा? बिल्कुल, ये सब, अ, अवनीश कुमार जी, ये बिल्कुल पीसीएस में काम आएगा। बी पीसीएस में आपका जो पेपर होता है आपका सी सेट का पेपर, उसमें 20 क्वेश्चन हिंदी से पूछा जाता है, उसमें आता है, बिल्कुल आएगा, UPPCS में भी काम आएगा, हिंदी हर जगह काम आएगा, ठीक है। तो अवस्था जैसे अधिक अपने आप में विशेषण है, जैसे मैंने कहा कि आ, मोहन अधिक बीमार है, ठीक है, विशेषण है, लेकिन ये अधिकतर, ये भी विशेषण है, अधिकतम, यानी ये क्या है, इसकी अवस्थाएं, जैसे उच्च, उच्चतर, उच्चतम, कोमल, कोमल अपने आप में विशेषण है। जैसे मैं कहूं कि वह सीता कोमल है, अब कोमलतर, कोमलतम, यानी सबसे ज्यादा, ठीक है, तो ये अवस्थाएं हैं। तीव्र, तीव्रतम, इतना सब आप लोग जानते हैं। निम्न, निम्नतर, निम्नतम, मधुर, मधुरतम, मधुरतम, सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतर और सुंदरतम, ठीक है, लघु, लघुत्तर, लघुत्तम, ये सभी बात आप सबको पता भी है और ये सामान्य बातें हैं। संज्ञा से शब्दों का कैसे हम विशेषण बनाते हैं, जैसे मूल अवस्था, सूत्रावस्था, जैसे अच्छा है उससे अच्छा, सबसे अच्छा, बड़ा है उससे बड़ा, सबसे बड़ा, छोटा है उससे छोटा, सबसे छोटा, इस तरह से होते हैं। ये सारी सारी चीजें आप बिल्कुल पहचान सकते हो। कुछ चीजें मैंने अलग से ऐड किया है जो अलग-अलग जगह मुझे मिली हैं कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो चीजें हैं, दो या अधिक शब्दों के मेल से क्या बनते हैं, विशेषण बनते हैं। कैसे विशेषण देख लेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं, जैसे भला और बुरा, कभी-कभी आपने देखा होगा कि वह आदमी भला, यानी भला बुरा एक साथ हम इस्तेमाल करते हैं, वह आदमी भला बुरा है, ठीक है। तो छोटा बड़ा, छोटा बड़ा, टेढ़ा मेढ़ा, तो इस तरह जो शब्द इस्तेमाल होते हैं ये भी अपने आप में क्या होते हैं, विशेषण होते हैं, दो दो के जुड़ के मिलते हैं। क्रिया में प्रत्यय लगा के बनाए जाते हैं, जैसे पूज में अनी लग गया तो पूजनी क्या हो गया, पूजनी, पूजनी विशेषण है, यूज करिए। जैसे, जैसे हम ये कहें कि जो ईश्वर है वह पूजनी है, या हमारे पिता पूजनी है, तो पिता की विशेषता बता रहा है, पूजनी है, वो विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण हो गया। पठनी है, ठीक है, जैसे हम कहते हैं ये पठ है, पाठ है और ये पठनी है, पठनी अपने आप में विशेषता हो गया, पठनी लग गया, ठीक है। ये सभी चीजें आपको पता है। अव्यय के साथ भी प्रत्यय जोड़ के बनाया जाता है, जैसे अंदर बाहर ये सब अव्यय है, अव्यय है, उसमें अगर अंदर धन उनी अंदरूनी, बाहर धन ई बाहरी, ये तमाम चीजें हमने थोड़ा सा सीख लिया, ठीक है। आइए मेरे प्यारे बच्चों, अब आपका क्वेश्चन पेपर स्टार्ट होता है। क्वेश्चन चीजें होती हैं तो बहुत सारी चीजें हमने यहाँ पे देख ली हैं, राइट, बहुत सारी बातें देख ली। अब आपका टेस्ट पेपर स्टार्ट होता है। Good evening, good evening.
क्रेडूज, बिल्कुल बिल्कुल, आइए देख लेते हैं। पहले क्वेश्चन के लिए आप लोग तैयार हो जाइए और 100 क्वेश्चन मैं करूंगा। अगर आप लोगों को थोड़ा सा रिया यादव आ, अच्छा था, अच्छा ये बताइए आप लोगों को कोई कंफ्यूजन है या कहीं भी कोई कंफ्यूजन हो तो मैं दोबारा आपको बताऊं कोई भी चीज। राधे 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 राधे, सभी दोस्तों का स्वागत है, सभी मेरे प्यारे मित्रों बच्चों का स्वागत है। 15 नंबर के हिंदी, बिल्कुल। अच्छा ये बताइए आप लोग कोई दिक्कत किसी को एक बार यस करिए, फिर हम लोग टेस्ट, टेस्ट पेपर पे आएंगे, प्रैक्टिस सेट पे आएंगे। एक बार यस करिए, कोई दिक्कत समझने में कोई प्रॉब्लम, आशीष राज, कोई किसी को प्रॉब्लम, एक बार यस करिए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। नहीं सर, बिल्कुल ठीक ठीक, ओके ओके ओके, सभी दोस्तों का क्लियर है, सभी दोस्तों का क्लियर है, सभी बहुत अच्छे से समझ में आ गया, बिल्कुल सभी दोस्तों का, हमारे सभी बच्चों का क्लियर है। मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोगों को ये बातें सब क्लियर हैं। आइए देख लेते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, आपके जवाब के लिए सभी बच्चों का अब जवाब भी आना शुरू हो गया, मैं स्वागत करता हूं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य नहीं है आपसे पूछा गया है, किसमें बताना है कौन सा शब्द विशेष्य नहीं है, यानी विशेष्य नहीं है यह पूछा गया है। अर्थात आपको क्या ढूंढना है, विशेषण ढूंढना है, विशेषण ढूंढना है। इसमें अलंकार, अनुश्रुत, आयुष्मान, अनीत, इसका वाक्य में प्रयोग कर लो। आप देखो, हम कहते हैं ना आयुष्मान भव, हम विशेषता है किसी की हम बात कर रहे हैं ना, प्रशंसा कहते हैं कि आयुष्मान भव, ठीक है। तो इसमें क्या शब्द आएगा, आपका सही जवाब क्या है, सभी बच्चों का सही जवाब आ रहा है इसमें आयुष्मान। आयुष्मान क्या होगा मेरे सभी बच्चों, आपको पता है आयुष्मान इसमें विशेष्य नहीं है। यह क्या है, यह विशेषण है। यह क्या है, यह विशेषण है। यह क्या है, विशेषण है, ठीक है। अलंकार का अलंकृत हो जाएगा, अलंकृत, अलंकार का विशेषण क्या होगा, अलंकृत, अलंकृत, ठीक है। अनुश्रुत का क्या हो जाएगा, अनुश्रुत हो जाएगा, अनुश्रुत हो जाएगा, ठीक। अनीत का क्या हो जाएगा, अनैतिक हो जाएगा। बिल्कुल सभी। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, बहुत ही अच्छे से प्रश्न को ध्यान से करना है ना, आज बिल्कुल गलती नहीं करना है आप लोगों को, बिल्कुल ध्यान से करना है। मेरे सारे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, एक बार सेशन को शेयर करिए, लाइक करिए, ठीक है, बिल्कुल कर दीजिए एक बार। आइए देख लेते हैं हम, दादाजी के जीवन का पूरा आनंद लिया, ठीक है, यहां से देख लिया, दादाजी के जीवन का पूरा आनंद लिया, इस वाक्य में पूरा, पूरा शब्द किस प्रकार का विशेषण है आपको बताना है। किस प्रकार का यह विशेषण है आपको बताना है, किस प्रकार का। ए परिमाणवाचक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण, डी सार्वनामिक विशेषण। बहुत ही अच्छे से प्रश्न को देखना है। आप भी समझ रहे हो डियर, खुशी पवार आप भी समझ रहे हो डियर, ओके।
ओके ओके <laughs> आप लोग आपस में बात करते हैं, अच्छा लगता है, बिल्कुल अच्छा लगता है। एक्चुअल में हम लोग बहुत अच्छे से क्लास को कर रहे हैं, बिल्कुल आनंद से क्लास करिए, आपस में बात, वेरी गुड डियर। ठीक ठीक, आइए देखते इसका जवाब दीजिए, ए बी सी डी का जवाब दीजिए। दादाजी के जीवन का पूरा आनंद लिया गया, इसमें बताइए पूरा जो शब्द है किस प्रकार का विशेषण है? पूरा परिमाणवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संज्ञावाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। सही जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब आने लगा दोस्तों का। दिनेश जी कह रहे हैं ये, बिल्कुल सभी दोस्त ए ए, राधा त्रिपाठी जी ए कह रही हैं, नेहा यादव जी ए, सभी दोस्तों का बिल्कुल, क्षमा जी का आ गया, सभी दोस्तों का आ गया, बिल्कुल आ गया। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हुआ परिमाणवाचक। परिमाणवाचक में हमने क्या पढ़ा था? माप तौल। इसमें क्या होता है? परिमाण है ना, माप तौल। हमने देखा था इसका मतलब माप तौल होता है। क्या होता है? माप तौल होता है। ठीक है, इसमें हमने देखा था जैसे पूरा है, पूरा है, ठीक है, बहुत है, बहुत है, अल्प है, अल्प है, कम है, इस तरह से जो शब्द हैं वो सब किसमें आते हैं? परिमाणवाचक में आते हैं। उसमें हमने एक निश्चित देखा था, एक अनिश्चित देखा था। निश्चित में हमने देखा जैसे डलिया भर फूल, चार किलो, चार किलो दूध, इस मतलब निश्चित हो ना, चार सेर दूध, इस तरह से। और अनिश्चित, ये अनिश्चित है, ठीक है, बिल्कुल है। गुणवाचक में हमने क्या देखा था? गुण में, गुण में हमने पढ़ा था लाल, पीला, हरा, नीला, ठीक है, छोटा, बड़ा, मोटा, पतला, दुबला, ऊपर नीचे, ये सब गुण में हमने पढ़ा था। संख्यावाचक में हमने क्या पढ़ा है? संख्या में हमने ये पढ़ा था जैसे एक गुना, दो गुना, तीन गुना, चौगुना, पहला, दूसरा, तीसरा, इस तरह से ना बहुत सारे हमने रूल्स देखे थे। सार्वनामिक का मतलब जो सर्वनाम की विशेषता बताए, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही शानदार है, आपको बताना है कि विशेषण शब्द है, थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग में कठिन लगेगा, बाद में थोड़ी सी मैंने मिक्सअप डाले हैं ना, कुछ क्वेश्चन मैंने टफ डाल दिए हैं, कुछ सिंपल डाले हैं, तो बिल्कुल आराम से करिएगा, ठीक है, बिल्कुल। विशेषण शब्द, विशेषण शब्द की बात करेंगे, ए संध्या, बी सौर, सी स्मरण, डी संक्षेप। आपको बताना है कि कौन विशेषण शब्द है। बहुत ही सिंपल तरीका है, आप शब्दों को वाक्य में बदल के देखो, फिर अपने आप संध्या, सौर, स्मरण, संक्षेप। सही जवाब, सही जवाब किसका आ रहा है मैं देखता हूं, इंतजार है मुझे टॉप थ्री कमेंट का। जो मेरे बच्चे टॉप थ्री, थ्री कमेंट आएगा मैं उसको रिसीव करूंगा। और रिया बिल्कुल टॉप थ्री कमेंट, मुझे इंतजार है टॉप थ्री कमेंट का, फटाफट करिए। ओके, ए ए ए बागेश कुमार जी का जवाब आ गया ए, बागेश जी कह रहे हैं ए, तीन का ए, तीन का आ गया, शशि जी का आ गया, सचिन जी का आ गया। आइए देखते हैं, ये सारे बच्चे ए कह रहे हैं, संध्या संध्या, डी क्षमा जी कह रही हैं डी संक्षेप। आ, okay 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 okay, सही जवाब, सही जवाब बी आ गया। किसका है, किसका है? ओके विवेक जी, विवेक जी आपके जवाब का मैं स्वागत करता हूं, आपका स्वागत करता हूं। सही जवाब है इसका सौर। तो विशेषण शब्द सौर होगा, जैसे हम कहते हैं ना सौर ऊर्जा, हम क्या कहते हैं सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा, सौर क्या हो गया? विशेषण है, विशेषण है। ऊर्जा क्या हो गया? विशेष्य है। ठीक, तो ये जो ऊर्जा की विशेषता क्या है? सौर। ठीक, तो बिल्कुल आप दो लोग ध्यान रखना, बी हिमांशु जी का आ गया, बिल्कुल बहुत सारे दोस्तों का भी आया। संक्षेप कैसे होगा जी? आप संक्षेप में उत्तर लिखे नहीं, संक्षिप्त उत्तर लिखें। उत्तर की विशेषता संक्षिप्त है, संक्षेप नहीं है। संक्षिप्त उत्तर लिखें, कैसे हो जाएगा? स्मरण नहीं होता, स्मरणीय। मुझे, मुझे आप स्मरण नहीं, मुझे आप स्मरण हुए, ऐसा नहीं, यह बात स्मरणीय है। आप इस्तेमाल करो कि जैसे यह बात अच्छा, यह स्मरणीय है, तो विशेषता स्मरण नहीं स्मरणीय होगा, संक्षेप नहीं संक्षिप्त होगा। विशेषण ये अपने आप में विशेष है। संक्षेप क्या है? विशेष है। इसका विशेषण क्या होगा? संक्षिप्त। स्मरण का स्मरणीय, संध्या का, संध्या का सांध्य। अगला प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही आराम से देना है आप लोगों को जवाब, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करेंगे मैं शुरू में, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं, बिल्कुल आप लोग मेरे प्यारे बच्चों एक बार सेशन को शेयर करना, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और बिल्कुल बिल्कुल right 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 okay okay, आइए देखते हैं। बिल्कुल प्रश्न है, तुम दुगुना बल लगाकर उसे हटा दो। सेंटेंस क्या है? तुम दुगुना बल लगाकर उसे हटा दो। इस वाक्य में दुगुना किस प्रकार का संख्यावाचक विशेषण है? दुगुना, आपको दुगुना बताना है। दुगुना, ए क्रमवाचक, बी आवृत्तिवाचक, सी समुदायवाचक, डी प्रत्येक बोधक। चार का जवाब आने लगा मेरे बच्चों का, सभी का स्वागत है। नेहा का आ गया है, मोहम्मद अरफान जी आपका स्वागत है दिल से हिंदी के क्लास में, क्षमा जी का गया है, बिंद, विंद शार्प जी का आ गया है, सभी दोस्तों का रहा है B B B B B, most welcome. अगर आप लोग बी कह रहे हो तो हम भी चल रहे हैं बी की तरफ, और ये आवृत्तिवाचक है जहां पे हमने कहा था दुगुना, तिगुना ना, चार गुना, इस तरह से इसमें हमने देख लिया। क्रमवाचक में क्या होता है? क्रमवाचक में हमने देखा है, क्रमवाचक में क्या होता है? जैसे चौथा ना, तृतीय, तृतीय, ये सब क्रमवाचक में होता है। इसमें दो गुना ना, चार गुना ये होता है। इसमें समुदाय में हमने देखा था जैसे सात, जैसे पांच भाई, जैसे पांचों भाई, सातों बहनें, ठीक। तो यहां पे हमने ये देखा। प्रत्येक वाचक में हमने क्या देखा? प्रत्येक में जैसे प्रत्येक, प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति, और क्या देखा? हर, हर एक नेता, हर एक नेता, ठीक, एक एक अपराधी, एक एक अपराधी, इस तरह से हो, ठीक है। तो ये तमाम चीजें हमने देख ली थी। अगला प्रश्न बहुत ही शानदार है, आपकी स्क्रीन पे है, वी के बी बी, बिल्कुल पी के। आइए देखते हैं, इसी तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके ro aro में। बिल्कुल तैयार है, ये कंपटीशन अच्छा खासा है। बारह लाख के आसपास फॉर्म पड़े हैं, आप लोगों को पता है ना, पूरी जान लगा दीजिए, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल पूरी जान लगा दीजिए। दो महीने के लिए, दो महीने के लिए खुद को भूल जाइए, खुद को भूल जाइए दो महीने के लिए कि आप कौन हो। और मैं एक चीज बताऊं, बहुत ही छोटा सा दो मिनट टाइम लूंगा, बहुत अच्छी बात मैं शेयर कर रहा हूं आपसे। मैं एक चीज बता दूं, जिस दिन, जिस दिन आप अपने आप पे फोकस कर दोगे ना, आपके आसपास का जो टॉक्सिन है, आपके आसपास का जो टॉक्सिन है जो आपको डिस्टर्ब करता है, वो अपने आप बाहर हो जाएगा। थोड़ा सा मैं टाइम लूंगा, बस थोड़ी सी मोटिवेशनल बातें हो जाएंगी। ये मान लीजिए कि आप हो, ठीक है, ये आप हो। जिस दिन आप, आपका फोकस अभी इधर है, आपका फोकस किधर है, इधर है, बाहर की तरफ, मतलब आप ध्यान दे रहे हो दोस्तों पे, मित्रों पे, रिश्तेदारों पे, उनकी चीजों पे, तो पता है लोगों को कंफर्ट है, आपसे मजा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं लोग, आप अपना टाइम दे रहे हो ना, अपनी एनर्जी दे रहे हो, टाइम दे रहे हो, मनी दे रहे हो, लोग मस्त है। अब आइए देखते हैं, आपका फोकस इधर हो जाए अपनी तरफ, जैसे ही आपका फोकस अपनी तरफ हो जाएगा, आप अपने आप पे फोकस करोगे, सब के सब आपसे दूर होना शुरू कर देंगे और लोग कहेंगे पता है बदल गए, बदल गए, अब ये जो है बदल गए। तो खुद पे फोकस करिए, कौन क्या कह रहा है हटाइए उसको। जब आप शरीर से मेहनत करते हो, पसीना निकलता है तो अंदर का टॉक्सिन बाहर निकलता है। वैसे ही जब आप अपने करियर पे फोकस करते हो ना, तो आपके आसपास का जो टॉक्सिन है ना, अपने आप सब बाहर हो जाएगा, आपसे हट जाएगा। तो अपने आप पे फोकस कर लीजिए, दो महीने सारे टॉक्सिन को हटा दीजिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वाक्य में प्रविशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। बहुत ही अच्छा प्रश्न, शानदार, सभी दोस्तों का जवाब भी आ गया है, मुझे स्वागत है आप सभी के दोस्तों का जवाब का। D D D C C D D D D, सभी दोस्त डी बता रहे हैं। आइए देख लेता हूं। ए, स्नेहा बहुत अच्छी लड़की है। प्रविशेषण की विशेषता हमने बताया था ना, प्रविशेषण का मतलब होता है जो विशेषण की विशेषता बताए। प्रविशेषण क्या है? प्रविशेषण का मतलब होता है जो विशेषण की विशेषता बताए, जो विशेषण, जो विशेषण की विशेषता बताए, विशेषता बताए। प्रविशेषण देखिए, स्नेहा बहुत अच्छी लड़की है, अच्छी की विशेषता है, बहुत तेज दौड़ता है, तेज बहुत, बहन अत्यंत सुंदर है, अत्यंत सुंदर है। इसमें देखिए वह रास्ता टेढ़ा मेढ़ा है, आपका सही जवाब यही हो जाएगा। इसका सही जवाब क्या होगा? डी। मेरे सभी दोस्तों का सही जवाब आया। मैं आप सभी के जवाब का स्वागत करता हूं और आप सबकी समझ का मैं स्वागत करता हूं कि बहुत अच्छे से आपने क्लास को समझ लिया।
आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बहुत ही शानदार प्रश्न है, आपके स्क्रीन पे है, आपके जवाब के लिए तैयार है, आप इसे लॉक करिए। सर आप क्लास एंड होने के बाद हम लोगों से बात नहीं करते। मैं आज बिल्कुल क्लास खत्म करूंगा तो आप सभी से मैं बात करूंगा, आप सभी की सारी प्रॉब्लम को मैं समझूंगा। क्लास फिनिश होने के बाद हम टारगेट देंगे और 10 मिनट आप सबसे बातें करेंगे, ठीक है। आर्तव, आर्तव विशेषण मूलतः किस शब्द से बना है, आपको यह बताना है। आर्तव, इस तरह से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपके ro_aro में। मैंने सारे टाइप्स को लिया है आज, बहुत आनंद आने वाला है। आर्तव विशेषण मूलतः किस शब्द से बना है, आपसे यह पूछा जा सकता है। ए आर्त, बी रित, सी रित, डी आत। आप लोगों के लिए चैलेंज की बात है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइएगा। लोग बता रहे हैं छह का बी, नेहा कह रही हैं छह का बी, रित रित रित। आप लोग बताइए छह का सही जवाब क्या होगा? Okay okay okay, B B B B सारे दोस्तों का रहा है बी। ओके, आइए चलते हैं, सही जवाब को लॉक करते हैं। याद रखना इस प्रश्न को, बिल्कुल याद रखना है ना। बिल्कुल आ गया, सिद्धि जी का आ गया, सिद्धि अतुल जी का, बिल्कुल बहुत कुछ दोस्तों का सी आया है जवाब मेरे पास, एक दो दोस्त, मैं बता दूं एक ही दो दोस्त, अ, मिंड शार्प जी दे दिए हैं सी। ओके ओके ओके, बिल्कुल। रित याद रखना, आर्तव जो विशेषण है मूलतः रित शब्द से बना, ऋतु से बना है ना, ऋतु याद रखना, ऋतु, रित नहीं ऋतु। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, आपके पास चार ऑप्शन है, आपको एक ग्रीन ऑप्शन करना है। ओके, बताना, मैं लॉक कर दूंगा। विशेष विशेषण की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है, आपको बताना है। आपको यह दिखाना है कि विशेष विशेषण की दृष्टि से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। ए वरदान वर्णी, बी छ छठा, सी चुनाव चुनौती, डी जेहन जहन। आपको सही जवाब देना है। सात का सही जवाब दीजिए, सही जवाब दीजिए। सात का, सात का सही जवाब कौन दे रहा है मेरा बच्चा? मेरा गलत हो गया सर जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। पता है गलती जितनी करनी है हमारे साथ गलती करिए, यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे हम लोग गलती कर लेंगे, अपने दोस्तों के बीच में गलत उत्तर दे देंगे, लेकिन वहां नहीं देंगे, वहां सही करेंगे। सात का बी आ गया, कह रहे हैं सुशील जी बी है, क्षमा जी कह रही हैं सी है, आकाश जी सी कह रहे हैं, कुछ बच्चे सारा सी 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 कह रहे हैं। इसमें पूछा गया है, एक बार ध्यान देना है आपको, ये सही सुमेलित है। ओके ओके, बहुत सारे, बस जो हमारे बच्चे, जो भी हमारे बच्चे छह को छठा, छह को छठा जिनका ऑप्शन बी है, वे सभी के सभी सही हैं। छह का छठा होता है, छठा, जैसे मैं कहूं कि छठे क्रम पे हैं तो ये विशेषता हो गई ना, छठा सातवां, ये सब विशेषता हो गई, ठीक है। छह का छठा होता है। वरदान का वर्णी नहीं होता, वरदान का वर्णी नहीं होता, इसका वरदायक होगा। क्या होगा? वरदायक।
ठीक है, चुनिंदा, चुनाव का चुनौती नहीं होता, चुनाव का चुनिंदा होता है। चुनाव का क्या होगा? चुनिंदा होगा। चुनाव का चुनिंदा होता है, जहन नहीं होता, जहन, जहीन होता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, विशेष्य और विशेषण आपको बताना है। इसके दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सही सुमेलित नहीं है। अच्छा, मैं एक चीज बता दूं, आप लोग बिल्कुल परेशान मत होना ना अगर प्रश्न गलत हो रहे हैं, क्योंकि मैंने थोड़ा सा अभी स्टार्टिंग में मैंने थोड़े से ये प्रश्न मैंने खुद डिजाइन कर दिए, थोड़े से प्रश्न मैंने क्लिष्ट बना दिए हैं, इसे मैं खुद एक्सेप्ट करता हूं, बाकी आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो। ठीक है, विशेषण विशेष की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सुमेलित नहीं है? ए विषाद का विषाक्त, बी शिष्ट का शील, सी संख्या का सांख्यिकी, डी मूल का मौलिक। इसमें पूछा गया नहीं है। ठीक है, कौन सा शब्द सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। आठ का सही जवाब दीजिए, आठ का सही जवाब दीजिए। आठ का C C C C C C B B B. Okay, आइए चलते हैं, थोड़ा सा प्रश्न टफ है। बगेश जी का जवाब आ गया, स्वागत है आपके जवाब का। इसका सही अर्थ है ए, विषाद का विषाक्त बिल्कुल नहीं होता मेरे प्यारे दोस्तों, विषण होता है, विषण। इसका क्या होता है? विषण। विषाक्त का विषाद है, विषाद, विषाद का विषाक्त नहीं होता, विषण होता है। बाकी शिष्ट का सील होता है, संख्या का सांख्यिकी होता है, मूल का मौलिक होता है। विशेष शब्द पहचानना है। ए उद्विग्न, बी तेज, सी तार्किक, डी तत्पर। इसमें विशेष बताना है। विशेष्य, विशेष्य मतलब, विशेष्य मतलब हमेशा आप ढूंढिए क्या? संज्ञा। आपको क्या ढूंढना है? संज्ञा ढूंढना है। नौ का बताइए, नौ का ए उद्विग्न, बी तेज, सी तार्किक, डी तत्पर। इसका सही जवाब दीजिए आप लोग। ओके ओके ओके, नौ का जवाब आ रहा है। आइए देखते हैं, हम लोग बढ़ते हैं इसके जवाब। नौ का बी, बी रश्मि जी, स्वागत है आपके जवाब का। रश्मि जी का बी आ गया, बहुत सारे दोस्तों का आ गया, शशि जी का आ गया, नेहा, बहुत सारे दोस्तों का सही जवाब आ रहा है। इसका सही जवाब क्या होगा? तेज। इसमें तेज जो है अपने अपने एक विशेष शब्द है, तेजस्वी। इसका, इसका विशेषण क्या होगा? इसका विशेषण होगा तेजस्वी।
तेजस्वी आपको याद रखना, ठीक है, तेज का तेजस्वी होता है। अब यहां पे दसवां प्रश्न बहुत ही अच्छा है, पूछा गया है प्रविशेषण किसे कहते हैं? प्रविशेषण किसे कहते हैं? ए विशेषण की विशेषता बताने वाला शब्द, बी विशेष्य से पूर्व का विशेषण, सी विधेयक की विशेषता बताने वाला शब्द, डी विशेष्य की विशेषता बताने वाला शब्द। दस का, दस का मुझे इंतजार है टॉप थ्री कमेंट का, देखता हूं कौन सा मेरा प्यारा बच्चा देता है इसका सही जवाब। दस का, दस का नहीं, दस का सही जवाब आ रहा है, दस का ए ए ए नेहा जी का आ गया, स्वागत है आपके जवाब का। बाकी आ गया मनदीप सर्प जी का आ गया, सभी दोस्तों का आने लगा, बिल्कुल सत्येंद्र जी का आ गया, अतुल जी का आ गया, सभी सभी दोस्त आ जाए। आइए हम लोग इसको लॉक कर देते हैं। हमने ग्रीन सिग्नल दे दिया है किसको, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को प्रविशेषण कहा जाता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल आप लोग जवाब दीजिएगा, ग्रीन सिग्नल करिए मेरे प्यारे बच्चों। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, एक बार लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये जो आपका शेयर करना और लाइक है हमारी मेहनत का एक परिणाम है, हमारी मेहनत का रिजल्ट है। आपके साथ हम चाहते हैं कि आप बिल्कुल सिलेक्ट हो ro aro में, और मैं विश्वास मानिएगा मैं आपको सिलेक्ट करा दूंगा। आप बस हमारे बताए हुए रास्ते पर चलिए, बिल्कुल लापरवाही मत करिएगा, बस लापरवाही दो महीने के लिए, दो महीने इससे पहले आपने क्या किया डजंट मैटर, अब क्या करना है ये इंपॉर्टेंट है। धुंधला, धुंधला शब्द में विशेषण है, ए संख्यावाचक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी सार्वनामिक विशेषण, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। ग्यारह का बी बी बी, शशि जी का बी आ गया, सत्येंद्र जी का बी आ गया, गुणवाचक धुंधला, बिल्कुल बिल्कुल सभी दोस्तों का सही जवाब आ गया। संख्यावाचक नहीं होगा डियर, गुणवाचक होगा। धुंधला है, धुंधला कहते हैं नहीं, गुण है, गुण है किसी चीज का, ठीक है, धुंधला गुण, बिल्कुल सभी जवाब का बी बी बी, समाजी का भी आ गया, सभी दोस्तों का आ गया। ओके आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सरीखा, सरीखा शब्द में विशेषण है, ए गणनावाचक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी समुदायवाचक विशेषण, डी क्रमवाचक विशेषण। मेरे प्यारे बच्चों फटाफट दीजिए जवाब। हम लोग बारह नंबर की तरफ बढ़ गए हैं, बिल्कुल बिल्कुल ग्यारह का जवाब सारे दोस्तों का सही था। Okay okay okay, Neha Yadav ji बारह का बी, ओके बारह का बी सभी दोस्तों का आने लगा, बारह का बी, मनीषा जी का भी आ गया, ध्रुव, नेहा, सभी दोस्तों का आने लगा। हम लोग भी बारह, बारह के बी को लॉक करते हैं, हमने इसे ग्रीन कर दिया है, लॉक हो चुका है, गुणवाचक है। आपको बताना है कि सरीखा वास्तव में एक गुण की बात की जा रही है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आपको ध्यान देना है। वह नौकर नहीं आया वाक्य में वह कौन सा विशेषण है, आपको बताना है। वह नौकर नहीं आया वाक्य में वह कौन सा विशेषण है? ए सार्वनामिक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण, डी परिमाण परिमाण बोधक विशेषण। हेमा शिखा, शिखा मीन्स ठीक ठीक ठीक।
और रूबी जी, मेरे सारे दोस्त जुड़े हैं, मेरे सारे दोस्त जुड़ गए हैं, मुझे बहुत ही प्राउड है आप सब पे। अभी मैं बता दूं आपसे, लास्ट में हम टास्क लेंगे। कल मैंने, कल किसी कारणवश हम लोग टास्क आपको आ, मैं पिन करवा दिया था टास्क, कल का टास्क मैं पिन करवा दिया था कमेंट में। आज फिर से मैं उसको भी डिस्कस कर लूंगा, आप लोग कहोगे तो, ठीक है। तो फटाफट दीजिए कमेंट, कमेंट बराबर दीजिए। बिल्कुल सही जवाब आने लगा, बी बी बी। मेरे प्यारे बच्चों बस एक निवेदन है, पहले नंबर डालिए। क्वेश्चन नंबर आ गया तेरह का ए आ गया, शेखर जी तेरह का ए, बिल्कुल सभी दोस्तों का रहा है। कह रहे हैं कि वह नौकर में वह जो है सार्वनामिक विशेषण है। बिल्कुल हमने देखा था कि वह जैसे यह, वह, इतना, उतना, ये सब क्या है, सार्वनामिक है ना। ये, वे, ये सब सार्वनामिक विशेषण है। सार्वनामिक विशेषण का मतलब जो सर्वनाम की विशेषता को बताता हो। तीसरा, तीसरा शब्द में क्या विशेषण है, तीसरा में क्या विशेषण है, इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाएगा ro aro में, एकदम नोट कर लेना आप लोग। इस तरह से भी प्रश्न बन जाए, जितने तरह से प्रश्न बन सकते थे मैंने वो सारे टाइप्स को शामिल किया है, सारे टाइप्स। आज यहां आप जो सौ क्वेश्चन करने वाले हो मेरे साथ, अब इससे बाहर एक भी टाइप बचेगा नहीं, जितने भी टाइप से बन सकते थे सब मैंने इंक्लूड कर लिया है, ठीक है। तो तीसरा शब्द विशेषण है ए पूर्णांक बोधक विशेषण, बी आवृत्तिवाचक विशेषण, सी गणनावाचक विशेषण, डी क्रमवाचक। तो तीसरा बताइए, तीसरा चौदह का सही जवाब दीजिए। चौदह का आ गया, अंजलि जी स्वागत है आपका। चौदह का डी कह रही हैं, सारे दोस्तों का आ गया डी, क्षमा जी का आ गया। ओके ओके ओके, मेरे सारे बच्चे डी जा रहा, डी के तरफ जा रहे हैं, तो मेरे भी कदम अब रुक नहीं रहे हैं, मेरी पेन रुक नहीं रही है, और हम भी जा रहे हैं अब किसके तरफ, माफ करिएगा कहां जा रहा पेन, डी के तरफ, क्रमवाचक विशेषण, ठीक है। तो तीसरा, चौथा, पांचवा इस तरफ से क्रमवाचक है ना, ठीक है। तृतीय श्रेणी, चतुर्थ श्रेणी, ये क्रमवाचक है। बिल्कुल बिल्कुल, गुप्ता जी आपका स्वागत है, गौतम जी आपका स्वागत है, पीके गौतम जी आपका स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। चौथाई, चौथाई शब्द में विशेषण है, चौथाई में बताइएगा आप लोग। आवृत्ति वाचक विशेषण, बी गणनावाचक विशेषण, सी क्रमवाचक विशेषण, डी अपूर्णांक बोधक विशेषण। चौथाई, चौथाई में बताना है आप लोगों को, चौथाई में, चौथाई में इसका सही जवाब देखता हूं कौन मेरा प्यारा बच्चा देता है, कौन मेरा दोस्त, कौन मेरा साथी है जो चौथाई का सही जवाब मुझ तक भेज रहा है। मैं देखता हूं, इंतजार है। पंद्रह का डी आ गया, नेहा जी का आ गया, पंद्रह का डी कह रही हैं, स्वागत है आपके जवाब का। और मनीषा जी का भी आ गया, स्वागत है आपके जवाब का। सभी डी डी डी। <laughs> मैं सोचा था कि मैं बहुत कठिन प्रश्न डाल रहा हूं, <laughs> लेकिन माफ करिएगा, आप सभी दोस्तों का जवाब सही है, सभी का जवाब डी आ रहा है। बिल्कुल अपूर्णांक बोधक विशेषण है, इसका मतलब है कि आप लोगों ने चीजों को बहुत अच्छे से समझा है। चौथाई हो, तिहाई हो, ठीक है ना, दो तिहाई हो, एक तिहाई हो, ये सब किसमें आएगा, अपूर्णांक बोधक में। पूर्णांक में मतलब एक हजार, सौ, एक, ये सब पूर्णांक है ना, तो पूर्णांक में क्या आएगा, पूर्णांक।
पूर्णांक में जैसे सौ, एक, हजार, ठीक, ये अगर अपूर्णांक में क्या आएगा, एक बटा दो या दो तिहाई, एक चौथाई, इस तरह से चीजें इसमें आएंगी ना, ठीक है, चौथाई है, ये सब तमाम बातें, ठीक है। अगला प्रश्न स्क्रीन पे है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, देखते हैं विशेषण जिस संज्ञा की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं। आप लोगों को बताना है विशेषण जिस संज्ञा की विशेषता बताता है उसको क्या कहते हैं। चार ऑप्शन है, ए संख्यावाचक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी विशेष्य, डी सार्वनामिक विशेषण। हर प्रश्न में मैंने उससे पहले जो डिफिनीशन है ना, आपके एक एक टर्मोलॉजी की डिफिनीशन को हमने प्रश्न में कन्वर्ट कर दिया है ताकि आपका रिवीजन हो जाए ना, बहुत अच्छा आपका प्रैक्टिस हो जाए। पंद्रह का डी डी, बिल्कुल सोलह की तरफ हम लोग बढ़ गए हैं। सोलह के आ, रिया जी का गया, कह रही है ए है, यूपीएससी बिल्कुल कह रहे हैं सी है, सोलह का सी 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 आ रहा है। रिया जी माफ करिएगा, आप एक बार विचार करिए पुनः अपने प्रश्न पे। क्षमा जी का गया, स्वागत है सभी दोस्तों का। इसको हम क्या कहते हैं, विशेष्य। जो विशेषण जिसकी विशेषता बताता है उसे हम विशेष्य कहते हैं, ठीक है, यानी संज्ञा कहते हैं। बिल्कुल आपका जवाब सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है आपको बताना है। अगला प्रश्न अलग प्रकार का है, आपको बताना है कि विशेष्य क्या है। ए आसीन, बी अग्नि, सी मधुर, डी कर्मठ। तो मेरे प्यारे बच्चों एक एक बात आपको याद रखना है, एक बात ध्यान में रखना है, वो ये ध्यान में रखना है, जब आपसे विशेष से पूछे तो इसका मतलब क्या है कि आपको विशेषण, आपको जो विशेषण है, विशेषण उसे काटना है, ठीक है। जब विशेष से पूछे तो देखिए ए आसीन, और आप एग्जाम में, माफ करिएगा यहां तो नहीं, एग्जाम में आप पता है क्या करना, एग्जाम में आप वाक्य को प्रयोग करना, वहां पे बहुत टाइम रहता है, ठीक है, एक घंटे में साठ प्रश्न करने रहते हैं, बहुत टाइम रहता है, तो वाक्य में प्रयोग कर लेना इसको, शब्दों को। आसीन, बी अग्नि, सी मधुर, डी कर्मठ। तो आपका सही जवाब क्या होगा? सभी दोस्तों का आ रहा है अग्नि, अग्नि, बी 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 बी, ठीक ठीक, सभी दोस्तों का जवाब आ गया। इसका जवाब क्या होगा? सत्रह का अग्नि होगा, सत्रह का अग्नि होगा। अगले प्रश्न का जवाब दीजिए आप लोग। सत्रह का बी बी, सभी सभी दोस्तों का सत्रह का जवाब आ गया। क्षमा जी, सिद्धि जी, अंजना जी, खुशी जी, सभी का, सभी जितने मेरे प्यारे बच्चे हैं सभी का सही जवाब आ रहा है, सभी प्यारे बच्चों का जवाब आ गया। अट्ठारह की तरफ है, अट्ठारह का बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ठंडा पानी ठंड ठंड पैदा करता है, ठंडा पानी ठंड पैदा करता है, इस वाक्य में कौन सा विशेष्य है? ए ठंडा, बी ठंड, सी पानी, डी उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो सभी दोस्तों का सही जवाब है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आसान। राजेश यादव जी एक बार देखिए अट्ठारह को एक बार फिर से, ठंड नहीं होगा, पानी की विशेषता क्या है? ठंडा है। ठंड तो अपने आप में विशेष्य है। सही जवाब क्या होगा? पानी। हमको क्या देखना है? विशेष। विशेष मतलब संज्ञा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है? ए अनासक्त, बी अनासक्त, सी अनुशंसित, डी अपमानित। आप लोगों को बताना है। एक बार सेशन को और शेयर करिए, एक बार सेशन को शेयर करके लाइक करिए, 200 पार हो जाए मेरे प्यारे बच्चों। आज बिल्कुल मेरा टारगेट है कि 200 पार जाना चाहिए। आप लोगों का प्यार रहा, इस तरह से मिलता रहा तो 200 पार हो जाएगा। ठीक है, एक बार बिल्कुल अपने दोस्तों तक, जिसे आप कम पसंद करते हो उसके पास भी भेज दो। <laughs> कभी कभी होता है कि कुछ आ, हम भाई जिसे नहीं पसंद करते, नहीं होता, उसके पास भी भेज दो, शेयर कर दो उसके पास, लो कम से कम देख के तो जले। <laughs> ठीक है, कौन सा शब्द विशेष्य है? ए अनासक्त, बी अनासक्त, सी अनुशंसित, डी अपमानित। विशेष से पूछा गया है, आप लोगों को विशेष बताना है, 19 का बताना है। 19 का ए आ गया। सतीश कुमार जी ए, स्वागत है आपके जवाब का। ए, ए, जितने मेरे प्यारे बच्चे ए जवाब दे रहे हैं अनासक्ति, उनका सही जवाब है। अनासक्ति इसमें क्या है? विशेष्य है। और बाकी ये तीनों शब्द क्या हैं? अपने आप में विशेषण है, विशेषण है। क्षमा जी विशेषण है। ये अपमानित, जैसे मोहन मैं अपमानित हुआ, मैं अपमानित हुआ, तो क्या है? विशेषण है। राम अपमानित हुआ, विशेषण है, ये बिल्कुल क्या नहीं होगा। ओके ओके ओके, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है 20 नंबर का, आपके जवाब के लिए तैयार है और आप लोग दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष्य है? विशेष्य पूछा गया है। ए पौष्टिक, बी पाठकी, सी भावुक, डी विषाद। विषाद, आप लोग जवाब दीजिए। बिल्कुल टॉप थ्री, टॉप थ्री कमेंट का इंतजार है। 20 का आने लगा, 20 का बी कह रही हैं पाठकी जी, माफ करिएगा मुझे, माफ करना, बी बिल्कुल जवाब नहीं होगा। बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब का इंतजार है। डी आने लगा। आ, मनीष, मनीषा जी, मनीषा जी स्वागत है आपके जवाब का। डी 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 सतीश जी, बिल्कुल बहुत सारे दोस्तों का गया। सी होगा विषाद। ठीक है, देखिए मैं एक चीज बताऊं, okay sir for explanation, okay ठीक है। जैसे देखिए आप इसको शब्दों में प्रयोग करिए, जैसे पौष्टिक, भोजन पौष्टिक है, तो भोजन की विशेषता क्या है? पौष्टिक। क्या हो गया? विशेषण हो गया ना। पाठकी, पाठकी अपने आप में इसमें ई प्रत्यय लगा हुआ है, पाठक, पाठक का पाठकी बना है ना, ठीक है, विशेषता। भावुक, मैं भावुक हो गया, या मेरा पड़ोसी भावुक हो गया। <laughs> ठीक है, तो ये अपने आप में विशेषता है और विषाद अपने आप में क्या होगा? विशेष होगा। बिल्कुल इस बात को आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? इस बार आपसे विशेषण पूछा गया है। इसमें तीन शब्द क्या है? तीन शब्द विशेष्य है, एक विशेषण है, आपको चूज करना है। ए बनारसी, बी भारतवर्ष, सी बाजार, डी खेती। आपको बताना है, 21 का सही जवाब देना है आपको। 21 विशेषण आपको बताना है। ओके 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 जी सर, जी सर, खुशी जी स्वागत है आपका, सभी दोस्तों का स्वागत है। बहुत ही अच्छा लगता है मुझे आप लोगों को, आप लोगों के साथ पढ़ना पढ़ाना अच्छा है। ओके सत्येंद्र सिंह सत्या 21 का ए कह रहे हैं बनारसी। तो बनारसी सभी दोस्त बनारसी होने वाले, बनारसी पान खाना है, बनारसी कपड़े पहनना है, सभी दोस्तों का गया। क्षमा, क्षमा जी का, नेहा जी का भी आ गया जवाब सही, उत्कर्ष वगैरह सभी, अंजलि जी का भी आ गया, सभी दोस्तों का सही जवाब आ गया। बनारसी इसका क्या होगा? विशेषण होगा। हम कहते हैं ना भारती, बनारसी, भोजपुरी, बिहारी, तो ये इस तरह से जितने भी शब्द हैं वो अपने अपने विशेषण है, बिल्कुल ध्यान में रखना है, ठीक है। ये, ये, ये सभी बच्चों का रहा है, हमने एक को लॉक कर दिया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ गए हम। जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छे से आपको पढ़ना है। यहां से आप लोग, यहां से टर्म को पढ़िए, यहां से। जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे कहते हैं ए सर्वनाम, बी विशेषण, सी क्रिया, डी अव्यय। क्या कहते हैं? 22 का, 22 का जवाब दीजिए मेरे सारे दोस्त, 22 का जवाब दें। 22 का बी आ गया। सतीश कुमार जी स्वागत है आपके जवाब का, मैं स्वागत करता हूं आपका, तहे दिल से अपनों के बीच में, दोस्तों के बीच में स्वागत करता हूं। यूपीएससी सभी दोस्तों का आ गया, इसका जवाब सभी को पता है, बहुत ही आसान है। हमने आपको शुरू में बताया था ना विशेषता, जब मैं बता रहा था तो विशेषण का कि ये क्या करता है, संज्ञा को मर्यादित करता है, जिसमें हमने आपसे एग्जाम्पल लिया था क्या, जैसे हमने आपको बताया था कि काला घोड़ा, काला घोड़ा का मतलब क्या, घोड़ा तो बहुत सारे हैं, लाल पीले सफेद बहुत सारे, लेकिन हमने सिर्फ काला यानी मर्यादित कर दिया, सीमित कर दिया ना। तो ये विशेषण की विशेषता है, यह संज्ञा यानी विशेष्य को सीमित कर देता है, ठीक है। आइए विशेषण, विशेषण शब्द का चयन करना है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा शब्द विशेषण है, ठीक है। ए सरपंच, बी पांचवा, सी प्रपंच, डी पहुंच। आपको 23 बताना है, 23, 23 का जवाब देना है।
23 का सही जवाब दीजिए आप लोग। ओके, बी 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 आने लगा, सारे दोस्तों का जवाब आने लगा। बी पांचवा, बी पांचवा हम लॉक करते हैं, पांचवा को हम लॉक करते हैं क्योंकि हमने देखा है कि विशेषण की विशेषताओं में जो उसके प्रकार है उसमें पांचवा आता है। और बाकी सरपंच, प्रपंच, पहुंच, पहुंच तो आपको पता ही है यह क्रिया है, बाकी सरपंच, प्रपंच ये क्या है, विशेष्य है। अगला प्रश्न है ऋषि। ऋषि संज्ञा शब्द से विशेषण शब्द क्या बनेगा? ऋषि जो अपने आप में एक संज्ञा है, विशेष शब्द है, इससे आपको विशेषण बनाना है, क्या बनेगा? ए आर्ष, बी ऋषिकल्प, सी ऋषि तुल्य, डी ऋषिवर्थ। तो आपको बताना है कि अगर ऋषि का विशेषण क्या होगा, आपको ये बताना है। 24 का सही जवाब दीजिए आप लोग, 24 का सही जवाब दीजिए। मुझे इंतजार है अपने प्यारे बच्चों का। 24 का ए आ गया, नेहा जी कह रही हैं ए है, स्वागत है। अभी जाट जी स्वागत है। सभी दोस्तों का वीडियो वायरल, बिल्कुल आपका, आपका 23 का भी होगा, अच्छा ठीक है, 24 की तरफ बढ़ गए हम डियर। संदीप राय जी स्वागत है आपका। ओके ओके, सारे दोस्तों का आर्ष ए आ गया, ए को लॉक कर दिया गया है, ग्रीन सिग्नल हो गया है आगे क्वेश्चन के लिए। अगला प्रश्न है व्याकरण। व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? आपको यह बताना है कि कौन सा शब्द विशेषण नहीं है। ए भयभीत, बी निर्भीक, सी भीरु, डी भय। ओके, 24 का सभी का जवाब सही था। 24 का सभी मेरे जितने प्यारे दोस्त हैं, साथी हैं, सभी का जवाब सही था 24 का। आप सभी का स्वागत है। आइए हम लोग बात कर रहे हैं, 25 के तरफ बढ़ चुके हैं। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। चीजें सब कुछ आपके लिए है, आपके दोस्तों के लिए है, सारी मेहनत, सारा प्रयास, सारे लोग बने रहिएगा। बहुत अच्छे क्वेश्चन है और अंत में हम आपसे स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे, आपको टास्क देंगे जीएस के लिए, आपका कंप्लीट मैं जीएस कराऊंगा ro aro का, ठीक है, बिल्कुल जुड़े रहिए। सबका आंसर आप 25 का डी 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 डी। जिया जी का आ गया, जिया बिल्कुल स्वागत है आपका, मैं स्वागत करता हूं। शशि जी, सतीश जी, सभी का, क्षमा जी, सभी का स्वागत है। ये लोग कह रहे हैं कि इसका सही जवाब होगा D D D D C. Kshama ji कह रही हैं सी, भीरू नहीं होगा, भीरू। 25 का सही जवाब क्या है? 25 का सही जवाब होगा डी, भय। देखिए ये सारे विशेषण है, ये विशेष्य है। भय कैसे? जैसे मैं, मैं आपको बताया था ना कि वाक्य में प्रयोग कर लेते हैं। जैसे कहूं मैं भय, मैं भय हूं, मैं भय हूं, मैच नहीं कर रहा है ना, इसका मतलब भय और मैं दोनों विशेष्य हुए। मैं भयभीत हूं, मैं भयभीत हूं, विशेषण ना, तो भय विशेष्य है और इसका विशेषण क्या है? भयभीत।
अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, आपके जवाब के लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाइए। एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण है, आपको इसमें बताना है एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण है। ए कुशल, बी चतुर, सी अध्ययनशील, डी मेधावी। 25 का सभी दोस्तों का Nagma Shah good evening sir, Nagma Shah आपका स्वागत है अपनों के बीच में, दोस्तों के बीच में, हिंदी की क्लास में, क्रेडोज परिवार में आपका स्वागत है। ओके, 26 का डी जवाब आ गया, वेलकम वेलकम. नेहा जी का आ गया, बिल्कुल आ गया, दोस्तों का आने लगा है, जिया जी का आ गया, हरि हरिकांत जी का आ गया, उत्कर्ष जी का आ गया, सभी दोस्तों का, राजेश जी का आ गया, सभी दोस्तों का हम लोग लॉक करते हैं मेधावी। ठीक, एक प्रतिभा संपन्न छात्र को क्या कहा जाता है? मेधावी। डी जवाब आप सभी का सही था। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नीली साड़ी, नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? आपको बताना है नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है। ए संख्यावाचक, बी परिमाणवाचक, सी गुणवाचक, डी सार्वनामिक। सौ मैं अति महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपके लिए लाया हूं, इससे अलग तरह के प्रश्न नहीं बना सकता आयोग। यहां से आपको प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। अगर आपने यहां बेहतर प्रैक्टिस की है तो आप समझ लेना इसी तरह के आपके 10 महत्वपूर्ण प्रश्न आर ओ आर ओ में आने वाले हैं और आप बिल्कुल रेडी हो जाइए। हम लोगों ने क्लास को पहले क्लियर किया है, अब प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे साथियों, बिल्कुल 27 का जवाब आने लगा। 27 कह रहे हैं नीली साड़ी गुणवाचक, सभी दोस्तों का रहा है। नीला, पीला, लाल, ये सब गुणवाचक इसकी विशेषता है, सभी का सही है, सभी दोस्तों का सही है, सभी का जवाब सही है। अगला है, यह चांदी खोटी सी दिखती है, यह चांदी खोटी सी दिखती है, इस वाक्य में खोटी सी विशेषण का प्रकार है किस? ए गुणवाचक, बी संख्यावाचक, सी परिमाणवाचक, डी पूर्णांक बोधक विशेषण। तो आपको बताना है कि खोटी सी इसमें से किसके अंतर्गत आप रखोगे। 28 का जवाब देना है आप लोगों को, 28 का जवाब देना है खोटी सी। 28 का, 28 का टॉप 3 कमेंट, मुझे इंतजार है। चैट को थोड़ा सा स्पीड, स्पीड बढ़ाइए आप लोग चैट का। बिल्कुल यूपीएससी आ गया 28 का, ये स्वागत है आपके जवाब का, सत्येंद्र जी के जवाब का, नगमा जी के जवाब का स्वागत है। बिल्कुल सभी मेरे प्यारे दोस्तों का जवाब आ गया। गुणवाचक, खोटा खोटी कहते हैं ना, मम्मी कहती है, कहती है, मुझे कहती थी बचपन में, कहता था ये मेरा खोटा बेटा है, काम नहीं करता, काम चोर है। एक्चुअल में पढ़ने में ध्यान रहता था तो काम करता नहीं था, तो खोटा खोटी, ठीक है, हम लोग इस्तेमाल करते हैं खोटा सिक्का। आइए देख लेते हैं। बड़ा घर छोटा आदमी नीला वस्त्र में विशेष्य कौन सा पद है? आपको विशेष्य बताना है, ठीक है। बड़ा घर छोटा आदमी और नीला वस्त्र में विशेष्य कौन कौन पद हैं?
आपको बताना है ए नीला छोटा, बी बड़ा छोटा, सी घर आदमी वस्त्र, डी छोटा नीला। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत ही ध्यान से देना आप लोग। उनतीस नंबर का, बिल्कुल क्षमा जी, उसका जवाब ए था। हरिकांत जी, ये सभी का जवाब था। अब हम लोग उनतीस के तरफ बढ़ गए हैं। मेरे सारे बच्चे अपने अपने कदम को आगे बढ़ाएं, उनतीस के तरफ बढ़ाएं और इसको ग्रीन सिग्नल दें जिसपे हमें लॉक करना है। आपके तरफ से जब ग्रीन सिग्नल आएगा तभी मैं इसे उनतीस का सी आने लगा, सी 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 सभी बच्चों बच्चों का आ गया। सी कह रहे हैं कि घर आदमी और वस्त्र, मैंने लॉक कर दिया। देखिए इसमें बड़ा क्या है, बड़ा विशेषण है ना, घर, छोटा विशेषण है आदमी, नीला विशेषण है वस्त्र। ये जो वस्त्र है, ये जो आदमी है, ये जो घर है, ये विशेष्य है। ठीक है, आपसे क्या पूछा गया है, विशेष। विशेष शब्द है ए रामलला, बी रमापति, सी बुद्धिमती स्त्री, डी सीताराम। आपको विशेष बताना है, विशेष बताना है। ए रामलला, सी रमापति, बी बुद्धिमती स्त्री, डी सीताराम। तीस का जवाब दीजिए, तीस। ओके ओके मेरे प्यारे बच्चों, जिया बिल्कुल सही जवाब है आपका। जिया जी, शालिनी जी, पिंकी जी, नेहा जी, ऑफिशियल आईएएस, कांत मोहम्मद जी, सभी, सत्येंद्र भाई, संदीप जी, सभी का जवाब है तीस का सी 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 आ रहा है। ओके, कैसे सी आ रहा है जी? ओके, इसका सही जवाब अभी तक आया नहीं, आ गया। नेहा जी का है, स्वागत है आपका, आपके जवाब का स्वागत है। सी आ गया, बहुत सारे दोस्तों का आने लगा। सी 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 होगा इसका, सी नहीं, आ, माफ करना मुझे, इसका सही जवाब डी है, डी। ये थोड़ा सा क्रम गड़बड़ हो गया है, इसको आप लोग बी कर लीजिए, इसको सी, ठीक है। सीताराम, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। Sitaram D D D D, Anjana ji, सभी दोस्तों का आ गया। Okay okay okay, D, okay, Sitaram इसका सही जवाब है। निम्नलिखित विशेष विशेषण युग्मों में एक गलत है, आपको पहचानना है। ए सर्वसुलभ, बी ताजी रोटी, सी कर्मनिष्ठ, डी भाव विह्वल। आपको यह बताना है कि इसमें कौन गलत है। आपके पास चार ऑप्शन है थर्टी वन के लिए। थर्टी वन का आप चार ऑप्शन है आपके पास, जवाब दीजिए आप लोग। बिल्कुल बिल्कुल सारे दोस्तों का कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छा लगता है मुझे। इकतीस का सही जवाब दीजिए, इकतीस, इसमें कौन सा गलत है, आपको यह बताना है कौन सा गलत है।
बिल्कुल सभी दोस्तों का आ गया, हम लोग ए को लॉक करते हैं, सर्वसुलभ। अगला प्रश्न है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य होगा, आपको यह बताना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। जितने बिल्कुल बिल्कुल नगमा साहब, बिल्कुल आ, मनमोहन जी, बिल्कुल हिमांशु जी, हिमांशु रावत जी, आ, अमिता, बिल्कुल सभी दोस्त आ गए। ये बताइए आप बत्तीस का परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य है। ए वह बहुत थक गया है, बी वह अभी अभी गया है, सी वह अंदर बैठा है, डी वह अब भली भांत नाच लेता है। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे दोस्तों, एक बार सेशन को शेयर करिए, लाइक करिए। और मैं आपको बता दूं, इसका आपको पीडीएफ, इसका आपको पीडीएफ Kredoz the learning app पे मिल जाएगा। आप वहां जाकर डाउनलोड करिए और इस पीडीएफ को ले लीजिए, वहां ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, आपको करंट अफेयर वाली क्लास में जानी है, करंट अफेयर में आप देखोगे यहाँ पे मिल जाएगी चीजें। सत्येंद्र सिंह सत्या बत्तीस बिल्कुल आ रहा है। परिमाणवाचक, परिमाणवाचक, वह बहुत थक गया है, बिल्कुल सभी दोस्तों का सही जवाब है ए। ये जिनका जवाब है सभी दोस्तों का, वह बहुत, देखिए बहुत शब्द को ध्यान में रखिए ना, बहुत कम, बहुत ज्यादा, अल्प, हमने देखा था ना, तो ये किसका है? परिमाणवाचक है। निम्न में विशेष्य पद बताना है आपको, विशेष्य पद बताना है, इसमें कौन सा विशेष्य है? ए अनुरागी, बी अनाथ, सी अपमानित, डी अग्नि। आपको विशेष्य बताना है और ये सभी बच्चों को मेरा पता है जवाब, अग्नि इसका सही जवाब होगा। हम आगे बढ़ते हैं इसको, इस प्रश्न के जवाब से। थर्टी फोर, थर्टी फोर पे आ जाइए। रमेश की पुस्तक पुरानी है, इस वाक्य में पुस्तक शब्द है। ए विशेष, बी विशेषण, सी क्रिया विशेषण, डी सर्वनाम। Thirty four, good evening sir ji, आज लेट हो गए। अभिषेक जी, लव इंडिया, स्वागत है आपका। बिल्कुल लेट नहीं है, थोड़ा सा लेट तो हो ही गए, आपको बिल्कुल शुरू से जुड़ना चाहिए था, कोई बात नहीं है। क्लास को आप बैक जाके देख लीजिएगा कल फिर से, बहुत ही शानदार क्लास चली हुई है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, जो दोस्त जुड़े हैं वे कह रहे हैं। ओके ओके, क्षमा जी का आ गया, ए आ रहा है, थर्टी फोर का ए आ गया, सभी दोस्तों का ए आ गया, बिल्कुल स्वागत है आप सबके जवाब का। ए विशेष है, तो इसमें पुस्तक क्या है? इसमें पुस्तक विशेष है, ठीक है। पुस्तक क्या है? विशेष है। यह देखिए इसकी विशेषता क्या है? पुरानी, पुरानी क्या है? विशेषण है। मीठा अमरूद में मीठा विशेषण किस कोटि का है? आपको यह बताना है। मीठा अमरूद में मीठा विशेषण किस कोटि का है? आपके पास चार ऑप्शन है, एक को आपको ग्रीन करना है। ए परिमाणवाचक, सी व्यक्तिवाचक, बी गुणवाचक, डी संज्ञावाचक।
इसको मैं चेंज कर देता हूं, ऐसे आप लोग जवाब दीजिएगा, ठीक है। आपके पास ये चार ऑप्शन है, बिल्कुल जवाब दीजिए। चौंतीस का ए, चौंतीस का बिल्कुल चौंतीस का ए, सभी जितने भी मेरे दोस्तों ने बच्चों ने दिया चौंतीस का ए है। पैंतीस का आ गया, पैंतीस का, पैंतीस का सी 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 सी, बिल्कुल सभी दोस्तों का आ गया। सी गुण है, हमने देखा था उसमें मीठा खट्टा, खट्टा हो, मीठा हो, तीखा हो, ये सब गुणवाचक में है ना, ठीक है, ओके ओके। पैंतीस का बी नहीं होगा, बी नहीं होगा डियर, कैसे बी लगा रहे हो आप, बिल्कुल गलती, इतनी बड़ी गलती कैसे कर रहे हो, बिल्कुल आपको डिफिनीशन पता होना चाहिए ना। मीठा, मीठा तो गुण है ना, ठीक है, ओके ओके। खुशी पवार जी, बिल्कुल बिल्कुल सभी दोस्तों का सही जवाब आ रहा है, बहुत अच्छा कर रहे हो आप लोग, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। अभी तक मेरे सामने जो आप लोगों का जवाब आया है, लगभग मैं बता दूं सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव परसेंट ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने सही जवाब दिया है, जिन्होंने सही जवाब दिया है, बिल्कुल सेवेंटी फाइव परसेंट। तुम कहां पढ़ते हो में किस कोटि का विशेषण प्रयुक्त हुआ है? तुम कहां पढ़ते हो? ए गुणवाचक, बी प्रश्नवाचक, सी संख्यावाचक, डी संकेतवाचक। तुम कहां पढ़ते हो में किस कोटि का विशेषण है? छत्तीस, छत्तीस का B B B B B, okay thank you sir, most welcome आप सभी का। ओके नेहा जी का आ गया। अजीत राजपूत जी कह रहे हैं सी नहीं होगा डियर, संख्यावाचक कैसे होगा, इसमें संख्या है, कहीं संख्या दिख रही है? बिल्कुल नहीं दिख रही है। मानसी जी कर रही है, बिल्कुल स्वागत है मानसी जी। प्रश्नवाचक, सभी दोस्तों का सही जवाब है, सभी दोस्तों का बी बी आ रहा है, अधिकांश लगभग सभी निन्यानवे परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट सही जवाब है आप लोगों के। इसका प्रश्नवाचक है, पूछा गया है कि तुम कहां पढ़ते हो, प्रश्न पूछा जा रहा है तुम कहां पढ़ते हो, प्रश्नवाचक। उस ग्रंथ में पांच सौ पृष्ठ है, इस वाक्य में उस शब्द है। ए गुणवाचक विशेषण, बी परिमाणवाचक विशेषण, सी संकेतवाचक विशेषण, डी व्यक्तिवाचक विशेषण। आपको बताना है उस शब्द, उस ग्रंथ में, इसका अर्थ बताना है आपको। इसका सही जवाब बताइए, थर्टी सेवन का सही जवाब बताइए। एक भी सिंगल प्रश्न ऐसा नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, जितने भी टाइप्स बन सकते थे सारे टाइप्स को मैंने कलेक्ट किया है। खुद कुछ क्वेश्चन मैंने बनाया है, मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं सारे क्वेश्चन बनाया हूं। इसमें बहुत सारे आपके पीवाईक्यू है, प्रीवियस ईयर में जो ro_aro में प्रश्न पूछे गए हैं, पचास से साठ प्रश्न मैंने उसको शामिल किया हूं ताकि आप अपने आप को जांच सको, परख सको। सभी का रहा है जवाब सी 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 सी। स्वागत है, हम भी आपके जवाब की तरफ चलते हैं, जहां आप हैं वहां हम हैं। संकेतवाचक विशेषण, इसका सही जवाब संकेतवाचक विशेषण है, ठीक है। संकेतवाचक का मतलब होता है सार्वनामिक, ठीक है। उस शब्द था ना, उस, यह, वह, सार्वनामिक, वहां मैंने लिखा था सार्वनामिक के आगे संकेत। ओके, बिल्कुल ध्यान में रखना। लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? आपको बताना है कि जो लोभी शब्द है किस विधि से निर्मित विशेषण है। ए संज्ञा विधि, बी सर्वनाम विधि, सी क्रिया विधि, डी प्रत्यय विधि। अभी हमने देखा था ना सारे विधि, उसमें हमने देखा था कि किस तरह से जो है हमें विशेषण की रचना की जाती है, हमने ये भी देखा था। तो ये आपको बताना है कि लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है। ए संज्ञा विधि, बी सर्वनाम विधि, सी क्रिया विधि, डी प्रत्यय विधि। आपको 38 का जवाब देना है, 38 का जवाब दीजिए। ओके, स्वागत है आप सब, सभी के जवाब का स्वागत है। मैं बहुत प्रसन्न हूं, बहुत अच्छा लग रहा है सभी का जवाब। मैं सोच, जब ये प्रश्न बना रहा था तो मैं सोचा आप लोग गलत करोगे। डी सभी का आ गया। ओके ओके, ये जवाब प्रत्यय विधि। क्योंकि देखिए लोभ होता है ना, लोभ हमने पढ़ा था, लोभ, लोभ में आप कौन सा प्रत्यय लगा है? ई प्रत्यय लगा है। लोभ से क्या हो गया? लोभी हो गया। अधोलिखित में से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है आपको बताना है। ये चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन को आपको लॉक करना है। छोटा बड़ा, बी हरा पीला, सी दो तीन, डी राम लक्ष्मण। आपको बताना है कौन सा विशेषण नहीं है। विशेषण नहीं है, बहुत ही सिंपल प्रश्न है, सभी बच्चों को पता है। 38 का, 38 ऑफिशियल IS 1999 DD, बिल्कुल उसका सही जवाब है सभी का। 39, 39 का सही जवाब। आरती चौधरी जी आपका स्वागत मैं करता हूं, पिंकी जी हैं, साहू जी हैं, सभी मेरे प्यारे दोस्त हैं, मेरे प्यारे बच्चे। जिया जी, क्षमा जी आपका जवाब आ गया, स्वागत है आपके जवाब का। जिया जी का भी आ गया, सभी का आ गया। राम लक्ष्मण, राम लक्ष्मण इसका सही जवाब है, बिल्कुल राम लक्ष्मण। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आपके जवाब के, आपके जवाब का इंतजार है। बिल्कुल बिल्कुल रूबी जी, सभी का आ गया, सभी दोस्तों का आ गया। टॉपर्स का आ गया, हर्षित जी का आ गया, हिमांशु जी का आ गया, बिल्कुल देवेंद्र जी का आ गया, दिनेश, दिनेश जी, सभी का जवाब आ गया। इसमें बताना है इसमें संख्यावाचक विशेषण कौन सा है। ए सात, बी काला, सी राव, डी खट्टा। बहुत ही अच्छे प्रश्न है, सिंपल भी प्रश्न है, क्योंकि सारे प्रश्न टफ नहीं होते। 40 का जवाब आने लगा, सभी के जवाब का मैं स्वागत करता हूं। सात, सात इसमें क्या है, संख्या है, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, वह श्रेष्ठ उपासक है में विशेष है। आपको बताना है कि वह श्रेष्ठ उपासक है, इसमें विशेष क्या है, यानी संज्ञा आपको बतानी है। यह ए वह, बी श्रेष्ठ, सी उपासक, डी है। बिल्कुल बिल्कुल सारे दोस्तों का मैं स्वागत करता हूं। बिल्कुल आपके जवाब सारे दोस्तों का रहा है। आप लोग बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आप लोगों के आपस में बहुत अच्छी प्रतिस्पर्धा है। सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, सारे लोग चैट करते हैं और आपस की आप लोगों की प्रतिस्पर्धा बहुत ही शानदार है। बिल्कुल है, टॉप थ्री कमेंट बिल्कुल आ गए मेरे पास। इकतालीस का ए ए ए ए ए, ओहो, एक बार ध्यान दीजिए सी किसका आया, एक बार, एक बार देखने दीजिए, मिस हो गया, कोई बात नहीं, फिर से दोबारा अगर सी आता है तो मैं देख लूंगा। रिया यादव जी इकतालीस का सी स्वागत है। और किसका है, सत्येंद्र भाई आपका भी स्वागत है, सी जवाब का स्वागत है, यूपीएससी सी सी ओके। उपासक होगा, वह श्रेष्ठ उपासक है, इसमें जो विशेष है वो उपासक है, श्रेष्ठ विशेषण है वह सर्वनाम है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, बहुत ही अच्छा है, बयालीस नंबर आपका स्क्रीन पे है। भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं। एक बार प्रश्न को फिर से हम लोग पढ़ेंगे। आ, भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं। उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण और विशेष्य है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एक बार ध्यान देना है, ठीक है, बिल्कुल आप लोगों को एक बार ध्यान देना है पर, ठीक है, आपको यह बताना है। फिर से मैं प्रश्न पढ़ूंगा। भले और महान लोग उचित और संयमित व्यवहार करते हैं, उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण और विशेष्य हैं? ए दो विशेषण और दो विशेष्य, बी तीन विशेषण और दो विशेष्य, सी चार विशेषण और तीन विशेष्य, डी चार विशेषण और दो विशेष्य। बयालीस का सही जवाब देना है आप लोगों को। बयालीस, बयालीस का सही जवाब दीजिए। बयालीस का आने लगा, बयालीस का B B C C C D D, Kshama ji कह रही है डी, निशिता सिंह आपका स्वागत है, कह रही है डी। सभी दोस्तों का आ रहा है जवाब, सभी दोस्तों का सही जवाब आ गया। हम्म, आइए हम लोग लॉक करते हैं। जहां पे हमारे सारे दोस्त, हमारे सारे प्यारे बच्चे हैं, वहीं पे हम भी हैं। चार विशेषण और दो विशेष्य है, देख लेते हैं। भला विशेषण है, महान विशेषण है, उचित विशेषण है, संयमित विशेषण है, ठीक है। अब इसमें विशेष्य चार हो गए, जो आपके विशेषण है, विशेषण कितने हो गए? चार हो गए, ठीक है, वन टू थ्री फोर। अब आ जाइए, हम ये देखते हैं विशेष्य, इसमें लोक और व्यवहार दो क्या है, दो आपके विशेष्य है। आइए अगला प्रश्न स्क्रीन पे है 43, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यह गाय अधिक दूध देती है, वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है? ए गाय की, बी दूध की, सी देने की, डी किसी की नहीं। <laughs> आप लोग बताइएगा, 43 का जवाब दीजिए। एक क्वेश्चन आपके R O R O A R O में पूछा गया प्रश्न है, इससे पहले जो हमने प्रश्न किया वो भी पूछा गया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो ये आपका जो प्रश्न अब चल रहा है वो आपके प्रैक्टिस से उससे है। बहुत ही अच्छे प्रश्न है, इसमें जितने भी अच्छे प्रश्न थे सब मैंने इंक्लूड किया है। बी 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 आने लगा, बी आने लगा। यह गाय अधिक दूध देती है, अधिक किसकी विशेषता है? सभी का सही, सभी का जवाब सही है दोस्तों का, दूध का। विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं में विशेषण है। आपको यह बताना है कि विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं में कौन सा विशेषण है? ए सार्वनामिक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण, डी परिमाणवाचक परिमाण बोधक विशेषण। विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं, विद्वान सभी दोस्तों का जवाब आ रहा है बिल्कुल। तिरालीस का आप सभी का जवाब सही है। तिरालीस का हमने देख लिया था बी। ओके नगमा शाह जी, पंकज जी, विवेक जी, ओके पिंकी जी, आरती, सभी सभी दोस्तों का थोड़ा सा चैट आप बढ़ाइए फटाफट। ओके जिया सिंह, स्वागत है सभी दोस्तों का। इसका जवाब दीजिए। 44 का आने लगा ये, 44 का B B B B Shekhar ji, 44 का बी, बिल्कुल बिल्कुल हिमांशु जी, बिल्कुल सभी कह रहे हैं कि गुणवाचक, सभी कह रहे हैं गुणवाचक, क्योंकि विद्वान क्या है, विद्वता गुण है ना, विद्वता गुण है। बी बी सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है आपको बताना है। ए उत्कृष्ट, बी निकृष्ट, सी धृष्ट, डी निषाद। आपको बताना है कि इसमें कौन सा विशेषण नहीं है। यह प्रश्न बहुत ही अच्छा है, हम देख लेते हैं इस प्रश्न का सही जवाब। आ, सिंपल है, मुझे करने दीजिए। चौवालीस का बी है, बिल्कुल बिल्कुल क्षमा जी, चौवालीस का बी आपका सही जवाब है। मधु मिश्रा जी बी है, आरती, सभी दोस्तों का था। पैंतालीस का ये मैं कर देता हूं, अच्छा प्रश्न है, सरल है, इसलिए मुझे करने दीजिए। थोड़ा सा मैं भी अच्छा फील कर लूं कि एक आध प्रश्न मैंने किया। गरिमा सिंह क्या करेंगे आप? ओके, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से जो शब्द विशेषण नहीं है उसका उल्लेख कीजिए। ए सज्जन, बी दुर्जन, सी सुकुमार, डी मानस। <laughs> यहां पे, यहां पे, यहां पे मैं लिख देता हूं, यहां पे मैं लिख देता हूं, ठीक है, आपको जवाब देना। डी 46 का डी आ गया। मुकेश मानस, मुकेश मानस, मुकेश मानस, मेरे सारे बच्चे कह रहे हैं मुकेश मानस इसका राइट आंसर है। और बिल्कुल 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 राइट आंसर सभी बच्चे कह रहे हैं मुकेश मानस, क्षमा सभी, ओके। तो मुकेश मानस इसका सही जवाब है। और मुकेश मानस मैं हूं और मैं नाउन हूं, यानी संज्ञा हूं, ठीक है। तो मैं क्या हूं, विशेषण नहीं हूं, मैं विशेष्य हूं, ठीक है। तो सारे बच्चे हैं मुस्कुराने की सिमली भेज रहे हैं। <laughs> आइए देख लेते हैं निम्नलिखित में कौन सा प्रश्न विशेषण नहीं है, कौन सा विशेषण नहीं है ये बताना है, ठीक है। ए आगामी, बी शांत, सी काला, डी तुम। इसमें आपको बताना है विशेषण नहीं है। तो आगामी, शांत, काला और तुम। 47 चल रहा है, 47 का जवाब दीजिए। 47 सभी दोस्तों का गया। आ, रिया ठीक है, ओके पंकज जी, ओके ओके, तुम इसका सही जवाब होगा।
मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बच्चों, एक चीज मैं बता दूं, दो महीने, दो महीने आप बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करना ना, ro aro पे एकदम पूरी तरह फोकस्ड हो जाना, पूरी तरह पूरी ताकत झोंक देना है। यानी मैं आपसे बता दूं, जब आप पूरी दिन भर मेहनत करोगे ना, जब पूरे दिन आप मेहनत करोगे तो आप याद रखना सिर्फ दोस्तों के बराबर आओगे, जो कंपटीटर है आपके उनके बराबर आओगे। और जब रात में आप मेहनत करोगे तो आप बिलीव करो आप तब उनसे आगे निकलोगे। तो आपको बहुत मेहनत करने की आवश्यकता है। आपका जो एवरेज पढ़ाई है कम से कम आठ से दस घंटे होनी चाहिए, इससे कम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। बस मैं हमेशा एक ही बात कहता हूं, रात को जुनू से जगा के चल, रात को जुनू से जगा के चल, रूठी किस्मत को आंखें दिखा के चल। ठिठोली लेंगे, ठिठोली लेंगे कुछ जाने पहचाने चेहरे, दहलीज तक है कारवां मंजिल का रास्ता खुद बना के चल। ऑफिशियल, बिल्कुल बिल्कुल सभी दोस्तों का आ गया, बिल्कुल सभी दोस्तों का आ गया। विशेष शब्द है, इसमें आपको बताना है विशेष। लघु, ए ललिता, बी सुंदर, सी लंबा, डी लघु। अड़तालीस का सही जवाब देंगे। अड़तालीस, अड़तालीस का सही जवाब मेरे सारे बच्चों का आ गया। ए ए ए ए ए चलो ललिता, ललिता विशेष है, बाकी सुंदर, लंबा, लघु ये अपने आप में क्या है, सब के सब विशेषण है। विशेष पद है A Uma, B Kalima, C Madhurika, D Mahima. उनचास, उनचास का सही जवाब बिल्कुल सत्येंद्र जी, अड़तालीस का ए जवाब था। सूरज जी बिल्कुल बिल्कुल सभी का, सभी का जवाब सही था। अजीत जी, अजीत राजपूत स्वागत है आपका दोस्त। प्रदीप जी, प्रदीप शर्मा, बिल्कुल सभी का, सभी का जवाब। हरिकांत, रूबी, रूबी खातून जी आपका हिंदी की क्लास में स्वागत है। ओके सुमित, आइए देख लेते हैं इसका निम्नलिखित में विशेष पद है। उनचास का जवाब आ गया ए ए ए ए ए बिल्कुल आ गया। इसमें विशेष क्या है? उमा, उमा विशेष है, बाकी चाहे महिमा हो, मधुरिका हो या कालिमा हो, ये अपने आप में विशेषण है। ठीक है, तो एक बार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। ठीक है, बाकी सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से चल रही हैं। छह दिन में आपकी हिंदी कंप्लीट होगी, उसके बाद फिर मैं यूपी स्पेशल लाऊंगा, फिर बीच बीच में करंट लाता रहूंगा। निम्नलिखित में विशेषण पद है ए उपासना, बी उद्गार, सी आयत लोचन, डी वंदना। आपको क्या बताना है? विशेषण, उपासना, उद्गार, आयत लोचन, वंदना। Okay okay Neha ji thank you. पचास का जवाब दीजिए। सी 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 आ गया सभी दोस्तों का। बिल्कुल श्वेता जी ए नहीं होगा, श्वेता जी ए नहीं होगा बिल्कुल। वाक्य में, वाक्य में शब्दों का वाक्य में प्रयोग कर लीजिए। आयतलोचन इसका सही जवाब होगा, आयतलोचना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? ए कुटिलता, बी जटिलता, सी कौटिल्य, डी कुरूपता।
थोड़ा सा हम लोग और फास्ट करेंगे ना, थोड़ा सा फास्ट करूंगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन मुझे कराने हैं, उसके बाद मुझे स्ट्रेटजी बतानी है, आप लोगों से बातें भी करनी है, ठीक है। 50 पे आ गए हैं, कोई बात नहीं है, अभी समय है हमारे पास, थोड़ा सा कर लेंगे। निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? ए कुटिलता, बी जटिलता, सी कौटिल्य, डी कुरूपता। कौन जवाब दे रहा है? बिल्कुल आरती जी, स्वागत है आपके जवाब का, स्वागत है आपका। मनीषी जी बिल्कुल, हरिकांत जी, सभी का आ गया। कौटिल्य, कौटिल्य अपने आप में विशेषण है, बाकी यहां जटिलता, कुटिलता, कुरूपता ये सब के सब विशेष्य हैं। प्रश्न है, नीचे दिए गए किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है? आपको यह बताना है। ये चार वाक्य दिए गए हैं, किसमें विशेषण का प्रयोग हुआ है? ए राम और श्याम भाई हैं, बी राम ने मां से पानी और खाना मांगा, सी मां ने खाने में दाल और रोटी परोसी, डी राम ने रोटी खाकर और रोटी मांगी। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, मैं इंतजार करूंगा सभी दोस्तों का, और जिसका सही जवाब आएगा, जिसका सही जवाब आएगा मैं नाम लूंगा, जिसका सही, गलत जवाब का मैं नाम नहीं लूंगा, राइट जवाब का नाम लूंगा। 52 प्रश्न के लिए राइट जवाब 52 का डी, वेरी गुड, सही है, ओके ओके। फिर रिया जी का गया डी, ओके, सिद्धि जी का गया डी, नेहा जी का डी, क्षमा जी का D, movie plaza D, Ramesh ji D, बाकी सभी दोस्त रिया, बाकी सभी दोस्तों का डी डी है, प्रदीप जी का भी आ गया, सभी दोस्तों का डी आ गया, बिल्कुल इसका सही जवाब है। बहुत ही अच्छा प्रश्न था। इसमें जो और शब्द है, और, और शब्द विशेषण है, विशेषण है। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है? ए लड़का आया है, बी वह गुलाब के फूल लाया है, सी गुलाब के फूल मुझे पसंद है, डी वह लड़का फूल देकर चला गया। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ना, हर दिल को छूने वाला। <laughs> तो फिर से पढ़ता हूं, विकल्प पढ़ना अच्छा लग रहा है मुझे। ए लड़का आया है, वह गुलाब के फूल लाया है, सी गुलाब के फूल मुझे पसंद है, वह लड़का फूल देकर चला गया। <laughs> आ, तुम तुम्हारे भैया, ओके ओके ओके, ठीक है, सही जवाब दीजिए। 53 का, 53 का, 53 का सही जवाब, माफ करिएगा क्षमा जी, 53 का सही जवाब डी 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 बिल्कुल नहीं। हिमांशु जी का आ गया, स्वागत है, स्वागत है आपके जवाब का, स्वागत है। सी आ गया, अंजना जी का आ गया सी, और किसका दोस्त का सी आ रहा है? और सही जवाब सी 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 सी, बस। और आ गया श्वेता जी का आ गया, देवेंद्र जी का आ गया, ठीक है। आइए हम लोग सी को लॉक करते हैं। इसमें जो पसंद शब्द है ना, पसंद विशेषण है, ठीक है। सुगंधित कस्तूरी के लोभी शिकारी राजस्थानी हिरणों का अवैध शिकार करते हैं। वाक्य में ए तीन विशेषण और तीन विशेष्य हैं, बी दो विशेषण और दो विशेष्य हैं, सी चार विशेषण और चार विशेष्य हैं, डी तीन विशेषण और चार विशेष्य हैं। एक बार प्रश्न को और देखना है। सुगंधित कस्तूरी में कस्तूरी के लोभी शिकारी राजस्थानी हिरणों का अवैध शिकार करते हैं। 44 का जवाब दीजिए। सर मेरा भी सी है। बिल्कुल पूजा जी आपका स्वागत है। पूजा रघुवंशी जी आपका अपने दोस्तों के बीच में हिंदी की क्लास में Kredoz परिवार में स्वागत है। बिल्कुल देखती है, इसका सही जवाब दीजिए आप लोग। ए तीन विशेषण और तीन विशेष, बी दो विशेषण और दो विशेष, चार विशेषण और चार विशेष, डी तीन विशेषण और चार विशेष। 44 का सी आ रहा है, सी आ रहा है दोस्तों का। सत्येंद्र जी स्वागत है आपका। सभी दोस्तों का सी आ रहा है, मैं भी सी की तरफ चल रहा हूं। हमने सी को आप लोगों ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है और हम इसको लॉक कर देते हैं। इसमें चार विशेषण और चार विशेष्य हैं। सुगंधित, लोभी, अवैध, राजस्थानी, अवैध, ये चार इसमें क्या है आपके विशेषण है। कस्तूरी, शिकारी, हिरण, शिकार, ये आपके क्या है विशेष्य है। समुद्री सांप में बहुत अच्छा प्रश्न है, मैं बिल्कुल वेट करूंगा सही जवाब का, सही जवाब का मैं बिल्कुल वेट करूंगा, बिल्कुल आ, दिल से मैं बुलाऊंगा। बहुत ही अच्छा। समुद्री सांप में घातक परंतु बहुत कीमती जहर पाया जाता है। वाक्य में ए तीन विशेषण और दो विशेष्य हैं, बी दो विशेषण और तीन विशेष्य हैं, सी दो विशेषण और दो विशेष्य हैं, डी तीन विशेषण और एक विशेष्य है। समुद्री सांप में घातक परंतु बहुत कीमती जहर पाया जाता है। 55 नंबर का आप लोग जवाब दीजिए। अतुल साख्या, बिल्कुल अतुल जी 54 का सी था। सारे क्वेश्चन घटना चक्र के हैं। कांत मोनिका जी, कांत मोनिका जी सारे क्वेश्चन घटना चक्र के हैं। बिल्कुल मैंने कहा है कि आपके प्रीवियस ईयर मैंने इसमें इंक्लूड किया है ताकि आप प्रैक्टिस करिए। स्टार्टिंग में और बाद में जो क्वेश्चन है उसको अलग से डाला गया है, बाकी सारे क्वेश्चन घटना चक्र से हैं। आपके ro और ARO exam में भी सारे क्वेश्चन घटना चक्र से आएंगे, तो आप निश्चिंत होकर भी सिर्फ प्रैक्टिस करिए। इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है, घटना चक्र में पेपर हो चाहे क्वेश्चन हो या फिर किसी दूसरी किताब से क्वेश्चन हो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट आपका प्रैक्टिस है। किताब से ही सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन हम क्वालिफाई तो नहीं कर पाते ना।
तो क्वेश्चन चाहे घटना चक्र से हो चाहे किसी किताब से हो, ये मायने नहीं रखता, मायने रखता है आप उसको कितना कर पा रहे हो, ठीक है। तो किताब से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं होता, किताब कोई भी हो सकता है। घटना चक्र क्या स्पेशल थोड़ी किया है, घटना चक्र भी प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन को कलेक्ट किया है, या घटना चक्र ने खुद क्वेश्चन पैदा किया है, घटना चक्र ने क्वेश्चन को पैदा नहीं किया है। आइए देख लेते हैं इसका सही जवाब बताइए आप लोग। पचपन, पचपन नंबर का सही जवाब क्या होगा? पचपन नंबर का सही जवाब क्या होगा? ए आ रहा है दोस्तों का सही जवाब, पंकज, सभी दोस्तों का ए ए ए। तीन विशेष्य और दो विशेषण है, तो बिल्कुल ध्यान में रखना है इसको, तीन विशेषण और दो विशेष्य है। समुद्री सांप में घातक परंतु बहुत कीमती जहर पाया जाता है, तो आप बिल्कुल ध्यान में रखना है, इसमें दो विशेष्य है, एक, एक तो जहर आपका इसमें विशेष्य है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। एक सांप है और एक जहर, ये आपस में क्या है, दो विशेष्य हैं, बाकी इसमें तीन विशेषण शामिल है। अगला प्रश्न है, दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे, वाक्य में मुख्य विशेष्य है। आपको 56 पे बताना है, 56 का ए दशरथ, बी राम, सी प्राण, डी आकुल। 55, 56, 56। रश्मि जी आप ग्रेट हो sir, thank you. Pankaj Kanaujia ji जी जी बिल्कुल स्वागत है सभी दोस्तों का। आ, प्रियंका जी ए कह रही हैं, क्षमा जी आपका स्वागत है, जवाब का मैं स्वागत करता हूं। आ, माफ करिएगा एक बार फिर से देखिए जवाब को। रश्मि जी कह रही हैं सी, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है रश्मि जी, बिल्कुल सही जवाब। नेहा जी का भी आ गया, बाकी सारे दोस्तों का आ रहा है बिल्कुल सी सी। प्रांजल जी, मोह, आ, मनमोहन सिंह स्वागत है आपके जवाब का सी। थोड़ा सा मैं यहां रुकूंगा, देखिए दशरथ बहुत मिस्टेक हो जाता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रिपीट होते हैं प्रश्न ना। दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे, इसमें मुख्य कहा है कि मुख्य विशेष्य कौन है। यहां तो दशरथ भी विशेष्य है, राम भी विशेष्य है, लेकिन कहा है कि मुख्य विशेष्य कौन है, यानी प्राण यहां इंपॉर्टेंट है। प्राण किसका है? दशरथ का। किसके लिए व्याकुल है? राम के लिए। तो ये जो है इंपॉर्टेंट हो गया ना, ये प्राण, इधर दशरथ जी का प्राण है और राम के लिए व्याकुल है ना, तो प्राण इसमें मुख्य हो गया। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? ए भयभीत, बी निर्भीक, सी भीरु, डी भव। आपको यह बताना है। आ, Kumar Rajesh Yadav D D D, बिल्कुल बिल्कुल डी नहीं था उसका, तो सी जवाब था प्राण। अगला प्रश्न है 57 की तरफ। 57 विशेषण नहीं है, ए भयभीत, बी निर्भीक, सी भीरु, भव। सही जवाब है इसका भव। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? ए सुंदरता, बी कवि, सी विद्वान, डी भलाई। आपको बताना है कि कौन शब्द विशेषण है, सुंदरता, कवि, विद्वान, भलाई।
सभी बच्चों को पता है सही जवाब विद्वान होगा, विद्वान इसमें विशेषण शब्द है। अगला प्रश्न है, वह कृशकाय व्यक्ति दौड़ने लगा, इस वाक्य में विशेष्य है। ए व्यक्ति, बी कृशकाय, सी वह, डी दौड़ने लगा। मेरे प्यारे बच्चों एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, फिर हम लोग आपसे स्ट्रेटजी थोड़ा बहुत मैं डिस्कस करूंगा, उसके बाद मैं टास्क दूंगा, जीएस का हम लोग स्टार्ट करेंगे। लास्ट में टास्क को देखेंगे क्या क्या आपके लिए हिस्ट्री हम शुरू करेंगे, हिस्ट्री पे हम डिस्कस करेंगे आपको क्या चीजें पढ़नी है ro aro स्पेशल। और ये सिर्फ ro aro के लिए नहीं काम देगा, आगे जैसे ही आपका UPPCS आएगा मार्च में, वहां भी ये चीजें मिलेंगी। 59 का जवाब आने लगा, 59 का डी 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 आने लगा, दौड़ने लगा, वह कृशकाय व्यक्ति दौड़ने लगा, इस वाक्य में विशेष क्या है, विशेष से पूछा गया, विशेष बताइए, 59 का विशेष बताइए आप लोग। प्रॉब्लम हो रहा है प्रियंका पासवान, नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, अच्छा अच्छा कोई नहीं। आइए देखते हैं, इसका सही जवाब है व्यक्ति, ठीक है। तो वह कृशकाय, कृश यहाँ पे विशेषण है, यहाँ पे कृशकाय विशेषता बता रहा है ना, जैसे किसी की वह कृशकाय व्यक्ति है, यानी ज्यादा बड़ा शरीर वाला व्यक्ति है, ठीक है। तो व्यक्ति यहाँ इंपॉर्टेंट है, व्यक्ति क्या है आपका विशेष्य है। अगला प्रश्न है, जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे क्या कहते हैं? आपको ए परिभाषा है, ए विशेष्य, बी विशेषण, सी विशेषण एवं विशेष, डी विशिष्ट। जिस विकारी शब्द से विकार, विकार शब्द याद रखना है, विकार। तो देखिए मैं एक चीज बता दूं, जो विशेषण होता है, विशेषण दो दो तरह से इसको भी देखा जाता है, एक होता है विकारी, एक होता है अविकारी। अविकारी इसका मतलब होता है जो परिवर्तित हो जाए, परिवर्तित। इसका अर्थ होता है अपरिवर्तित, अपरिवर्तित। जैसे काला, जैसे सफेद, ठीक, जैसे ये ऐसे शब्द हैं जो अपरिवर्तित होंगे ना, तो बिल्कुल उसी पे बात की गई है। तो इसका सही जवाब सभी बच्चों को पता है, 60 का सही जवाब क्या होगा? व्याप्त मर्यादित कर दे उसे कहते हैं, सभी को पता है विशेषण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्रिया विशेषण है। ए अंधेरा, बी धीरे धीरे, ए चाल चलन, बी ओके मिस्टेक हुआ है, ए बी सी डी, ठीक है। तो निम्नलिखित में से क्रिया विशेषण बताना है, ए अंधेरा, बी धीरे धीरे, सी चाल चलन, डी सुंदर। 61, 61 का सही जवाब दीजिए। 61 क्या कह रहे हैं नेहा यादव जी, सर मुझ मुझसे टॉपिक से बिल्कुल ओके।
मेरे प्यारे बच्चों मैं एक चीज बता दूं, हमेशा प्रैक्टिस से ही सिलेक्शन मिलेगा, इनपुट से नहीं होता, आउटपुट से सिलेक्शन होता है। क्षमा जी कह रही हैं सर आज मैं क्लास में जिट क्या आपका निकल गया। क्षमा जी कह रहे हैं कि सर आज मैं क्लास में लेट जुड़ी थी जिस कारण मेरा टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ। कोई बात नहीं क्षमा जी, आ, आप क्या करिएगा, क्लास को एक बार जैसे ही फिनिश होगा ना एक बार आप उसको देख लीजिएगा। बहुत अच्छे से मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से डिस्कस किया है, सारे जो है जो रूल्स हैं हमने एक एक रूल्स डिस्कस किया है। क्लास को एक बार आप दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब देना है क्रिया विशेषण। 61 का सारे दोस्तों का सही जवाब आ गया। 61 का सही, धीरे धीरे, मैंने ये शब्द आपसे पहले डिस्कस किया था स्टार्ट में, धीरे धीरे ना, जल्दी जल्दी, धीरे धीरे, ये सारे शब्द इस्तेमाल हुए हैं। दोनों, दोनों शब्द किस प्रकार संख्यावाचक विशेषण है आपको ये बताना है। दोनों, दोनों, दोनों समुदाय बोधक, पुनरुक्ति बोधक, आवृत्ति बोधक, डी क्रम बोधक, आपको बताना है। 62 का जवाब दीजिए। 62। पंकज जी क्या कर रहे हैं, बस लड़कियों के कमेंट पढ़ रहे हैं सर जी, मेरा भी करिए। मेरे प्यारे बच्चों, मैं, मेरे प्यारे दोस्त, मैं एक चीज बता दूं, लड़कियों की बात, लड़की और लड़के की बात नहीं है। मैं एक चीज बता दूं, यहां मैं स्पेशली न तो लड़की का कमेंट पढ़ता हूं न लड़के का। हमारे लिए आप और वे दोनों हमारे लिए बच्चे हैं, हमारे बच्चे हो आप लोग, ठीक है। मैं ऐसी कोई बात नहीं है, बात यह होती है कि नजर के सामने किसका कमेंट पड़ गया ऊपर से। दूसरी बात, मेरी क्लास जो चल रही है ये उन लोगों का जो हमारी बच्चियां हैं उनका प्यार है, उनका प्यार है। अस्सी परसेंट, अस्सी प्रतिशत क्लास में हमारी बच्चियां हैं, अस्सी प्रतिशत हैं और बीस परसेंट, बीस परसेंट लड़के हैं। तो आप बताइए क्लास में जब 80% लड़कियां हैं तो फिर हम तो अपनी बच्चियों का ही जो है ज्यादातर उन्हीं का कमेंट आता है। और एक चीज और मैंने देखा है, वो बहुत फास्ट भी होती हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप लोग भी बहुत ही स्मार्ट हो, लेकिन वे बहुत ही फास्ट होती हैं, पता नहीं क्या है, वो बहुत जल्दी टाइप करती हैं। ये मेरी गलती नहीं है <laughs> पंकज जी, जो सामने दिखता है मैं वो करता हूं डियर। <laughs> बिल्कुल ध्यान दूंगा अगर आपका आता है, ठीक है। ये बताना है आप लोगों को, इसका दोनों समुदाय है, समुदाय ना, जैसे हमने कहा था सात, सात बहनें, पांच लड़के, दोनों, ठीक है, ये सब समुदाय बोधक के अंतर्गत आएगा। प्रश्न रिपीट है, दोनों शब्द का है, इसको देख लेते हैं। अगला प्रश्न, प्रतिदिन किस प्रकार का क्रिया विशेषण है आपको बताना है। प्रतिदिन किस प्रकार का क्रिया विशेषण है। आ, मानसी पंकज, आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं सर जी, थैंक यू।
हेलो सर जी, राणा जी, क्षमा जी, कुमकुम जी, सभी सभी जितनी हमारी बच्चियां हैं सभी का स्वागत है। शालिनी जी, बिल्कुल बिल्कुल, इसका जवाब देना है। प्रतिदिन किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? ए रीतिवाचक, बी परिमाणवाचक, सी स्थानवाचक, डी कालवाचक। 64 का बताना है प्रतिदिन, प्रतिदिन आपको बताना है प्रतिदिन। 64 का सही जवाब दीजिए। 64 का श्वेता जी आ गया, रिया, गरिमा, सारे बच्चों का आ गया मेरे। आ, एम राठौर, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। यूपीएससी एस्पायरेंट, बिल्कुल स्वागत है सभी दोस्तों का। दिनेश जी स्वागत है आपका। अजीत राजपूत जी, सभी दोस्तों का बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। कालवाचक, प्रतिदिन किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? तो कालवाचक है, बिल्कुल ध्यान में रखना। D D D D, very good, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार। इस बार आप लोगों का ro aro में सिलेक्शन होगा, बिल्कुल होगा, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग। और बाकी तो अभी मेरे पास दो महीने हैं ना, मेरे पास दो महीने हैं। आप लोगों को, आप लोगों को मैं इस तरह से, इस तरह से शार्प कर दूंगा कि इस बार आप सबका कंपटीशन बहुत ही शानदार है। आप लोग फोड़ के आओगे इस बार, बिल्कुल आओगे। मानसी पंकज 44, आइए देखते हैं 44, बिल्कुल। इनमें से किस वाक्य में गलत विशेषण प्रयुक्त हुआ है? गलत विशेषण पूछा गया है मेरे प्यारे बच्चों, गलत विशेषण। ए कविता पारिश्रमी युवती है, बी प्रबुद्ध जनों से हमारी अपेक्षा है, सी यही सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, डी वह अच्छा आदमी था लेकिन काम न आया। आप लोगों को बताना है गलत विशेषण किस में प्रयुक्त किया गया है। 65, 65 का सही जवाब दीजिए। 65 का सी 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 सारे बच्चों का आ गया, बिल्कुल वंदना जी, बिल्कुल अर्तिका जी, सभी बच्चों का रहा है, सभी बच्चों का रहा है। ओके ओके, कृतिका जी आपका स्वागत है, आपका नया नाम मिला मुझे, आपका स्वागत है इस। ओके ओके, हेमा जी आपका भी स्वागत है। सभी दो, दुर्गा, दुर्गा लाल जी, आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। वेरी गुड, यही सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, इसमें गलत क्या है पता है? यही सरकारी नहीं होना चाहिए, यही महिलाओं का सरकारी अस्पताल है, यही महिलाओं का सरकारी अस्पताल है, ठीक है। अगला प्रश्न है, गुणवाचक विशेषण के कितने भेद हैं? मैंने आपसे कहा था शुरू में, मैंने बताया था, आपको ध्यान में रखना है। आपका सही जवाब का मैं इंतजार करूंगा। बिल्कुल बिल्कुल, सूरज कुमार जी आपका स्वागत है। अंजना वर्मा, अ, कुमार राजेश, ठीक है। ए चार, बी पांच, सी छह, डी सात। आप लोगों को सही जवाब बताना है। 66 विकास पटेल जी बिल्कुल आप सही हो अपने जवाब के लिए। आइए इसको देखते हैं। अन्नू सिंह स्वागत है। हाय सर, बिल्कुल अन्नू जी स्वागत है आपका।
सिक्सटी सिक्स का आ रहा है दोस्तों का, बिल्कुल जिन्होंने शुरू में क्लास ली थी बिल्कुल पता है कि जब हम बात करेंगे गुणवाचक की तो उसमें सात महत्वपूर्ण बातें हमने डिस्कस किया था। बिल्कुल डी डी डी, गरिमा जी का भी आ गया। काला घोड़ा तेज दौड़ता है में क्रिया विशेषण है, क्या क्रिया विशेषण आपको बताना है? ए घोड़ा, बी काला, सी तेज, डी दौड़ता है। क्रिया विशेषण क्या है? क्रिया विशेषण क्या होता है? जो क्रिया की विशेषता बताए उसको क्रिया विशेषण कहते हैं। तो इसमें देखना है बिल्कुल 66 का डी, बिल्कुल बिल्कुल क्षमा जी, नेहा, नेहा यादव जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल डियर, बिल्कुल सेवन नहीं है, सभी दोस्तों का ठीक है। 67 की तरफ हम लोग बढ़ गए हैं, इसे लॉक करिए आप लोग, ग्रीन सिग्नल दीजिए फटाक से, मैं तुरंत लॉक करूं। ओके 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 ओके, तेज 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 तेज, घोड़ा, काला घोड़ा तेज दौड़ता है, क्रिया विशेषण है, बिल्कुल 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 तेज इसका सही जवाब होगा। सभी बच्चों का आ गया सी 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 सी, बिल्कुल बिल्कुल, वेलकम वेलकम वेलकम। अगला है गीला, गीला है सार्वनामिक विशेषण, बी गुणवाचक विशेषण, सी संख्यावाचक विशेषण, डी इनमें से कोई नहीं। आपके पास चार ऑप्शन है, उनमें से एक ऑप्शन को चूज करना है और उस ऑप्शन को चूज करके बिल्कुल आप हमारे तक भेजिए, मैं सभी को बताऊंगा कि आपने सही जवाब चुना है और आपके जवाब, जवाब का स्वागत रहेगा और आपका स्वागत मैं करूंगा। मेरे जितने भी प्यारे बच्चे हैं, मेरे साथी हैं, एक बार सेशन को लाइक करिए और एक बार शेयर जरूर कर देना मेरे प्यारे बच्चों। आइए देख लेते हैं। गीला, गीला सभी का जवाब आ गया है। गीला क्या है? गुणवाचक है, बी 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 सभी दोस्तों का आ गया, जितने हमारे बच्चे हैं। निम्नलिखित शब्दों में से विशेष्य कौन है? विशेष्य कौन है? ए आकाशी, बी आकाश, सी आराध्य, डी आश्रित। आपको बताना है विशेष्य क्या है। आकाशी, आकाश, आराध्य, आश्रित। सभी बच्चों का आ गया B B B, sixty, sixty eight का बी, बिल्कुल सिक्सटी एट का बी है, बिल्कुल सही जवाब है अंजना जी, बिल्कुल गरिमा जी, बिल्कुल श्वेता, स्नेहा, प्रीति, सभी का जवाब है, बिल्कुल अच्छा आ रहा है, बिल्कुल सभी का। सुमित जी आपका जवाब बिल्कुल सही है पिछला। अमित कुमार वर्मा सर एक हमारा प्रणाम। अमित जी आपको तहे दिल से मैं आपका स्वागत करता हूं, इस परिवार में आपका स्वागत करता हूं, हमसे जुड़ने के लिए आपका स्वागत करता हूं। आइए देख लेते हैं, सभी दोस्तों का जवाब आ गया। आकाश, आकाश इसमें विशेष है, बाकी आकाश का विशेषण क्या होगा? आकाशी होगा। आराध्य अपने आप में है, आश्रित, ये सब विशेषण है। निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण कौन है आपको बताना है। A Ajay, B Ajit, C अकर्म, डी अनुशंसा। सभी दोस्तों का जवाब आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। सिक्सटी नाइन का बी, बिल्कुल वेरी गुड। हम लोग आगे बढ़े हैं। सर राम राम, बिल्कुल विवेक जी राम राम।
ओके ओके ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। आ, बबीता देवी, बबीता जी स्वागत है आपका। इसका जवाब देखना है, विशेषण कौन है? A Ajay, B Ajit, C अकर्म, डी अनुशंसा। बी बी अनु जी बिल्कुल डी जवाब नहीं होगा। एक बार बिल, बिल्कुल एक बार अपने जवाब को बिल्कुल आप एक बार पुनः विचार करिए। सर यह कहां से, ठीक ठीक सर यह कहां से आप पढ़ा रहे हैं? मतलब मानसी पंकराज, मैं मुखर्जी नगर, मुखर्जी दिल्ली से मैं पढ़ा रहा हूं डियर। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब आप देख लीजिए, अजित है। अजित विशेषण है, इसका विशेष्य अजय होगा, ठीक है। बिल्कुल सभी दोस्तों का रहा है। अनुशंसा डी नहीं होगा, डी नहीं होगा, सत्तर का डी नहीं होगा, बी होगा इसका सही जवाब। अजित, अजित का अजय। सेवेंटी वन, सेवेंटी वन का सही जवाब दीजिए, सेवेंटी वन का सही जवाब दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल सत्तर का डी नहीं होगा, सत्तर का रिया जी डी नहीं होगा। मैं सारे बच्चों से कह रहा हूं सत्तर का बी होगा। बिल्कुल नेहा जी, बिल्कुल आपका सही जवाब है, स्वागत है। सत्तर का बी होगा। जितने मेरे प्यारे बच्चे बी लगाए हैं वे सबके सब सही है। हिमांशु को, सभी बच्चों का ठीक है बी, दो चार ही बच्चों का गलत है, बाकी सबका ठीक है। शेखर राजपूत सत्तर का डी नहीं होगा शेखर जी, उसका बी होगा। अजित सेवेंटी वन की तरफ आइए। निम्नलिखित शब्दों में विशेषण कौन सा है? ए आंतरिक, बी अंतर, सी आग्नेय, डी अधिकारी। आपको विशेषण कौन नहीं है ये बताना है, विशेषण कौन नहीं है आपको ये बताना है। रिया सिंह सर मैं असम से क्लास अटेंड कर रही हूं, शुक्रिया रिया जी, स्वागत है आपका। असम बहुत ही खूबसूरत शहर है, वो खूबसूरत जो है अपना स्टेट है। आ, ओके ओके, आइए देख लेते हैं इसका सही जवाब अंतर होगा बी। अगला प्रश्न है, सुधामयी वात्सल्यमयी तू प्रेममयी है वाक्य में विशेष्य है। <laughs> सेवेंटी वन का बी, बी बिल्कुल सेवेंटी वन का बी, सही, महेंद्र प्रताप, सभी के दोस्तों का आ गया। माइंड शार्प, बिल्कुल उसका सही जवाब था। हम लोग सेवेंटी टू की तरफ आ गए हैं। बिल्कुल आपका, मैं उम्मीद करूंगा बिल्कुल आपका सही जवाब आएगा। सुधामयी वात्सल्यमयी तू प्रेममयी है वाक्य में विशेष है। मैं जो बच्चा, जो बच्चा इस प्रश्न का सही जवाब देगा, मैं देखूंगा कि कौन सही जवाब देता है। सेवेंटी टू, मुझे इंतजार है। डी कह रही हैं शालिनी पांडे जी, डी स्वागत है आपका, स्वागत है आपके जवाब का। बहुत सारे बच्चे भैया डी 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 राकेश जी, बहुत सारे बच्चे। मैं तो सोचा था ये प्रश्न कट टफ, टफ होगा आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोग तो बहुत ही सिंपल तरीके से जवाब दे दिया। मोस्ट वेलकम आप सभी का। इसके लिए रश्मि जी इसका सी नहीं होगा, बिल्कुल इसका डी होगा ना, डी। ये अपने आप में सब के सब विशेषण है।
रमेश की पुरानी पुस्तक है, वाक्य में पुस्तक शब्द है, क्या है? सभी को पता है, इसे मैं कर लेता हूं। आ, ये विशेष्य होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, इस प्रश्न को करिए। सातों महाद्वीप संख्यावाचक विशेषण के किस रूप में दर्शाता है? ए क्रमवाचक, बी समुदायवाचक, सी अनिश्चित संख्यावाचक, डी आवृत्तिवाचक। सातों महाद्वीप। 74 का जवाब दीजिए आप लोग, बिल्कुल सही जवाब है। 74 का सही जवाब दीजिए, 74, 74। सभी मेरे प्यारे बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर दें, लाइक कर दें। उसके बाद आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीजें देखेंगे, लास्ट में टास्क डिस्कस करूंगा आपसे, और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आपको टेस्ट पेपर कैसे सॉल्व करना चाहिए। सभी दोस्तों का आ गया, सभी, सभी दोस्तों का रहा है। सातों महाद्वीप में हमने कहा था, आपको पढ़ाया था, सातों बहनें पांचों भाई, इस तरह से पूछा जाए तो हम क्या लगाएंगे? समुदायवाचक। एक वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, आपको बताना है वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। ए वह सन्यासी है, बी वह लड़की गायिका है, सी रमेश तेज दौड़ता है, डी वह मधुर संगीत सुन, सुनता है। 74 का सभी दोस्तों का डी आंसर आ रहा है। 74 का सभी माइंड सर, बिल्कुल सभी का सही था। यस यस यस, बिल्कुल बिल्कुल नेहा जी। विवेक सक्सेना आपका स्वागत है, बिल्कुल 70 उसका बी था। 75 का बताइए आप लोग, 75 का इस वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। वह सन्यासी है, बी वह लड़की गायिका है, रमेश तेज दौड़ता है, वह मधुर संगीत सुनती है। इसका सही जवाब दीजिए। 75 का डी आ गया। पंकज जी बिल्कुल नहीं है, पंकज जी माफ करना, एक बार आप फिर से चेक करो। वह मधुर विशेषण है इसमें, कहां से डी हो जाएगा? रिया जी का आ गया, ए आ गया, सूरज जी का आ गया। सूरज जी सी नहीं होगा, सी, सी नहीं होगा, ऐसे गलती मत करिए छोटी छोटी। प्रांजल जी का सही जवाब आ गया, प्रांजल जी का सही जवाब आ गया, सभी दोस्तों का आ गया, शिवानी, प्रांजल, ओके ओके, बबीता जी का भी आ रहा है, माँ, सभी सभी मेरी जितनी भी प्यारी बच्चियां हैं सभी का सही जवाब आ रहा है। ए वह सन्यासी है। निम्नलिखित युग्मों में कौन विशेष विशेषण की दृष्टि से गलत है? ए पुष्टि पौष्टिक, बी गार्हस्थ गृहस्थ, सी उदिची औदित औदिच्य, डी प्रौढ़ता प्रौढ़। <laughs> कुछ नाम है जो टफ है। <laughs> 76 का बताओ आप लोग, 76 का बताओ। प्रियंका, प्रियंका जी स्वागत है आपका। सूरज कुमार, विकास जी, इसका सही जवाब क्या होगा? 76, 76 का सही जवाब दीजिए। ओके, बी आ गया, प्रांजल जी का आ गया, प्रांजल जी स्वागत है, नेहा जी का आ गया, सभी दोस्तों का रहा है, आ, भव्या जी का आ गया, सभी दोस्तों का रहा है, श्वेता जिया, सभी सभी आप लोग राइट हो। इसका सही जवाब होगा गार्हस्थ्य का गृहस्थ, इसका बी आंसर होगा, बाकी सब सही है, यही इसमें गलत है। निम्नलिखित में विशेष शब्द है, विशेष्य, ए सुनहला, बी स्त्रैण, सी पौरुषे, डी स्मृत। आपको विशेष्य बताना है। सुनहला, स्त्रैण, पौरुषे, स्मृति। स्मृत, बिल्कुल। कुमार राजेश जी, बहराइच कोई है? ओके, ढूंढ रहे हैं कि बहराइच से कोई है क्या? Vinay Ojha, B B B, Vinay ji स्वागत है आपका, सभी दोस्तों का। ओके, सही जवाब आ गया क्षमा जी का, छिहत्तर का डी कह रही हैं, श्वेता जी का भी आ रहा है, सभी बी बी, विनय जी कह रहे हैं बी होगा, माफ करिएगा, इसका सही जवाब हम लोग डी को लगाते हैं। भव्या जी, बहुत सारे बहुत सारे बच्चों का आ गया डी, स्मृति। बाकी ये पौरुषे, स्त्रैण, सुनहरा, ये सब विशेषण है, विशेष नहीं है। निम्नलिखित में कौन एक गुणवाचक विशेषण नहीं है, आपसे पूछा गया है, ठीक है, नहीं है आपसे पूछा। ए सुडौल, बी क्षेत्री, सी थोड़ा सा, डी प्राचीन। ध्यान देना है, गुणवाचक विशेषण नहीं है, गुणवाचक विशेषण नहीं है, आपको यह बताना है, बिल्कुल गुणवाचक, गुणवाचक विशेषण नहीं है, आपको यह बताना है। इसका सही जवाब क्या होगा? Mansi Pankaj, you looking handsome sir, thank you <laughs> thank you. Hello भैया जी, ठीक है, ओके। इसका सही जवाब दीजिए, इसमें कौन सा गुणवाचक, सुडौल, क्षेत्रीय, थोड़ा सा, प्राचीन। 78 का सही जवाब हम लोग देखते हैं, 78 का आई लगा देते हैं, थोड़ा सा गुणवाचक बिल्कुल नहीं है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान में रखना है। निम्नलिखित में से थोड़ा सा संज्ञावाचक है, निम्नलिखित में से विशेषण शब्दों को चुनना है। बहुत ही अच्छे से प्रश्न को करना है आप लोगों को। 79 बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अच्छे से करना आप लोग। निम्नलिखित में विशेषण शब्दों को चुनना है। ए संपत्ति, पहला संपत्ति, दूसरा हवाई, तीसरा संपादक, चौथा शहादत, पांचवा बर्फीला, छठा साध्य। एक कूट है, एक कह रहा है एक दो तीन, ये सारे कूट हैं। आप सही कूट का चयन करके मुझे बताओ कि सही जवाब क्या होगा 79 का। 79 का बताइए, 79 का सभी बच्चे जवाब दें, मैं बिल्कुल इंतजार करूंगा, उसके बाद ही आगे बढ़ूंगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, नए तरीके का प्रश्न मैंने इसको इसमें इंक्लूड किया है।
इस तरह से प्रश्न आपके घटना चक्र में या आपके किसी अन्य किताब में नहीं है, इसको शामिल किया गया है स्पेशली कि अगर ऐसे प्रश्न बनता है तो उसका क्या होगा। रश्मि जी का जवाब आ गया, स्वागत है, कह रही हैं बी इसका सही जवाब है, दो पांच और छह। बिल्कुल अभी मैं बोलूंगा नहीं, देखता हूं कितने बच्चे सही देते हैं, माफ करिएगा। नेहा जी कह रही हैं सी है, बी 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 आ गया। कुमार राजेश सी कह रहे हैं। एकता श्रीवास्तव जी स्वागत है आपका। बहुत सारे बच्चे सी। भव्या जी कह रही हैं डी, ओके ओके। क्षमा जी का आ गया बी, ओके। हरिकांत सी कह रहे हैं। माइंड शार्प सिद्धि है, मधु जी हैं, अतुल, अतुल शाक्य कह रहे हैं सी, ओके। <laughs> आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। दो पांच और छह, इसका सही जवाब हो जाएगा बी। तो दो फिर पांच और छह, राइट। तो संपत्ति सम्मान होता है, शहादत का शहीद होता है और संपादक का आप जानते हैं, तो ये अपने आप में विशेष्य है। बाकी दो है, पांच और छह क्या है, विशेषण है। एक विशेषण शब्द नहीं है, आपको ये बताना है। ए विस्मित, बी भक्त, सी बोझिल, डी स्वाद। इसमें ये बताना है कि विशेषण क्या नहीं है। ए विस्मित, बी भक्त, सी बोझिल, डी स्वाद, आपको बताना है। सूरज कुमार जी 79 का बी बिल्कुल बिल्कुल सही है आपका। कुमकुम जी का भी सही है, वंदना जी का भी सही है, सभी दोस्तों का। इसके तरफ हम लोग बढ़ गए हैं। 80 का बताइए आप लोग, 80 का सही जवाब क्या होगा? आ गया, 80 का सही जवाब होगा अ, विशेषण शब्द नहीं है, स्वाद, भक्त है, विस्मित है, बोझिल है। 80 का क्या होगा? 80 का सही जवाब दीजिए। ओके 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 ओके, अ, क्षमा जी कह रही हैं क्या क्या, क्या? बी नहीं होगा, बी नहीं होगा, बी नहीं होगा। स्वाद, स्वाद का स्वादिष्ट होता है। जैसे भोजन स्वाद है, भोजन स्वाद है ऐसे बोलोगे क्या? नहीं, भोजन स्वादिष्ट है, तो स्वाद का स्वादिष्ट होता है। निम्नलिखित में विशेष पद है। ए शौक, बी श्रद्धालु, सी राधे, डी शारीरिक। आपको विशेष पद बताना है। ए शौक, बी श्रद्धालु, सी राधे, डी शारीरिक। 81 का जवाब दीजिए। 81, 81 का क्या होगा? हम्म, बिल्कुल बिल्कुल डी था, डी था क्षमा जी उसका, बिल्कुल रॉन्ग रॉन्ग, कोई बात नहीं रिया जी, गल, गलत यहाँ यहीं हम लोग सारी गलती जो है, जितने भी प्रश्न में गलतियां होंगी यहीं पे करके सीख के बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। अभिषेक जी का गया, लवी इंडिया 80 का डी कह रहे हैं, 81 बिल्कुल उसका सही था। 81 की तरफ हम लोग और नहीं, इक्यासी का सी आने लगा, सी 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 सभी बच्चों का आ रहा है, सी आ रहा है। राधे कह रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? ए आ गया किसका? पीके गौतम जी, आपके जवाब का स्वागत है। ए आ गया, पूजा जी का आ गया, और ए किसका आ रहा है? अतुल, अतुल शाक्य का आ गया। तो हम लोग ए को लॉक करते हैं। थोड़ा सा ध्यान में रखना ना, ये बहुत सारे बच्चों का लगभग मैं बता दूं सत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत गलत जवाब है, गलत। तो आप बिल्कुल ध्यान में रखना, शौक इसका सही होगा, ठीक है। 82 आपकी स्क्रीन पे है, आपके जवाब का मैं स्वागत करता हूं। आइए देखते हैं, छात्रावास में, छात्रावास में बहुत छात्र थे, इस वाक्य में विशेषण की दृष्टि से बहुत शब्द है। ए निश्चित परिमाण बोधक विशेषण, बी समुदाय, समुदायवाचक विशेषण, सी तुलनात्मक विशेषण, डी अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। प्रीति कुमारी जी आपका स्वागत है प्रीति जी। और बी आप इसका जवाब दीजिए 82 का। छात्रावास में बहुत छात्र थे, बहुत, बहुत शब्द क्या है, किससे संबंधित है? सही जवाब आ रहे लगा, शालिनी जी का है, स्वागत करता हूं आपके जवाब का शालिनी जी, बहुत सही, बिल्कुल बी नहीं होगा, बी कैसे होगा, बी कैसे होगा मेरे प्यारे बच्चों, मेरे दोस्तों, कैसे होगा? D Abhishek ji, love India, D D D Kshama ji, बिल्कुल डी, अंजलि का आ गया डी, सभी बहुत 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 अच्छा। सूरज, कृतिका, आइए हम लगाते हैं, इसको लॉक करते हैं। डी अनिश्चित परिमाणवाचक, हमने ये दो देखा था ना परिमाणवाचक, निश्चित और एक अनिश्चित। निश्चित का मतलब जिसमें फिक्स हो, जैसे हमने आपको समझाया था एग्जांपल डलिया भर फूल, ठीक है, तो आपको याद है कि वो निश्चित था ना। मैं कहूं दो सेर दूध निश्चित है, लेकिन यहां बहुत है, कम है, थोड़ा है। मैं कहूं कि आ, आ, थोड़ा पानी दीजिए तो अनिश्चित है, कितना पानी, ठीक है। विशेषण विशेष्य की दृष्टि से कौन सा युग्म शुद्ध है, आपको यह बताना है। ए उपेक्षित का उपेक्षा, बी शैव का शिव, सी जोशी का जोश, डी गार्ह, गार्हस्थ का गृहस्थ, ठीक है, आपको यह बताना है, सही जवाब देना है आपको। 83 का सही जवाब दीजिए, शुद्ध है। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हम लोगों को बहुत सारी बातें करनी है आपसे। जोशी का जोश, सुंदर, सुंदर और आकृष्ट व्यक्ति उचित व संयमित भोजन करता है, उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण है आपको यह बताना है, ठीक है। अलग तरह का प्रश्न है। परि परिमाण है या ना सर जी? परिमाण बिल्कुल परिमाण नहीं होगा, अनिश्चित परिमाण बस, ठीक है। सुंदर और आकृष्ट व्यक्ति उचित वह संयमित भोजन करता है, उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण है? और मैं ये बता दूं, जितने हमारे प्यारे बच्चे हैं इस वाक्य को अपने जीवन में उतारें, अपने जीवन में उतारें। वाक्य क्या कह रहा है, फिर से मैं पढ़ूंगा, बिल्कुल आप लोगों, आप लोगों को इस वाक्य में, वाक्य को अपने जीवन में उतारना है, अपने आचरण में उतारना है, फिर जवाब देना है। कह रहा है कि सुंदर वह आकृष्ट व्यक्ति उचित एवं संयमित भोजन करता है। उपयुक्त वाक्य में कितने विशेषण हैं ये बताना है। <laughs> तो अगर आपको सुंदर और आकृष्ट दिखना है तो आपको पौष्टिक, उचित, थोड़ा और संयमित खाना खाना चाहिए। बिल्कुल 44 का आ रहा है, सुंदर और आकृष्ट व्यक्ति उचित और संयमित भोजन करता है। 84 का सभी दोस्तों का जवाब शुरू हो गया आना। सी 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 सी, बिल्कुल एकता जी, बिल्कुल सारे दोस्तों का आ गया। चार है इसमें, सुंदर है, आकृष्ट है, उचित और संयमित, इसमें चार है। सुंदर है, आकृष्ट है, उचित है और संयमित, चार है। निम्न में विशेषण नहीं है। ए जटिल, बी दंभी, सी प्रेमी, डी निपुणता। 85, 85 का, 85 का जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब था आप लोगों का मानसी जी, बिल्कुल सभी दोस्तों का जवाब था। बी डी ओ क्रिएटर, अच्छा अच्छा, बिल्कुल आपका जवाब सही था वीडियो क्रिएटर जी, बिल्कुल चैट करिए। <laughs> अभिषेक लव इंडिया 44, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब था। अतुल शाक्य जी, प्रांजल जी, नाज सैफी, स्वागत है नाज सैफी जी, बहुत लंबे समय बाद आप जवाब दी। मधु, मधु जी का आ गया, सभी का आ गया, ठीक है। ये बताइए, विशेषण नहीं है, जटिल, दम्भी, प्रेमी, निपुणता, आपको बताना है, आपको बताना है इसका। पूजा रघुवंशी जी, सभी दोस्तों का आ गया, ठीक है। आइए हम लोग इसे क्लिक करते हैं। निपुणता इसमें विशेषण नहीं है, ठीक है, निपुणता विशेषण नहीं है, निपुणता नहीं है, निपुण, मोहन निपुण है। निम्न में विशेषण नहीं है। ए कागजी, बी घातक, सी गंभीर, डी खतरा। बस अब लास्ट होने वाला है, एक दो प्रश्न और बचा है, बस अब लास्ट ही है। 91, टोटल 91 क्वेश्चन है, टोटल 91 क्वेश्चन है, ठीक है। तो पांच सात क्वेश्चन और है, बिल्कुल हम लोग बहुत प्यार से करेंगे। उसके बाद मैं आपसे स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा, बातें करूंगा, आपको मैं टास्क दूंगा, ठीक है। ओके ओके, निम्न में विशेषण नहीं है, कागजी, घातक, गंभीर और खतरा। 86 का जवाब दीजिए, 86, 86 का डी है। आइए थोड़ा सा हम लोग फास्ट करते हैं। अगला प्रश्न है, विशेष्य-विशेषण की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, आपको यह बताना है। ए भावना भावुक, बी कृपा कृपालु, सी समझना समझाना, डी हंसना हंसोड़।
तो बिल्कुल ये बात आप ध्यान में रखिए, सही सुमेलित नहीं। 87 का जवाब दे दीजिए, 87 बहुत सारे बच्चों का रहा है। आइए देख लेते हैं इसका समझना समझाना यह बिल्कुल गलत है, और बाकी सभी भावना का भाव, कृपा कृपालु ये सब सही है, हंसना हंसोड़। निम्नलिखित में कौन सा शब्द परिमाणवाचक विशेषण है? परिमाणवाचक आपको बताना है, परिमाणवाचक। ए किंचित, बी स्थानीय, सी न्याय, डी मौसमी। आपको बताना है परिमाणवाचक विशेषण है, परिमाणवाचक इसमें कौन सा परिमाणवाचक है? कुमार राजेश यादव, सतीश, सतीश जी, सतीश जी स्वागत है। सतीश कह रहे हैं एट्टी सी का सी ठीक था, एट्टी। हम आगे बढ़ते हैं। नाज सैफी जी, नीतू सिंह, ठीक है, ओके। मेरे प्यारे बच्चों, आ, मेरे प्यारे साथियों, अब ये बताइए आप लोग एट्टी एट का क्या जवाब होगा? एट्टी एट, एट्टी एट का सही जवाब दीजिए। दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं। किंचित इसका सही जवाब होगा, आइए देख लेते हैं। किंचित परिमाण है। निम्नलिखित में से कौन किसमें अपूर्ण बोधक विशेषण का प्रयोग हुआ है? ए मेरी बहन ने मुझे एक हजार रुपए दिए, बी पंकज बाजार से सवा दो सेर चीनी खरीद कर लाया, सी पांचवां व्यक्ति खड़ा रहेगा, डी प्रत्येक बालिका शिक्षा की हकदार है। आपको यह बताना है कि इसमें अपूर्ण, अपूर्णांक बोधक शब्द यानी अपूर्ण बोधक विशेषण है, ये आपको बताना है। अपूर्ण बोधक। 89 का सही जवाब दे दीजिए, 89, 89 का सही जवाब दीजिए, 89, 89, 89। चलिए हम ही लगा देते हैं। पंकज बाजार से सवा दो सेर चीनी खरीद के लाया, सवा दो सेर अपूर्ण है ना, अपूर्ण।
क्या मेरे प्यारे बच्चों आवाज आ रही है? आवाज आ रही है? अभी मैंने चेंज कर ली, बैटरी चेंज कर ली, आवाज आ रही है? आ गई, बिल्कुल बिल्कुल सभी दोस्तों का इसका जवाब बिल्कुल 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 मैंने बैटरी चेंज किया। प्रियंका जी बिल्कुल शुक्रिया बताने के लिए। सूरज जी आपका स्वागत है, सत्येंद्र भाई स्वागत है, सभी दोस्तों का स्वागत है। अभी अब हम लोग हम आपसे स्पेशल बात करेंगे कल के टास्क के बारे में। ये लास्ट है, आप लोग जवाब दे दीजिए। 91 का सही जवाब क्या होगा? 91 का हमने देख लिया, बी उपासक इसका सही जवाब होगा। यहाँ पे हम लोग, हम लोगों का सेशन खत्म होता है। उस आप लोग जुड़े रहे हमसे, धन्यवाद। आइए अब हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा आपसे। हम लोग ये देखेंगे कि कल के स्टडी, पहले आप लोग ये बताइए कल जो टास्क दिया गया था आप लोगों को मिल गया कल का टास्क कि आज से मैं स्टार्ट करूं फिर से? मेरे प्यारे बच्चों एक बार कमेंट करिए, एक बार आप लोग कमेंट करिए, एक बार कमेंट ये कर दीजिए कि आप लोग जो जितने प्यारे बच्चे कहां से जुड़े हैं एक बार अपने प्लेस के बारे में बता दें हमें, एक बार कमेंट करके प्लेस के बारे में बता दीजिए। और एक चीज और मुझे आप लोग बता दीजिए कि कल का, Neha Yadav ji thank you sir ji, आप सभी को शुक्रिया, आप सभी को धन्यवाद। हम लोग अभी बिल्कुल जाना नहीं है, एक बार आप सेशन को शेयर कर दीजिए। हम लोग, मैं आपको बताऊंगा कि आपको टेस्ट पेपर ऑफलाइन में आपको टेस्ट पेपर कैसे करना चाहिए, थोड़ी सी मैं स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा, फिर आपको टास्क दूंगा, ठीक है? ओके ओके मेरे प्यारे बच्चों, आप अगर टेस्ट पेपर करते हो, ये थोड़ा सा टाइम लग जाएगा टेस्ट पेपर में, हम मैं आपको पहले टास्क डिस्कस कर लेता हूं, टास्क, ठीक है। स्ट्रेटजी में फिर हम देख लेंगे। हम एक देख लेते हैं कि आपका टास्क क्या है। आपका जो टास्क है हम इसके बारे में देखेंगे। और आप लोग बस एक बार मुझे बता दीजिए कि सारे बच्चे जो कल का जो टास्क था, कल का आप लोग जो पिन किया गया था उस टास्क को आज से मैं स्टार्ट करूं या फिर कोई नया टास्क दूं, एक बार आप लोग बता दीजिए। सारे बच्चे एक बार कह दीजिए, कल जो मैंने टास्क दिया था, कल आपके पास दो ऑप्शन है, ए और बी। कल जो टास्क दिया गया था, कल, कल जो हमने आपको टास्क दिया था कल, या फिर आज से उसे फिर से स्टार्ट करें।
एक बार बता दीजिए। चलिए हम नए तरीके से कर लेते हैं क्योंकि कल नेटवर्क की वजह से दिक्कत हो गई थी। मेरे प्यारे बच्चों, टास्क में हम क्या बात करेंगे आपसे, हमने देखा था, हम आपसे बात हुई थी कि हम लोग इतिहास देखेंगे। इतिहास के बारे में थोड़ा सा मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इतिहास के बारे में कल हम लोगों की क्लास हो नहीं पाई थी। इतिहास में मेरे प्यारे बच्चों, इसमें आपका क्या शामिल होता है, प्राचीन इतिहास है, आधुनिक इतिहास है और आपका जो है मध्यकालीन इतिहास है। तो इसमें आपका प्राचीन, प्राचीन शामिल है, इसमें आपका मध्य शामिल है, इसमें आपका आधुनिक शामिल है। ठीक है, आधुनिक शामिल है। प्राचीन से आपके लगभग सात से आठ प्रश्न पूछे जाते हैं, मध्य से आपके ऐसे ही छह से सात प्रश्न पूछे जाएंगे और यहां से आपके लगभग मेरे प्यारे बच्चों दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपका रेशियो रहता है ro aro में, स्पेशली मैं बता रहा हूं ro aro में। ठीक है, ro aro में हम देखेंगे। अब देखिए, प्राचीन भारत से हम लोग टास्क शुरू किए थे आपको प्राचीन भारत में। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपसे प्राचीन भारत से संबंधित बातें करूंगा। आप लोग टास्क को बिल्कुल ध्यान में रखिए। प्राचीन भारत देखिए, प्राचीन भारत में आपको करना क्या है, आज कल आपको क्या काम है, कल का आप इसको कंप्लीट करना है। ठीक है, टास्क आपका क्या है, टास्क प्राचीन भारत की हम बात करेंगे, प्राचीन भारत का इतिहास। इतिहास में आपका पहला जो पॉइंट है मेरे प्यारे बच्चों, पहला जो पॉइंट है आपका, पहला पॉइंट है वो है आपको ऐतिहासिक स्रोत। क्या पढ़ना है आपको? ऐतिहासिक स्रोत। नोट करते जाइए आप, टास्क को बिल्कुल नोट कर लेना ना, टास्क नोट कर लेना कि आपको क्या पढ़ना है। प्राचीन भारत का ऐतिहासिक, ऐतिहासिक स्रोत पढ़ना है, ऐतिहासिक स्रोत पढ़ना है। ऐतिहासिक स्रोत में आपको पहला पॉइंट क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है कि प्राचीन भारत के अभिलेख पढ़ना है। प्राचीन, प्राचीन भारत, प्राचीन भारत के अभिलेख पढ़ना है। अभिलेख जैसे जितने भी अभिलेख हैं, चाहे जूनागढ़ हो, हाथी गुफा अभिलेख हो, जितने भी, इस अभिलेख में आपको तीन बातें ध्यान में रखना है। तीन बातें। पहली बात आपको ध्यान में रखना है अभिलेख काल याद रखना है। उसके बाद आपको राजा जरूर याद रखना है, शासक किस काल से, किस राजा से और किस विषय से संबंधित था। तीन महत्वपूर्ण बातें आप इसमें ध्यान में रखोगे प्राचीन भारत के अभिलेख में। ठीक है, प्राचीन भारत का हम लोग इतिहास शुरू किए हैं। प्राचीन भारत के अभिलेख में आपको किस काल का अभिलेख है, टाइम, कौन शासक था और क्या विषय था, किस अभिलेख का क्या विषय था, इसको बिल्कुल एक चार्ट बना लेना है ना, ठीक है, बिल्कुल यहां से प्रश्न पूछा जाता है। दूसरा जो महत्वपूर्ण है आपको, अगर हम ऐतिहासिक स्रोत की बात करें तो दूसरा जो टॉपिक आपको देखना है यहां पे, वो ये देखना है कि आपको ये देखना है कि जो विदेशी यात्री आए, विदेशी विदेशी यात्री, जितने भी विदेशी यात्री आए हैं इनको देखना है। विदेशी यात्री में क्या देखना है आपको, विदेशी यात्रियों का काल देखना है, कालक्रम, कालक्रम के लिए प्रश्न पूछा जाता है। विदेशी यात्री राजा शासक देखना है, किसके शासन काल में आए थे, ठीक है, कहां से आए थे, क्षेत्र देखना है इनका या देश, देश किस देश से आए थे, ठीक है। तो कालक्रम देखना था, कब आए थे, किसके शासन काल में आए थे और किस देश से आए थे, ये आपको विदेशी यात्रियों में देखना है। और इनकी जो क्या है, इनकी रचनाएं, इनकी आपको रचनाएं देखना है, यहां से प्रश्न पूछा जाता है। विदेशी यात्रियों में या तो क्रम मिलाने के लिए दे देगा, क्रम कि इन्हें क्रम से सुमेलित करिए, या सुमेलन दे देगा, एक तरफ विदेशी यात्री दे देगा, दूसरी तरफ डेट दे देगा, तो अब भी आपको ऐसे प्रश्न बन जाएगा। तीसरा पूछ देगा किस विदेशी यात्री किस शासक के काल में आया है, सुमेलित करिए, मिलान करिए, ऐसे प्रश्न बना देगा। ऐसे प्रश्न बना देगा कि कौन सा विदेशी यात्री किस देश से आया था, तो एक तरफ विदेशी यात्री हो जाएंगे, एक तरफ देश हो जाएंगे, ये बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है। हम बात कर रहे हैं प्राचीन इतिहास में ऐतिहासिक स्रोत की। तीसरी महत्वपूर्ण बात आपको ये डिस्कस करनी है विदेशी यात्री के बाद, प्राचीन में जो प्राचीन ग्रंथ है, प्राचीन रचनाएं, आपको जितनी प्राचीन रचनाएं हैं सभी आपको प्राचीन रचनाएं आपको ध्यान में रखना है। और क्या क्या इसमें पढ़ना है आपको, एक तो रचनाकार, आपको रचनाकार पता होना चाहिए, काल पता होना चाहिए कि वो कब लिखी गई है पुस्तक, कब लिखी गई है, रचनाकाल, काल, और क्या पता होना चाहिए, शासक, शासक पता होना चाहिए, और विषय, एक लाइन में उसका विषय पता होना चाहिए। क्योंकि जो प्रश्न पूछता है, जैसे प्राचीन रचना है, कोई भी प्राचीन ग्रंथ है, तो ये कई तरह से प्रश्न बन जाता है ना। तो एक चार्ट बनाना है कि किसने लिखी है, किस काल में है, किस शासक और उसका विषय क्या है। यहां से चार तरह से प्रश्न बन जाते हैं, ठीक है। तो आजकल क्या होता है कि आजकल विषय से भी प्रश्न बन जाता है कि इस ग्रंथ का, किस ग्रंथ का ये विषय है, तो बिल्कुल आप ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये आपके UPPCS RO ARO सबके लिए बेहतर होगा। यस, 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 हाँ जी, कल के पिन, कल के पिन में था सूर्य सिंह जी, जी जी जी, खुशी जी। तो मैं कल का ही डिस्कस कर रहा हूं, ये मान के चलता हूं कि आज से हमने स्टार्ट किया है, ठीक है, आज से जी पी के पिन, जी सर, राइट, बिल्कुल क्लियर है। यहां पे ऐतिहासिक स्रोत हमने देख लिया, प्राचीन भारत में ऐतिहासिक स्रोत हमने बहुत अच्छे से देख लिया है, ठीक है। अब आ जाइए आगे, अब आपको क्या ध्यान देना है, दूसरा पॉइंट, दूसरा आपका टास्क है, ये बहुत बड़ा नहीं है, बहुत ही छोटा है, आपके एक घंटे का काम मैं दूंगा बस। रिया यादव जी सर जी सर बिल्कुल, thank you thank you thank you, हम रिया बिल्कुल। आइए देख लेते हैं दूसरा आपका पॉइंट क्या है, आपको ध्यान देना है। दूसरा आपको देखना है हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता से आपको क्या देखना है, हड़प्पा सभ्यता में आपको बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाना है, जो आपके ro_aro में पूछा जाएगा। क्षमा जी सर मेरा कल का टास्क कंप्लीट हो गया, वाह वेरी गुड। कल का टास्क, चूंकि बहुत सारे बच्चे हैं, आज जो बच्चे टास्क नहीं पाए थे मैं उसको रिपीट करता हूं। आज से हम मान के चलते, क्योंकि कल पता है कल नेटवर्क की वजह से क्लास हो नहीं पाई थी, तो आज हमने स्टार्ट किया, ठीक है। तो आज से हम लोग ले लेते हैं इसको। राज जी सर जी बिल्कुल, आशीष राज जी। तो हड़प्पा सभ्यता में आपको क्या पढ़ना है, पूरा ध्यान नहीं देना, एक बार आप सरसरी नजर से देख लेना, लेकिन आपको मैं वो बता रहा हूं जिस पे आपको मेहनत करनी है, जिसे आप जरूर पता होना चाहिए। जैसे हड़प्पा सभ्यता में आपको पता क्या होना चाहिए, हड़प्पा सभ्यता के जितने भी साक्ष्य हैं, ठीक है, जिसमें आपको क्या पता होना चाहिए, मैं बता दूं आपको। स्थल, स्थल में क्या होना चाहिए, नदी, कौन सा स्थल, नदी किस क्षेत्र में पाया जाता है यह पता होना चाहिए। और क्या पता होना चाहिए, स्थल, नदी, क्षेत्र, खोजकर्ता, खोजकर्ता आपको पता होना चाहिए बिल्कुल। काल, टाइम पीरियड, उसका किस समय खोज हुआ है, काल पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको साक्ष्य, किस क्षेत्र से कौन से साक्ष्य मिले हैं, बस इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी एक बार आप पढ़ लोगे सारी विशेषता आपको पता रहेगी। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, वहां के एग्रीकल्चर क्या है, पशु क्या है, ये तमाम इंपॉर्टेंट नहीं है। क्या इंपॉर्टेंट है, प्रश्न कहां से बनेगा, इसको एकदम याद कर लेना है, यहां पे याद कर, एक चार्ट बनाना है और फिट कर लेना है। प्रश्न स्थल से बनेगा, नदी कौन सा, कौन सा क्षेत्र किस नदी पे है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपसे पूछ लूं कि धौलावीरा किस नदी पे है, मिलान करने के लिए दे देगा, किस क्षेत्र में है, राज्य पूछ लेगा, ठीक है। ये पूछ लेगा कि भारत में है, पाकिस्तान में है, खोजकर्ता का नाम दे देगा, खोजकर्ता बिल्कुल ध्यान में रखना। अब नए प्रश्न बनेंगे, खोजकर्ता से प्रश्न बनेंगे। काल पूछ लेगा कि क्रम लगाइए कि जो है राखीगढ़ जो है आपका हड़प्पा है, मोहनजोदाड़ो है, राखीगढ़ है, बनाली है, इनका कालक्रम लगाइए। तो नए नए क्वेश्चन ईजाद कर सकता है ना। तो हम आयोग के हिसाब से चलेंगे, आयोग जितना सोचेगा उससे दो कदम आगे सोचेंगे, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता में आपको देखना है। और तीसरा आपको लास्ट है, तीसरा पॉइंट आपको देखना है, वो देखना है आपको वैदिक, वैदिक और उत्तर वैदिक, वैदिक और उत्तर वैदिक, वैदिक और उत्तर वैदिक के बारे में हमें क्या देखना है मैं आपसे बता दूं। वैदिक और उत्तर वैदिक में दो पॉइंट देखना है। पहला, इसका सामाजिक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक राजनीतिक स्थिति आपको देखना है, ये बिल्कुल आपको देखना है वैदिक में। दूसरा पॉइंट वैदिक में क्या देखना है आपको, दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट आपको देखना है कि जो वेद हैं, वेद, वेद के आपको क्या देखने हैं, वेद के आपको देखने हैं ब्राह्मण, वेदों के ब्राह्मण क्या हैं, वेदों के क्या देखने हैं आपको, उपनिषद, उपनिषद ब्राह्मण है, अरण्यक, अरण्यक, फिर उपनिषद, निषद, उपवेद, उपवेद, फिर शाखा, शाखा, फिर उद्गाता। मेरे प्यारे बच्चों, यहां से प्रश्न पूछा जाता है और हर बार लोक सेवा आयोग में आपने देखा होगा UPPCS RO/ARO में यहां से प्रश्न पूछा गया है। तो वैदिक सभ्यता में सिर्फ दो पॉइंट आपको देखना है, इससे बाहर बिल्कुल कुछ नहीं जाएगा। एक तो सामाजिक आर्थिक राजनीतिक स्थिति देख लेना कुछ समय क्या थी, स्पेशली मैं बता दूं राजनीतिक और आर्थिक। अब क्या करता है कि प्रश्न सामाजिक स्थिति पे भी पूछ लेता है। और वेद में आपको देखना है कि किस वेद का कौन सा ब्राह्मण है, उसके अरण्यक कौन से हैं, उपनिषद क्या है, उसका उपवेद क्या है, शाखाएं कितनी है और उद्गाता क्या होते हैं। सर हम प्रयागराज से हैं, बिल्कुल रश्मि जी आप प्रयागराज से हैं, आपका स्वागत है, प्रयागराज से हैं, मोस्ट वेलकम, प्रयागराज बहुत अच्छी। तो ये आपके टास्क थे मेरे प्यारे बच्चों, सिर्फ इतना ही आपको और इसको कंप्लीट करना है। कल हम आपसे इसके आगे टास्क देंगे, विश्वास मानिएगा आप, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, आपकी जीएस की तैयारी मैं कंप्लीट करा दूंगा। एक महीने और ही प्लान सोच रखा है आपको। ये जो मैं टास्क दूंगा ना, एक दिन, एक दिन संडे को 3 घंटे पूरे टास्क को मैं आपसे डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। एक हफ्ते में जो हम लोग टास्क देखेंगे, यस सर आप भी, आप सही बोल रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। आप, आप मानिएगा आपकी तैयारी इतनी जबरदस्त तरीके से होगी, फिर आपको कोई पछाड़ नहीं पाएगा। आप जीएस में सबसे अच्छा स्कोर करोगे। और ये सिर्फ आरओ की बात नहीं कर रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों, ये मैं बात कर रहा हूं आपसे UPPCS की भी आपकी तैयारी जबरदस्त तरीके से हो जाएगी, जो आरओ के जस्ट बाद एग्जाम लगा हुआ है। तो आप बस जितना मैं थोड़ा थोड़ा दूंगा, कहा जाता है कनकन से मन जुट-, जुटता है, एक एक बूंद से घड़ा भरता है, एक एक मोती से माला बनती है। तो ये वही एक एक बूंद है, एक एक मोती है। एक दिन आप देखोगे कि आपकी कंप्लीट तैयारी हो जाएगी और सारा चीज मैं आपसे डिस्कस भी करता रहूंगा। ओके सर हिमांशु, सभी दोस्तों को अब मैं, ये हमारा टास्क हो गया, सभी दोस्त इसको नोट कर लें या स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लें। अब आप लोग बताइए, मैं आपसे बातचीत करने के लिए तैयार हूं। अब बताइए, हम लोग 10 मिनट बातचीत करेंगे।
और फिर एक दूसरे से गुड नाइट बोलेंगे। <laughs> मुझे भी भूख लगी है। <laughs> तीन घंटे हो जाते हैं ना। और आप लोग भी खाना खाइए, मुस्कुराइए, खाना खाइए, जी जान लगा के मेहनत करिए ना, कुछ नहीं रखा है। एक बात याद रखिएगा, आपकी आइडेंटिटी ही सब कुछ है, आपकी आइडेंटिटी ही सब कुछ, आपकी अपनी जो अचीवमेंट है ना, जो उपलब्धता है, वही याद है, वही रह जाता है, बाकी सब निरर्थक है, सब बेकार है, सब फालतू की बातें हैं। और आप एक चीज मैं बता दूं जाते जाते मेरे प्यारे दोस्तों, जमी देखा आसमां भी देखा, जमी देखा आसमां भी देखा, अब हम आ गए हैं सारा जहां भी देख। अर्चना जी कह रही हैं कि कल का टॉपिक क्या है हिंदी में। अच्छा हिंदी में, बिल्कुल बिल्कुल हिंदी में, थैंक यू, आपने ऐसा अच्छा प्रश्न पूछा। हिंदी में कल हम लोग कर लेते हैं आ, आ, एक वाक्य के अने अने जो है ये आ, क्या क्या कर लिया जाए हिंदी में, कल पर्यायवाची कर लेते हैं। चलिए ठीक है, पर्यायवाची। कल का टॉपिक क्या है हिंदी में, बिल्कुल आप लोग पर्यायवाची पढ़िएगा, कल हम लोग पर्यायवाची डिस्कस करेंगे ना हिंदी में। पर्यायवाची हिंदी, हिंदी जो है आपका, हिंदी में, हिंदी में हम कल देखेंगे पर्यायवाची, पर्यायवाची देखेंगे, ठीक है। तो हिंदी में कल हम लोग पर्यायवाची देखेंगे, बिल्कुल इसको ध्यान में रखना, पर्यायवाची हिंदी में देखेंगे, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं मेरी। आराम से अच्छे से तीन चीज बहुत अच्छे से करिए ना, अच्छा खाना खाइए, अच्छा सोइए और अच्छा पढ़ाई करिए, यही आपकी प्राथमिकता है। दो महीने इसे बहुत अच्छे से तरीके से करिए, सारी चीज हटा दीजिए, सारी चीज। मैं बता दूं, अपने लाइफ से, अपने करियर के जितने भी टॉक्सिन हैं, आपको लगता है कि हमारे लिए, हमारे लिए गलत है, ये टॉक्सिन है, तुरंत उसको लाइफ से हटाइए, कुछ मतलब नहीं है। पता है, जितने आप अपने आप को फ्री रखोगे, जितने हल्के रहोगे ना, उतने तेज भागोगे। किसी के वजन को न तो यहां पे रखने की आवश्यकता है, न तो शरीर पे रखने की आवश्यकता है, अकेले भागो, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोग, सर आप प्रयागराज आए, आपका <laughs> स्वागत है। रश्मि जी, जी बिल्कुल, मैं प्रयागराज से हूं, मैं खुद ही प्रयागराज से हूं। आप लोग, आप सभी का स्वागत है। मैं दो ही जगह से हूं, अगर बात होगी तो क्षेत्रीय स्तर पे प्रयागराज से, और हम भारत के हैं, हम सभी जगह से हैं। Thank you so much sir, very nice session, your teaching style awesome. Thank you Neha ji, आप सभी का स्वागत है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग एक दूसरे को अलविदा कहते हैं, गुड नाइट कहते हैं। फिर मिलेंगे कल के सेशन में इसी समय आठ से ग्यारह, इसी जोश और जुनून के साथ। थैंक यू, मोस्ट वेलकम सभी बच्चों का, सभी साथियों का।